ब्रह्मांड पे कब्जा करने में भी उतना मजा नहीं जितना यहां <laughs> तबाही मचाने में है। जल्द ही मैं तुम्हें एहसास दिलाऊंगा कि हार क्या होती है, लाचार होना क्या होता है, अच्छाई कैसे दम तोड़ती है। चाहे कुछ भी कर लो, होने को कोई टाल नहीं सकता। काल की कायनात में welcome.
चिड़ियों से मैं बाज तुड़ाऊं, गिदड़ों को मैं शेर बनाऊं, तबे गोविंद सिंह नाम कहाऊं।
तुम अपने आप को कभी अकेला मत समझना। हम हमेशा साथ रहेंगे। मैं तुम में और तुम लोगों की याद में।
It's okay. You're only human. There's some things you can do, and some things you can't.
Krrish four की कहानी क्या है और krrish four में सिद्धार्थ आनंद को क्यों लिया गया है? मैं आपका स्वागत करता हूं बॉलीग्राड के फिल्मी गलियारे में। Hrithik Roshan starrer Krrish four को लेकर नया अपडेट आया है। Rakesh Roshan ने दो हज़ार सोलह में ही ये अनाउंस कर दी थी। ये भी बताया गया था कि पिक्चर दो हज़ार अठारह में रिलीज होगी, मगर इस प्लान के मुताबिक कुछ नहीं हुआ।
क्योंकि फिल्म की लिखाई चल रही थी, प्रोसेस बड़ा फैल गया था। अब बताया जा रहा है कि फिल्म का बेसिक प्लॉट लॉक हो चुका है। डायरेक्टर चुने गए हैं करण मल्होत्रा। प्लस इस फिल्म को Rakesh Roshan की कंपनी के साथ सिद्धार्थ आनंद मिलकर प्रोड्यूस करेंगे। फिर भी krrish 4 दो हज़ार पच्चीस से पहले किसी हालत में रिलीज होती नजर नहीं आ रही है। Rakesh Roshan ने फिल्म की कहानी पूरी कर ली है। अब वो राइटर्स की टीम के साथ स्क्रीन प्ले पर काम कर रहे हैं। इस सीरीज की पिछली तीनों फिल्मों को Rakesh Roshan ने खुद डायरेक्ट किया था, मगर krrish 4 से वो बतौर प्रोड्यूसर जुड़ेंगे। राकेश और फिल्म से जुड़े अन्य लोगों को भरोसा है कि करण मल्होत्रा उनके विजन को सही तरीके से पर्दे पर उतार सकते हैं, इसीलिए उन्हें ही ये फिल्म डायरेक्ट करने के लिए चुना गया है। वो जल्द ही राकेश और राइटिंग टीम से जुड़ेंगे। करण इससे पहले ऋतिक के साथ अग्निपथ बना चुके हैं। उनकी पिछली फिल्म शमशेरा थी, जो कि फ्लॉप रही। करण और hrithik roshan कई बार साथ काम करने की कोशिश कर चुके हैं, पहले धर्मा प्रोडक्शन की शुद्धि पर और फिर इम्पोर्टल्स ऑफ मेलुहा वाली फिल्म पर, मगर दोनों में कोई प्रोजेक्ट वर्कआउट नहीं हो पाया। अब सिद्धार्थ आनंद और hrithik roshan दोनों मिल करके आगे साथ काम कर रहे हैं, जहां पर सिद्धार्थ आनंद ने hrithik roshan को लेकर बैंग बैंग और वार जैसी फिल्में बना चुके हैं। फिलहाल दोनों फाइटर पर साथ काम कर रहे हैं। Rakesh Roshan की फिल्म क्राफ्ट के साथ मिलकर krrish 4 को प्रोड्यूस करेंगे। दो हज़ार चौबीस की शुरुआत में इस फिल्म का प्री प्रोडक्शन काम शुरू होगा और दो हज़ार चौबीस में ही इसकी शूटिंग शुरू हो सकती है। ऋतिक इस साल नवंबर से वार टू की शूटिंग शुरू करेंगे। वार टू के बाद krrish 4 की शूटिंग शुरू कर सकते हैं। अगर सब कुछ इस प्लान के मुताबिक रहा तब भी krrish 4 दो हज़ार पच्चीस से पहले रिलीज नहीं हो सकती है। इसके लिए आइडियाज को लेकर माथा फोड़ी चल रही है। वैसे तो फिल्म का प्लाट वगैरह छुपा कर रखा जा रहा है, मगर सोशल मीडिया के जमाने में लोगों को पता चल ही जाता है। krrish 4 में ऋतिक का किरदार अपने पिता और जादू को वापस लाने की कोशिश करेगा। इस दौरान उसकी भिड़ंत कई सुपर विलन्स के साथ होगी। खैर, ये तो शुरुआती रुझान है, देखते हैं इसमें कितना मटेरियलाइज हो पाता है। अगर लोगों का कहना माने तो कहा जा रहा है कि krrish 4 बॉक्स ऑफिस पर कम से कम ढाई से तीन हजार करोड़ रुपए का बिजनेस कर सकती है। तो दोस्तों, आप हमें कमेंट करके बताइए कि krrish 4 बॉक्स ऑफिस पर कितने हजार करोड़ का बिजनेस करेगी।
ब्रह्मांड पे कब्जा करने में भी उतना मजा नहीं जितना यहां।
फाइनली ऋतिक की krrish 4 बन रही है। फिल्म की कहानी लॉक है, डायरेक्टर तैयार है। Hrithik Roshan starrer Krrish four को लेकर नया अपडेट आया है। Rakesh Roshan ने दो हज़ार सोलह में ही ये फिल्म अनाउंस कर दी थी।
यह भी बताया गया था कि पिक्चर दो हज़ार अठारह में रिलीज होगी, मगर इस प्लान के मुताबिक कुछ नहीं हुआ क्योंकि फिल्म की लिखाई चल रही थी, प्रोसेस बड़ा फैल गया था। अब बताया जा रहा है कि फिल्म का बेसिक प्लॉट लॉक हो चुका है। डायरेक्टर चुने गए हैं करण मल्होत्रा, प्लस इस फिल्म को Rakesh Roshan की कंपनी के साथ सिद्धार्थ आनंद मिलकर प्रोड्यूस करेंगे। फिर भी krrish 4 दो हज़ार पच्चीस से पहले किसी हालत में रिलीज होती नजर नहीं आ रही। Rakesh Roshan ने फिल्म की कहानी पूरी कर ली है, अब वो राइटर्स की टीम के साथ स्क्रीन प्ले पर काम कर रहे हैं। इस सीरीज की पिछली तीनों फिल्म को Rakesh Roshan ने खुद डायरेक्ट किया था, मगर krrish 4 से वो बतौर प्रोड्यूसर जुड़ेंगे। राकेश और फिल्म से जुड़े अन्य लोगों को भरोसा है कि करण मल्होत्रा उनके विजन को सही तरीके से पर्दे पर उतार सकते हैं, इसलिए उन्हें ही ये फिल्म डायरेक्ट करने के लिए चुना गया है। वो जल्द ही राकेश और राइटिंग टीम के साथ जुड़ेंगे। करण इससे पहले ऋतिक के साथ अग्निपथ बना चुके हैं। उनकी पिछली फिल्म शमशेरा थी जो कि फ्लॉप रही। करण और ऋतिक कई बार साथ काम करने की कोशिश कर चुके हैं, पहले धर्मा प्रोडक्शन की शुद्धि पर, फिर इमॉर्टल्स ऑफ मेलुहा वाली फिल्म पर, मगर दोनों में से कई प्रोजेक्ट्स वर्कआउट नहीं हो पाए। इस मूवी से यह भी साबित हो जाएगा कि सिद्धार्थ आनंद और ऋतिक भी अपने कोलैबोरेशन को आगे बढ़ा रहे हैं। सिद्धार्थ ऋतिक को लेकर बैंग बैंग और वॉर जैसी फिल्में बना चुके हैं। फिलहाल दोनों फाइटर पर काम कर रहे हैं। सिद्धार्थ Rakesh Roshan की फिल्म क्राफ्ट के साथ मिलकर krrish 4 को प्रोड्यूस करेंगे। खबरें हैं कि दो हज़ार चौबीस की शुरुआत में इस फिल्म का प्री प्रोडक्शन का काम शुरू होगा और दो हज़ार चौबीस में इसकी शूटिंग शुरू हो सकती है। ऋतिक इस साल नवंबर से वॉर टू की शूटिंग शुरू करेंगे। उससे फारिग होने के बाद वो krrish 4 की शूटिंग शुरू कर सकते हैं। अगर सब कुछ इस प्लान के मुताबिक रहा तब भी krrish 4 दो हज़ार पच्चीस के आखिर से पहले रिलीज होती नजर नहीं आ रही है। मेकर्स krrish 4 को इंटरनेशनल लेवल का सिनेमा बनाना चाहते हैं, इसके लिए आइडियाज को लेकर माथा फोड़ी चल रही है। वैसे तो फिल्म का प्लॉट वगैरह छुपा कर रखा जा रहा है, मगर दावा किया जा रहा है कि ऋतिक का किरदार अपने पिता और जादू को वापस लाने की कोशिश करेगा। इस दौरान उसकी भिड़ंत कई सुपर विलन्स के साथ होगी। खैर, ये तो शुरुआती रुझान है, देखते हैं इसमें से कितना मटीरियलाइज हो पाता है। और आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप कितने एक्साइटेड हैं krrish 4 को देखने के लिए। तब तक के लिए देखते रहिए हमारा चैनल Bollygrad Studioz.
हीरोज जैसा कुछ नहीं होता, सिर्फ लूजर्स होते हैं।
यहां तक पहुंचना मुश्किल था।
शक्ति से दुनिया झुकती है, इसे हासिल कर लो। तुम्हें मारा नहीं, बचाया गया है।
La Feria de Chapultepec amusement park Mexico का बहुत ही जाना माना अम्यूजमेंट पार्क है। नाइनटीन सिक्सटी फोर में ये अम्यूजमेंट पार्क पहली बार पब्लिक के लिए खोला गया था, जिसके बाद से अभी तक भी ये अम्यूजमेंट पार्क बहुत से लोगों का फन डे या पिकनिक का प्लान रहा है। मगर ऐसे ही एक दिन जब बहुत लोग यहाँ पर राइड्स झूलने, मस्ती करने, पिक्चर्स खिंचाने और अपनी फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने आए थे, तब वहां पर एक अजीब सा हादसा हुआ था। दो हज़ार उन्नीस का ये इंसिडेंट बहुत ही खतरनाक था और हॉरिफाइंग एक्सीडेंट्स की लिस्ट में इसने अपनी जगह बना ली थी। ये राइड थी famous roller coaster ride. Roller coasters हमेशा से लोगों को थ्रिल देते आए हैं। बिल्कुल स्पीड से ऊपर और नीचे इसकी ये ट्रेन चलती है जिसमें लोगों को खूब मजा आता है। इस रोलर कोस्टर की स्पीड इतनी तेज होती है कि नीचे खड़े किसी आदमी को ये लगता है कि शायद इसके अंदर कोई बैठा ही नहीं होगा। मगर सेफ्टी सीट बेल्ट्स के साथ इन सभी राइडर्स को इस तेज गति ट्रेन में बिठाया जाता है। और ऐसा ही हुआ अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को। बहुत से राइडर्स फन की आड़ में इस राइड पर चढ़ गए, मगर उनमें से जो लास्ट ट्रेन या यूं कहें कि लास्ट बॉक्स में बैठे थे वो बदकिस्मत थे। उस दिन उन लास्ट ट्रेन वालों के साथ कुछ गलत होने वाला था। उनका बॉक्स बाकी ट्रेन से छूटा और वो सभी लोग तीस फीट नीचे आ गिरे। इस हादसे में धड़ाम से गिरने की आवाज तो आई ही, मगर खुद राइड को ऑपरेट करने वाला सुन पड़ गया। इस समय इस ट्रेन के बॉक्स में दस लोग थे। उसमें से दो को तो आगे का स्टीयरिंग लग गया और उन्हें सर में चोट आई, जिसकी वजह से उनकी मौत वहीं हो गई। दो औरतों को इमीडिएटली हॉस्पिटल ले जाया गया और बाकी छह को उसी समय ट्रीटमेंट भी दिया गया। इस एक्सीडेंट के बाद तुरंत ही सभी की राइड्स रोक दी गई और पूरा अम्यूजमेंट पार्क बंद कर दिया गया। बाद में पार्क की चेकिंग कराई गई, जिससे पता चला ओनर ने पैसे बचाने की आड़ में मेंटेनेंस ही नहीं कराया था, इसलिए रोलर कोस्टर के सभी कनेक्टर्स वीक पड़ गए थे। इसीलिए उस दिन उस ट्रेन का कनेक्टर टूट गया, जिसकी वजह से वो हिस्सा अलग होकर गिर गया। इस इंसिडेंट के बाद सब डर गए और लोगों को वापस पार्क तक खींच कर लाना मुश्किल हो गया। तो ऐसा हो सकता है krrish ऐसे ही किसी अम्यूजमेंट पार्क में अपने बच्चों को लेकर जाए जहां वो एंजॉय कर रहा हो, मगर ऐसे किसी इंसिडेंट में हमारा सुपर हीरो सबकी जान बचा ले। तब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल Bollygrad Studioz के साथ।
हीरोज जैसा कुछ नहीं होता, सिर्फ लूजर्स होते हैं।
यहां तक पहुंचना मुश्किल था।
शक्ति से दुनिया झुकती है, इसे हासिल कर लो।
तुम्हें मारा नहीं, बचाया गया है।
एलियंस की कहानी हमारे लिए एक पहेली है। कई लोग दावा करते हैं कि एलियंस का अस्तित्व है, वहीं कई लोग ऐसे हैं जो इसे अफवाह बताते हैं। इसके पीछे तर्क देते हैं कि अगर वाकई में एलियंस होते तो वो जरूर आते। हालांकि पृथ्वी पर इसके कई सबूत मिले हैं। अभी हाल ही में नासा ने एक तस्वीर शेयर की है जिसे देखने के बाद लोग दावा कर रहे हैं कि मंगल ग्रह पर परजीवी हैं, वो छिपकर हमसे रह रहे हैं। कई देश मंगल और चांद पर जीवन की तलाश में भटक रहे हैं, मगर अभी तक कोई सफलता प्राप्त नहीं हुई है। हालांकि सभी को उम्मीद है एक दिन इस रहस्य को सुलझा लिया जाएगा। पिछले दिनों एक शोध में पता चला है कि एलियंस पृथ्वी पर मौजूद हैं, वो समुद्र में छिपकर रहते हैं। एरिया इक्यावन में भी ऐसा ही कुछ मामला है। लोगों का मानना है कि अमेरिका को एलियन के बारे में पता है और उस पर रिसर्च कर रहा है। नासा के मार्स रोवर क्यूरियोसिटी पर लगे मास्ट कैम से कुछ पिक्चर्स ली गई हैं। ये ग्रह के एक जियोलॉजिकल फीचर को दर्शाता है जिसे ग्रीन ह्यूग पेडिमेंट के नाम से जाना जाता है। लोगों का मानना है कि ये एक दरवाजे की तरह है जिसमें परजीवी रहते हैं। इस तस्वीर को देखने के बाद कई शोधार्थी दावा कर रहे हैं कि ये एक गुप्त गुफा है, मगर सवाल है कि क्या ये सच है? मंगल ग्रह की चट्टानों में जो ओपनिंग दिखाई जाती है ये भ्रामक हो सकती है। भले ही कुछ लोग किसी प्रवेश द्वार की तरह समझें, पर ये चट्टानों के बीच का एक फर्क है जो कुछ सेंटीमीटर चौड़ा हो सकता है। खास बात यह है कि तस्वीर उस ऑब्जेक्ट के आकार के बारे में पूरी जानकारी नहीं देती है। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये एक ऐसा दरवाजा है जिसके अंदर एलियंस की दुनिया है, वो सबसे छिप कर रहते हैं। मगर इस दावे पर कई वैज्ञानिकों का मानना है कि ये एक भ्रम है, ये मंगल ग्रह पर मौजूद बस एक आकृति है। मंगल ग्रह पर अभी जीवन की तलाश जारी है। ऐसी ही एलियंस की दुनिया की सच्चाई को krrish 4 में एक मुद्दा उठाया जा सकता है कि एलियंस सच में होते हैं या हमारा एक भ्रम है। आपका इस बारे में क्या ख्याल है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक देखते रहिए हमारा चैनल Bollygrad Studioz.
तुम अपने आप को कभी अकेला मत समझना, हम हमेशा साथ रहेंगे। मैं तुम में और तुम लोगों की याद में।
It's okay. You're only human. There's some things you can do, some things you can't.
Krrish four की कहानी क्या है और krrish four में सिद्धार्थ आनंद को क्यों लिया गया है? मैं आपका स्वागत करता हूं बॉलीग्राड के फिल्मी गलियारे में। Hrithik Roshan स्टारर Krrish four को लेकर नया अपडेट आया है। Rakesh Roshan ने दो हज़ार सोलह में ही ये अनाउंस कर दी थी। ये भी बताया गया था कि पिक्चर दो हज़ार अठारह में रिलीज होगी, मगर इस प्लान के मुताबिक कुछ नहीं हुआ क्योंकि फिल्म की लिखाई चल रही थी, प्रोसेस बड़ा फैल गया था। अब बताया जा रहा है कि फिल्म का बेसिक प्लॉट लॉक हो चुका है। डायरेक्टर चुने गए हैं करण मल्होत्रा। प्लस इस फिल्म को Rakesh Roshan की कंपनी के साथ सिद्धार्थ आनंद मिलकर प्रोड्यूस करेंगे। फिर भी krrish four दो हज़ार पच्चीस से पहले किसी हालत में रिलीज होती नजर नहीं आ रही है। Rakesh Roshan ने फिल्म की कहानी पूरी कर ली है। अब वो राइटर्स की टीम के साथ स्क्रीन प्ले पर काम कर रहे हैं। इस सीरीज की पिछली तीनों फिल्मों को Rakesh Roshan ने खुद डायरेक्ट किया था, मगर krrish four से वो बतौर प्रोड्यूसर जुड़ेंगे। राकेश और फिल्म से जुड़े अन्य लोगों को भरोसा है कि करण मल्होत्रा उनके विजन को सही तरीके से पर्दे पर उतार सकते हैं, इसीलिए उन्हें ही ये फिल्म डायरेक्ट करने के लिए चुना गया है। वो जल्द ही राकेश और राइटिंग टीम से जुड़ेंगे। करण इससे पहले ऋतिक के साथ अग्निपथ बना चुके हैं। उनकी पिछली फिल्म शमशेरा थी जो कि फ्लॉप रही। करण और hrithik roshan कई बार साथ काम करने की कोशिश कर चुके हैं, पहले धर्मा प्रोडक्शन की शुद्धि पर और फिर इम्पोर्टल्स ऑफ मेलुहा वाली फिल्म पर, मगर दोनों में कोई प्रोजेक्ट वर्कआउट नहीं हो पाया। अब सिद्धार्थ आनंद और hrithik roshan दोनों मिल करके आगे साथ काम कर रहे हैं, जहां पर सिद्धार्थ आनंद ने hrithik roshan को लेकर बैंग बैंग और वार जैसी फिल्में बना चुके हैं। फिलहाल दोनों फाइटर पर साथ काम कर रहे हैं। Rakesh Roshan की फिल्म क्राफ्ट के साथ मिलकर krrish four को प्रोड्यूस करेंगे। दो हज़ार चौबीस की शुरुआत में इस फिल्म का प्री प्रोडक्शन काम शुरू होगा और दो हज़ार चौबीस में ही इसकी शूटिंग शुरू हो सकती है। ऋतिक इस साल नवंबर से वार टू की शूटिंग शुरू करेंगे। वार टू के बाद krrish four की शूटिंग शुरू कर सकते हैं। अगर सब कुछ इस प्लान के मुताबिक रहा तब भी krrish four दो हज़ार पच्चीस से पहले रिलीज नहीं हो सकती है। इसके लिए आइडियाज को लेकर माथा फोड़ी चल रही है। वैसे तो फिल्म का प्लाट वगैरह छुपा कर रखा जा रहा है, मगर सोशल मीडिया के जमाने में लोगों को पता चल ही जाता है। krrish four में ऋतिक का किरदार अपने पिता और जादू को वापस लाने की कोशिश करेगा।
इस दौरान उसकी भिड़ंत कई सुपर विलन्स के साथ होगी। खैर, ये तो शुरुआती रुझान है, देखते हैं इसमें कितना मटेरियलाइज हो पाता है। अगर लोगों का कहना माने तो कहा जा रहा है कि Krrish four बॉक्स ऑफिस पर कम से कम ढाई से तीन हजार करोड़ रुपए का बिजनेस कर सकती है।
हीरोज जैसा कुछ नहीं होता, सिर्फ लूजर्स होते हैं।
यहां तक पहुंचना मुश्किल था।
शक्ति से दुनिया झुकती है, इसे हासिल कर लो।
तुम्हें मारा नहीं, बचाया गया है। तुम्हें वहां से लेकर यहां तक पहुंचाने के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया।
मुझे छोड़ दो, मेरी बात सुनो। मैंने एक शक्ति वाले आदमी को देखा है।
तुमने मुझे धोखा दिया है, मुझे चीट किया है।
सवालों के जवाब देना हमारा काम है, तुम्हारा नहीं।
क्या प्रियंका होंगी फिल्म का हिस्सा? कौन करेगा फिल्म में आइटम सॉन्ग पर डांस? बॉलीवुड के हैंडसम हंक hrithik roshan यूं तो हमेशा अपने लुक्स की वजह से सुर्खियों में रहते हैं, लेकिन इस बार उनके सुर्खियों में होने की वजह उनके लुक्स नहीं बल्कि उनकी अपकमिंग फिल्म krrish four है। जी हां, हम बात कर रहे हैं krrish फ्रेंचाइजी के नेक्स्ट प्रोजेक्ट krrish four के बारे में। ये एक सुपर हीरो फिल्म है और इसे ऑडियंस खूब पसंद करती है क्योंकि इस फिल्म से हमें इंडिया का पहला सुपर हीरो मिला था। साल दो हज़ार तेरह में रिलीज हुई फिल्म krrish three ने ऑडियंस के बीच खूब कमाल किया था और अब जल्द ही इस फिल्म का नेक्स्ट पार्ट रिलीज होने वाला है। इस फिल्म को हमेशा की तरह डायरेक्टर Rakesh Roshan ही डायरेक्ट करने वाले हैं और फिल्म में लीड रोल के तौर पर हमें हमारे hrithik roshan ही नजर आने वाले हैं। वहीं अगर हम बात करें फिल्म में काम करने वाली फीमेल लीड एक्ट्रेस की, तो इसमें हमें पीसी यानी हमारी देसी गर्ल प्रियंका चोपड़ा का चेहरा नजर आ सकता है। ऑडियंस ने इस जोड़ी को खूब पसंद किया था और अब ये जोड़ी जल्द ही वापसी कर रही है बड़े पर्दे पर।
इसी के साथ आपको बता दें कि इस फिल्म में भी बाकी फिल्मों की तरह एक आइटम सॉन्ग होगा और इस आइटम सॉन्ग पर परफॉर्म करने के लिए मेकर्स ने कई नामी और पॉपुलर एक्ट्रेसेस को अप्रोच भी किया है। हमें मिली खबर के मुताबिक इस फिल्म में हमें बॉलीवुड की tigress Katrina Kaif item song पर परफॉर्म करती हुई नजर आ सकती हैं और इतना ही नहीं, इस सॉन्ग पर हमें hrithik roshan भी बीच बीच में उनका साथ देते हुए दिखाई दे सकते हैं। hrithik roshan और पीसी स्टारर ये फिल्म अगले साल के अंत तक सिनेमा घरों में रिलीज की जा सकती है। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ यहीं इसी चैनल पर। जाते जाते वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे अपने फ्रेंड।
वक्त और जिंदगी पर जीत हासिल करने की सोच रखने वाला एक रहस्य, विज्ञान का एक जीनियस। कई सालों से जारी इसकी रिसर्च अब दुनिया को पूरी तरह बदल सकती है।
किसे डेट कर रहे हैं hrithik roshan? कहाँ नजर आए hrithik roshan के पेरेंट्स? बॉलीवुड में सुपर हीरो मूवीज का कॉन्सेप्ट डायरेक्टर Rakesh Roshan लेकर आए थे। डायरेक्टर Rakesh Roshan ने krrish थ्री मूवी बनाई थी। ये फिल्म लगभग सात साल पहले रिलीज हुई थी। इस फिल्म में hrithik roshan, Priyanka Chopra और विवेक ओबरॉय समेत कई नामी कलाकार शामिल थे और अब मेकर्स फिल्म के अगले पार्ट को बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि इस फिल्म के अगले पार्ट में प्रियंका चोपड़ा hrithik roshan के साथ मेन लीड में अभिनय करती हुई नजर आ सकती हैं। फिल्म में काम कर रहे लीड एक्टर hrithik roshan इन दिनों अपने रिलेशनशिप स्टेटस को लेकर सुर्खियों में हैं। खबर है कि hrithik roshan एक्ट्रेस सबा आजाद को डेट कर रहे हैं। इन दोनों एक्टर्स को एक साथ कई बार देखा जा चुका है और यही वजह है कि लोग इन पे रिलेशनशिप की उंगलियां उठा रहे हैं। हालांकि अभी इन दोनों सेलेब्स में से किसी ने अपने रिलेशनशिप की कंफर्मेशन नहीं दी है और ऐसा शायद इसलिए है क्योंकि hrithik अपनी अपकमिंग मूवीज को लेकर कोई भी कंट्रोवर्सी में फंसना नहीं चाहते हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि एक्टर hrithik roshan की मां पिंकी रोशन और पिता Rakesh Roshan हाल ही में मुंबई के एक मंदिर में पूजा अर्चना करते हुए नजर आए थे। खबर है कि ये दोनों वहां महाशिवरात्रि के मौके पर भगवान शिव के रुद्राभिषेक के लिए गए थे। इस पूजा में परिवार के सभी सदस्य शामिल थे। हालांकि hrithik roshan इस पूजा में शामिल नहीं हो पाए थे अपने बिजी शेड्यूल के कारण। Rakesh Roshan जल्द ही फिल्म krrish four लेकर आ रहे हैं। इस बाप बेटे की जोड़ी ने कई सारी फिल्में साथ में की हैं और अब ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि फिल्म krrish four में ये दोनों क्या कमाल करते हैं। मेकर्स जल्द ही फिल्म krrish four का काम शुरू करने वाले हैं। डायरेक्टर Rakesh Roshan के निर्देशन में बन रही ये फिल्म अगले साल के अंत तक रिलीज हो सकती है। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। हम फिर मिलेंगे ऐसे ही एक नई वीडियो के साथ यहीं इसी चैनल पर। तब तक के लिए आप वीडियो को लाइक करें और चैनल।
काल की कायनात में welcome.
कौन गाएगा फिल्म में गाना, किसकी तारीफ की hrithik roshan ने? बॉलीवुड के हैंडसम हंक hrithik roshan इन दिनों अपनी लव लाइफ को लेकर सुर्खियों में हैं। उनके फैंस भी अब उनकी इस लव लाइफ में काफी इंटरेस्ट दिखाने लगे हैं। वो जानना चाहते हैं कि क्या ऋतिक जल्द ही शादी करने वाले हैं, क्या उनकी गर्लफ्रेंड के बारे में जो भी र्यूमर्स हैं क्या वो सब सच है, क्या वाकई hrithik roshan की जिंदगी में आ चुकी है एक हसीना? hrithik roshan अपनी गर्लफ्रेंड सबा आजाद के साथ आए दिन कहीं ना कहीं नजर आते हैं। वो कभी डिनर डेट पर तो कभी एक दूसरे के घर पर नजर आते हैं। बॉलीवुड में फिल्म krrish से अपनी सुपर हीरो की पहचान बना चुके hrithik roshan इन दिनों सुपर हीरो से मजनू बनते जा रहे हैं। वो अपनी गर्लफ्रेंड सबा आजाद के हर पोस्ट पर कमेंट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। उनकी र्यूमर्ड गर्लफ्रेंड सबा आजाद ने हाल ही में अपनी इंस्टाग्राम प्रोफाइल पर एक पोस्ट शेयर की थी, जिसमें hrithik roshan ने लिखा शानदार, जिसे देखने के बाद उनके फैंस भी उस पोस्ट पर कमेंट्स करने लगे। और इतना ही नहीं, hrithik roshan सबा आजाद की लगभग हर पोस्ट पर कमेंट्स करते हैं और उनकी ढेर सारी तारीफें भी करते हैं। ऋतिक के इस रवैये को देखकर तो यही लगता है कि सबा आजाद और hrithik roshan वाकई में एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। और इतना ही नहीं, वो दोनों जल्द ही शादी के बंधन में भी बंधने वाले हैं। hrithik roshan इन दिनों सिद्धार्थ आनंद की फिल्म फाइटर के शूट में बिजी हैं, लेकिन जैसे ही इस फिल्म की शूट का काम कंप्लीट हो जाएगा वो अपनी सबसे superhit film series Krrish four को लेकर बिजी हो जाएंगे और उसका शूट जल्द ही स्टार्ट कर देंगे। इतना ही नहीं, आपको बता दें कि इस फिल्म में भी सीरीज की बाकी फिल्म्स की तरह हमें बेहतरीन गाने सुनने को मिलेंगे, जिसके लिए मेकर्स ने बॉलीवुड की सबसे पॉपुलर और सबसे सक्सेसफुल जोड़ी सचेत परंपरा को अप्रोच किया है। इतना ही नहीं, सचेत और परंपरा के साथ साथ इस फिल्म में हमें नेहा कक्कड़, विशाल मिश्रा और जुबिन नौटियाल भी गाने गाते हुए नजर आ सकते हैं। Rakesh Roshan के निर्देशन में बन रही ये फिल्म अगले साल के अंत तक सिनेमा
तुम्हारी धूप से मिलने वाली शक्तियों का राज अब मैं समझ गया हूं। अगर मेरा एक्सपेरिमेंट कामयाब हुआ तो इस दुनिया को, इंसानियत को एक नई शुरुआत मिलेगी।
कैसे होगी krrish four Vikram Vedha से अलग? कब तक आ सकता है krrish four का teaser? So hello guys, welcome back to your favourite YouTube channel Bollygrad Studioz and मैं हूं आपकी दोस्त एंड आपकी होस्ट स्वाति तिवारी। खैर दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब ने krrish movie के सारे पार्ट्स तो देखे ही होंगे। इसके हर पार्ट में हमें एक नई और अलग स्टोरी देखने को मिलती है। मेकर्स ने जब krrish का पहला पार्ट कोई मिल गया निकाला था, तब उन्होंने ये नहीं सोचा था कि वो आगे इसके पार्ट्स और भी निकालेंगे, तभी इसका नाम कोई मिल गया रखा गया था। लेकिन जब मेकर्स ने देखा कि कोई मिल गया को लोगों ने बहुत पसंद किया है और ये मूवी सुपरहिट हो गई है, तब उन्होंने इसके बाकी पार्ट्स भी निकालने के बारे में सोचा। अब तक के इस मूवी के सारे पार्ट्स हिट ही गए हैं। बात करें krrish थ्री की, तो ये मूवी दो हज़ार तेरह में रिलीज हुई थी। krrish थ्री की कुछ ऐसी बातें हैं जिसे आप शायद नहीं जानते होंगे। इस मूवी में जो मास्क hrithik roshan ने यूज किया था वो वैक्स का बना हुआ था और इस एक मूवी में ऐसे टोटल छह सौ मास्क यूज हुए थे। इस मूवी में कंगना रनौत का बॉडी सूट जो हमें फिल्म में देखने को मिला था वो रबड़ का बना हुआ था, जिसे डिजाइनर्स को बनाने में पैंतालीस दिन लगे थे। krrish थ्री दो हज़ार चौदह की ब्लॉकबस्टर मूवी थी और इस बार krrish movie के फिफ्टींथ एनिवर्सरी पर मेकर्स ने सभी फैंस को krrish four की announcement करके सरप्राइज दे दिया था। इस announcement के बाद सभी इस मूवी को जल्द से जल्द देखना चाहते हैं। इस मूवी को इतना प्यार मिलने का सबसे बड़ा रीजन था इसकी स्टोरी। दरअसल krrish इंडिया की ओनली सुपर हीरो मूवी है। यूजुअली सुपर हीरो मूवीज हमें हॉलीवुड में ही देखने को ज्यादा मिलती है, लेकिन krrish के डायरेक्टर Rakesh Roshan ये आइडिया बॉलीवुड इंडस्ट्री में लेकर आए और एक नए तरीके की स्टोरी दिखाई जिसमें लोगों का काफी इंटरेस्ट आने लगा। आपको बता दें कि hrithik roshan की कई मूवीज अपकमिंग हैं, जैसे Krrish four, Fighter and Vikram Vedha. अब बात करें विक्रम वेधा और krrish four की, तो इन दोनों की स्टोरी एक दूसरे से काफी अलग होने वाली है। krrish four एक इमेजिनरी वर्ल्ड के बारे में है जिसमें हमें एक ऐसा इंसान देखने को मिलेगा जिसमें सुपर पावर्स हों, लेकिन ऐसा विक्रम वेधा में नहीं होने वाला। इस मूवी की स्टोरी एक पुलिसमैन पर बेस्ड होगी जो रियल लाइफ से रिलेट करती होगी। krrish four किसी हॉलीवुड या साउथ मूवी की रीमेक नहीं होगी, ये मूवी ओरिजिनली रिटर्न होगी, लेकिन विक्रम वेधा दो हज़ार सत्रह में आई तमिल मूवी विक्रम वेधा की ही रीमेक होगी। विक्रम वेधा हमें krrish four के पहले तीस सितंबर दो हज़ार बाईस को थिएटर्स में देखने को मिल जाएगी। ये दोनों मूवी ही अपने आप में काफी अलग होने वाली हैं। आपको बता दें कि तमिल की movie Vikram Vedha blockbuster movie थी। बॉलीवुड मूवी विक्रम वेधा के डायरेक्टर गायत्री और पुष्कर हैं। इन दोनों ने तमिल की विक्रम वेधा को भी डायरेक्ट किया था।
बात करें Krrish four movie के टीजर की तो इसमें अभी थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि इस मूवी की अभी शूटिंग बिल्कुल स्टार्ट नहीं हुई है। अभी इस मूवी की स्क्रिप्ट तैयार की जा रही है। स्क्रिप्ट तैयार होते ही मेकर्स Krrish four की शूटिंग स्टार्ट कर देंगे। इस मूवी का टीजर हमें जुलाई या फिर अगस्त के महीने में देखने को मिल सकता है। और फिलहाल hrithik roshan भी अपनी आने वाली मूवी विक्रम वेधा की शूटिंग में काफी बिजी हैं। उस मूवी की शूटिंग खत्म होने के बाद ही वो Krrish four की शूटिंग को स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों, आप Krrish four और विक्रम वेधा को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हम फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। आप सभी तब
Krrish थ्री मूवी की फीमेल विलन काया कौन से हॉलीवुड सुपर हीरो कैरेक्टर से इंस्पायर्ड थी? कंगना से पहले किसे काया का रोल मिला था? इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। स्वागत है आपका इस वीडियो में, जहां आज हम बात करेंगे बॉलीवुड के मोस्ट सक्सेसफुल और सुपर हीरो Krrish के बारे में। Krrish four movie लगभग ऑन बोर्ड है और जल्द ही मेकिंग में आ जाएगी। मूवी से लेकर कुछ रूमर्स ये हैं कि इस मूवी में कंगना का भी एक रोल हो सकता है, एक नया मानवर के तौर पे, जैसा कि Krrish थ्री में हुआ था एस काया। Krrish थ्री मूवी में काल के रूप में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दी थी विवेक ने, तो वहीं काल के सपोर्टिंग एंटागोनिस्ट के रोल में देखा गया था काया को, जिसके रोल को कंगना रनौत ने निभाया था। कंगना ने अपनी परफॉर्मेंस से सबको सरप्राइज कर दिया था, लेकिन रोल के लिए भी कंगना पहली चॉइस नहीं थी और मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार काया के रोल के लिए मेकर्स ने सबसे पहले चित्रांगदा सिंह को अप्रोच किया था। यहाँ तक कि चित्रांगदा ने तो किक बॉक्सिंग के लेसन लेने भी शुरू कर दिए थे, लेकिन बाद में चित्रांगदा को क्वीन कंगना ने रिप्लेस कर दिया। दोस्तों, जैसे कि काल के किरदार का सीधा कनेक्शन था हॉलीवुड की famous super hero movie series X-Men के मैग्नेटो के साथ, वैसे ही कंगना के कैरेक्टर का काया का भी एक्समैन मूवी के साथ डायरेक्ट कनेक्शन था और उनके किरदार को बिल्कुल मिस्टिक की तरह तैयार किया गया था। बात करें कंगना के कॉस्ट्यूम के बारे में तो वो एक रबड़ लेटेस्ट सूट था जिसे पैंतालीस दिन में तैयार किया गया था और उस ड्रेस को फाइनलाइज करने के लिए लगभग पच्चीस स्केच तैयार किए गए थे और तब जाके वो कॉस्ट्यूम फाइनल किया गया। एक इंटरव्यू में कंगना ने रिवील किया था कि उन्हें हर शूट से पहले एक दो घंटे तक काया
तुम्हारी धूप से मिलने वाली शक्तियों का राज अब मैं समझ गया हूं। अगर मेरा एक्सपेरिमेंट कामयाब हुआ तो इस दुनिया को, इंसानियत को एक नई शुरुआत मिलेगी।
Hrithik के कौन से रिमार्क ने किया खान्स को अपसेट? कौन कौन सी है hrithik roshan की अपकमिंग मूवीज? नमस्कार, Bollygrad Studioz में आपका स्वागत है। बॉलीवुड के krrish hrithik roshan जो अपनी अमेजिंग एक्टिंग और डांस के लिए जाने जाते हैं और वो लाखों लोगों के लिए इंस्पिरेशन भी हैं। पर क्या आप जानते हैं कि hrithik के रिमार्क ने किया खान्स को अपसेट, और क्या आप जानते हैं कि कौन सा है वो कमेंट? आइए हम बताते हैं आपको। दरअसल बात ऐसी है कि krrish और उनकी real lady Priyanka Chopra Jonas Karan Johar के chat show coffee with Karan में पहुंचे थे, जहां उनसे एक क्वेश्चन में सलमान खान और आमिर खान में से किसी एक को चूज करना था। पर क्या आप जानते हैं कि इसके आंसर में क्या बोले ये सुपरस्टार? hrithik ने चीकी रिप्लाई करते हुए कहा कि इसमें चॉइस जैसा कुछ नहीं है, सलमान और आमिर दोनों की हाइट लगभग सेम है, जिसे सुनकर प्रियंका भी शॉक होकर जोर जोर से हंसने लगी। और अगर लोग मेरे इस रिमार्क से नाराज होते हैं तो मुझे कहना होगा कि हमारे पास ह्यूमर की कमी है। उनका कहना था कि मेरे इस कमेंट के तुरंत बाद मेरा अगला स्टेटमेंट यही था, यही एक लौता डिपार्टमेंट है जहां मैं इन दोनों खान से ज्यादा स्कोर कर सकता हूं। आखिर में hrithik ने दोनों खान को ऑसम टैलेंट बताते हुए कहा कि वो दोनों लेजेंड्स हैं, मुझे कई साल लगे हैं उनके आसपास पहुंचने में। अब ये तो hrithik ही जाने कि उनका ताना था या मजाक, पर इतना तो पक्का है कि hrithik ऐसे किसी रिमार्क से पहले सौ बार जरूर सोचेंगे। hrithik roshan की अपकमिंग मूवीज की बात करें तो फाइटर, विक्रम वेधा और krrish 4 में नजर आएंगे। इसके अलावा वो रोहित धवन की अनटाइटल्ड मूवी और krrish फाइव में भी दिखाई देंगे। krrish 4 सुपरस्टार का बिगेस्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, जिसके लिए हर एज ग्रुप के लोग वेट करते हैं, चाहे वो बच्चे हो या यंगस्टर्स या फिर ओल्ड एज। इस फिल्म का मैजिक सब पर चलता है। मूवी की लीड कास्ट में hrithik के अलावा नवाजुद्दीन सिद्दीकी, Nora Fatehi और नमन जैन शामिल हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं, फिल्म krrish सीरीज की फोर्थ इंस्टॉलमेंट है, तो देखना होगा कि इस बार क्या क्या नया करते हैं Rakesh Roshan इस फिल्म में। जल्द ही फिल्म आपको एंटरटेन करने के लिए बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होगी। चलिए अब आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि कैसा लगा आपको hrithik का ये चीकी कमेंट। ऐसे ही।
हीरोज जैसा कुछ नहीं होता, सिर्फ लूजर्स होते हैं।
यहां तक पहुंचना मुश्किल था।
शक्ति से दुनिया झुकती है, इसे हासिल कर लो।
तुम्हें मारा नहीं, बचाया गया है। तुम्हें वहां से लेकर यहां तक पहुंचाने के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया।
मुझे छोड़ दो, मेरी बात सुनो प्लीज। मैंने एक शक्ति वाले आदमी को देखा है।
तुमने मुझे धोखा दिया है, मुझे चीट किया है।
किस प्लेटफॉर्म पर हो सकती है मूवी रिलीज? क्या होगा इस मूवी का सोशल इम्पैक्ट? कौन होगा इस मूवी का सिंगर? हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में। Krrish four movie में हमें hrithik roshan का सुपर हीरो और सुपर विलन दोनों रोल देखने को मिल सकता है। इस मूवी में खबर आई है hrithik roshan हमें चार रोल करते दिखाई देंगे। इस फिल्म में हमें कियारा आडवाणी भी as a female super hero देखने को मिल सकती है और यह भी हमें एक्शन करती दिखाई देंगी। इसको लेके अभी मेकर्स की तरफ से कोई ऑफिशियल announcement नहीं आई है। आपको बता दें कि इससे पहले ये न्यूज आई थी कि krrish four में हमें hrithik roshan के साथ deepikapadukone देखने को मिल सकती है, लेकिन मेकर्स ने इस न्यूज को गलत बता दिया था। अब ये देखना होगा कि क्या कियारा आडवाणी सच में देखने को मिलेंगी या फिर ये भी कोई फेक न्यूज है। Krrish four movie दो हज़ार तेईस की स्टार्टिंग में रिलीज होगी। इसके पहले हमें hrithik roshan की बाकी टू फिल्म विक्रम वेधा और फाइटर देखने को मिलेंगी। क्योंकि अब कोविड की सिचुएशन काफी बेटर हो गई है तो ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि ये मूवी हमें थिएटर में देखने को मिल सकती है। मुंबई के सिनेमा हॉल्स खुल चुके हैं और अब हमें जल्दी ही सारे मूवीज थिएटर्स में देखने को मिलेगी। Krrish four एक एक्शन मूवी है जिसको थिएटर में देखने का अलग ही मजा होगा। कोविड के सिचुएशन की वजह से सभी मूवीज ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पे देखने को मिलती थी, लेकिन खबर की माने तो मेकर्स का कहना है कि अगर सिचुएशन ऐसे ही कंट्रोल में रही तो Krrish four को डायरेक्ट थिएटर में रिलीज किया जाएगा ताकि ऑडियंस इस मूवी को अच्छे से एंजॉय और फील कर सके। बात करें Krrish four movie के सोशल इम्पैक्ट की तो इस मूवी में हमें टाइम ट्रैवल और एलियन देखने को मिलेगा और ये बात हम सब अच्छे से जानते हैं कि ये रियल में होना पॉसिबल नहीं है, तो इस मूवी को लोग एज अ अनरियलिस्टिक स्टोरी ही लेंगे। इस मूवी में हमें एक अलग दुनिया और वहाँ लेकिन इंटरेस्टिंग भी है। Krrish four movie के म्यूजिक कंपोजर Rakesh Roshan हैं। ये बॉलीवुड इंडस्ट्री के जाने माने म्यूजिक कंपोजर है। इन्होंने इसके पीछे भी कई मूवीज के म्यूजिक कंपोज किया है। Krrish three में हमें टोटल सेवन सॉन्ग सुनने को मिले थे जिसे काफी फेमस सिंगर ने गाया था। उम्मीद यही लगाई जा रही है कि इस बार भी हमें Krrish four कुछ ऐसे ही फेमस सिंगर्स के सॉन्ग्स इस फिल्म में सुनने को मिल सकते हैं। आपको बता दें कि Rakesh Roshan ने एक इंटरव्यू में बताया
हाँ, मेरे पापा बहुत बड़े साइंटिस्ट थे। वो तारों में रहने वाले लोगों से बातें क्या करते थे।
काल की कायनात में welcome.
क्या होगी फिल्म की स्टोरी, क्या होगा फिल्म का बजट, कौन होगा इस फिल्म का म्यूजिक कंपोजर। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रोहित नारवारा और आपका स्वागत है Bollygrad Studioz की एक और नई वीडियो में। Krrish four Hrithik Roshan की अपकमिंग मूवी है। इस मूवी की release date दो हज़ार तेईस की है। इस फिल्म में हमें hrithik roshan हीरो और विलन दोनों का रोल करते नजर आएंगे। फिल्म की लीड एक्ट्रेस में हमें hrithik roshan के साथ कियारा आडवाणी देखने को मिल सकती है। फिल्म को Rakesh Roshan डायरेक्ट करेंगे। इस मूवी में हमें कोई मिल गया का जादू भी देखने को मिल सकता है। ये मूवी एक्शन ड्रामा मूवी होने वाली है, जिसमें फैमिली ड्रामा और टाइम ट्रैवल देखने को मिल सकता है। जब से krrish four की announcement हुई है तब से सभी लोग ये सोच रहे हैं कि आखिर क्या होगी krrish four की स्टोरी। krrish four का पहला पार्ट कोई मिल गया में hrithik roshan ने रोहित का रोल प्ले किया था, जिसमें वो एलियन से मिलता है और बाद में एलियन अपने प्लेनेट पे जाते जाते रोहित को अपनी सुपर पावर्स दे देता है। krrish के सेकंड पार्ट krrish में हमें रोहित का बेटा कृष्णा देखने को मिलता है, जो अपनी सुपर पावर्स के बारे में किसी को नहीं बताता और एक सर्कस में जब बच्चे फंस जाते हैं तब वो मास्क लगाकर बच्चों की जान बचाता है, जिसके बाद वो मास्क मैन के नाम से जाना जाता है। कृष्णा की यही स्टोरी krrish के थर्ड पार्ट krrish टू में कंटिन्यू रहती है। अब बात आती है krrish के पार्ट फोर krrish four की, तो खबर ये आ रही है कि इस मूवी में हमें कृष्णा का बेटा जिसका नाम रोहित है वो देखने को मिलेगा और उसमें भी उसके पापा की तरह सुपर पावर्स होंगी और वो भी वर्ल्ड को सभी मुश्किलों से बचाएगा। hrithik roshan की ये फिल्म वॉर के बाद हम सबको ही इनकी दूसरी एक्शन मूवी का इंतजार था। Krrish franchise world wide popular है और उसका मेन रीजन ये है कि इंडिया की ओनली सुपर हीरो फ्रेंचाइजी है, तभी तो krrish की मूवी के हर पार्ट का बजट काफी ज्यादा जाता है। इस बार भी krrish four का बजट इसके बाकी पार्ट से ज्यादा बताया जा रहा है, क्योंकि इस बार मूवी में हाई वी एफ एक्स और ग्राफिक्स का यूज किया जाएगा। इस मूवी का बजट ढाई सौ करोड़ रुपए बताया जा रहा है। अब तक krrish के सभी पार्ट का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन उसके बजट से ज्यादा गया है और मूवी भी हिट हुई है। हम उम्मीद करते हैं krrish four का भी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन उसके बजट से ज्यादा हो और ये भी सुपर हिट हो। बात करें अगर फिल्म के म्यूजिक कंपोजर की, तो खबर ये आई है कि krrish के बाकी पार्ट्स की ही तरह इस पार्ट को भी राजेश रोशन, सलीम मर्चेंट और सुलेमान मर्चेंट ही कंपोज करने वाले हैं। राजेश रोशन बॉलीवुड के टॉप म्यूजिक कंपोजर्स में से एक हैं। इन्होंने इससे पहले कई मूवीज जैसे जूली, कहो ना प्यार है, करण अर्जुन और कुंवारा बाप के भी म्यूजिक कंपोज किए हैं। एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया था कि एक बार फिल्म की स्क्रिप्ट तैयार हो जाएगी फिर वो फिल्म के म्यूजिक पर काम करना शुरू करेंगे। और जब राजेश रोशन से पूछा गया कि क्या फिल्म में हमें hrithik roshan का भी कोई सॉन्ग सुनने को मिलेगा, तो उन्होंने बोला कि हाँ, इस बार krrish four में hrithik roshan का एक सॉन्ग तो आएगा ही आएगा, जिसको खुद hrithik roshan ने गाया होगा। आपको बता दें कि hrithik roshan ने इससे पहले भी कई मूवीज जैसे जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, सेन्योरिटा और
तुम्हारी धूप से मिलने वाली शक्तियों का राज अब मैं समझ गया हूं। अगर मेरा एक्सपेरिमेंट कामयाब हुआ तो इस दुनिया को, इंसानियत को एक नई शुरुआत मिलेगी।
क्या krrish four में होगा पैरेलल यूनिवर्स का कॉन्सेप्ट? आखिर कौन होगा krrish का दुश्मन krrish four में? रोहित मेहरा से ऐसी कौन सी गलती हुई कि हमें दो krrish देखने को मिलेंगे? इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में जरूर मिलेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। हेलो दोस्तों, मैं नितिन आपका स्वागत करता हूं Bollygrad Studioz में। स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में, जहां आज हम बात करेंगे बॉलीवुड के सबसे ज्यादा चहीते सुपर हीरो के बारे में, और वो है डायरेक्टर Rakesh Roshan द्वारा तैयार की गई krrish फ्रेंचाइजी के लीड सुपर हीरो krrish। सभी बच्चों के krrish का क्रेज बहुत ही ज्यादा है और आखिर हो भी क्यों ना, इंडिया का सबसे स्पेशल और स्ट्रॉन्गेस्ट सुपर हीरो है krrish। krrish फ्रेंचाइजी में अब तक कुल तीन मूवीज बनी हैं, जो कि हैं कोई मिल गया, krrish और Krrish three. Movie director Rakesh Roshan अब तैयार है krrish four के साथ, और उनके इस मूवी को लेकर बहुत ही ज्यादा नए प्लान्स भी हैं। जैसे कि इस मूवी को लेकर ये अपडेट्स हैं कि krrish four में hrithik roshan यानी कि हमारे मेन सुपर हीरो krrish का दुश्मन भी krrish ही है। मतलब कि इस मूवी में hrithik roshan का डबल रोल होने वाला है। लेकिन सवाल यह है कि krrish four में दो krrish कैसे होंगे, जिसमें से एक होगा पॉजिटिव तो दूसरा होगा नेगेटिव। krrish three movie में हमने देखा कि किस तरह krrish के डैड रोहित ने एक ऐसा डिवाइस तैयार किया जो कि जिंदगी को दोबारा जिंदा कर सकता है, और उसी डिवाइस की मदद से रोहित मेहरा ने अपने बेटे krrish को मूवी में दोबारा जिंदा किया था। उसी तरह रोहित मेहरा krrish four में डायमेंशंस के बारे में खोज करते हैं और पैरेलल स्पेस की गहराइयों के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, जिस वजह से वो पैरेलल स्पेस के दरवाजे खोल देते हैं और तुरंत बंद कर देते हैं। लेकिन दरवाजे खुलने पर एक्चुअल डायमेंशन में एक और krrish आ जाता है जो कि किसी और डायमेंशन से होता है और वो सीधा पॉजिटिव krrish के ऊपर अटैक करता है। दोनों ही krrish बहुत ही ज्यादा ताकतवर हैं और किसी एक को जीतना लगभग नामुमकिन जैसा है। वहीं दूसरी तरफ रोहित मेहरा एक डिवाइस तैयार कर रहे हैं ताकि वो नेगेटिव krrish को उसी डायमेंशन में दोबारा भेज सकें, क्योंकि ऐसा करने से ही डायमेंशंस के बीच का बैलेंस बना रहेगा। लेकिन दूसरा krrish ऐसा करने से मना कर देता है, जिस वजह से मूवी में एक नहीं बल्कि दो krrish देखने को मिल सकते हैं, और वो भी एक दूसरे के दुश्मन।
अगर राकेश सर ऐसा कॉन्सेप्ट शोकेस करते हैं तो बॉलीवुड में ये पैरेलल यूनिवर्स के कॉन्सेप्ट की एंट्री एक बहुत ही शानदार कंटेंट होने वाला है। आपको क्या लगता है नेगेटिव krrish की एबिलिटीज क्या होंगी? इसके बारे में हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Rakesh Roshan Krrish four की
हीरोज जैसा कुछ नहीं होता, सिर्फ लूजर्स होते हैं।
यहां तक पहुंचना मुश्किल था।
शक्ति से दुनिया झुकती है, इसे हासिल कर लो।
तुम्हें मारा नहीं, बचाया गया है।
क्या इंडेफिनेटली पोस्टपोन हो गई krrish four? कौन होगी krrish four की हीरोइन? जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Bollygrad Studioz के फिल्मी गलियारे में। बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री ने कोरोना वायरस महामारी की दस्तक से पहले कई सुपर हीरो फिल्मों का ऐलान किया था। इन फिल्मों के ऐलान ने दर्शकों में उम्मीद जगा दी थी कि अब उन्हें सुपर हीरो फिल्मों के लिए हॉलीवुड स्टार्स का मुंह नहीं ताकना पड़ेगा। फैंस की यही खुशी बहुत ही जल्द उदासी में तब्दील हो गई। कोरोना काल में ये सभी सुपर हीरो फिल्में ठंडे बस्ते में चली गईं। इन फिल्मों को बनाने का रिस्क कोई भी निर्माता नहीं लेना चाहता। कोरोना की वजह से फिल्मों की कमाई ठप पड़ी हुई है, जिस कारण निर्माताओं की हिम्मत नहीं पड़ रही कि वो किसी mega budget super hero film को फ्लोर पर लेकर आए। वैसे तो सुनने में आया है कि hrithik roshan हमें ऐसे समय में एक सुपर हीरो फिल्म देने वाले थे, लेकिन उन्हें भी एक दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। hrithik roshan की फिल्म krrish तेईस जून दो हज़ार छह में रिलीज हुई थी। फिल्म की पंद्रहवीं सालगिरह पर ऋतिक ने इसकी फ्रेंचाइजी के बारे में ऐलान किया था। जैसे ही ये हिंट आया तो सबके दिल में एक ही सवाल था कि कौन हो सकती है krrish four की हीरोइन। आपको बता दें कि krrish three में हमने कंगना रानौत, प्रियंका चोपड़ा को देखा था। प्रियंका चोपड़ा अब हॉलीवुड की एक बड़ी स्टार बन चुकी हैं और ऐसे में उनका इस फिल्म के अगले पार्ट में होना मुश्किल लग रहा है। और वहीं दूसरी ओर कंगना रानौत और hrithik roshan के बीच कोल्ड वॉर चल रहा है, जिसकी वजह से वो एक साथ स्क्रीन शेयर नहीं कर सकते। इन सब वजहों के चलते हो सकता है कि krrish four में हमें कोई नया चेहरा दिखाई दे। आपको बता दें कि इस फ्रेंचाइजी के अनाउंसमेंट खुद hrithik roshan ने की थी। अब देखते हैं फ्यूचर में क्या लिखकर हिंट किया था कि अगली फ्रेंचाइजी पर काम शुरू हो गया है। जैसे ही ये अनाउंसमेंट हुआ तो फैंस खुशी से पागल हो गए, लेकिन वो क्या जानते थे कि ये खुशी सिर्फ दो पल की है, क्योंकि हाल ही में Rakesh Roshan ने krrish four पर कहा, मैं महामारी के खत्म होने का इंतजार कर रहा हूं। हम जिस फिल्म की प्लानिंग कर रहे हैं वो बहुत बड़ी है।
मैं नहीं चाहता कि वो अटक जाए। महामारी में फिल्मों का कारोबार बुरी तरह से इफेक्ट हुआ है, इसीलिए मैं इसमें कूदना नहीं चाहता। अब आजकल कोरोना के हालचाल को देखकर लग रहा है कि इस पैंडेमिक को एंड होने में कुछ ही समय बचा है और ऐसे में इसका मतलब ये हो सकता है कि Krrish four indefinitely postpone हो गई है।
हीरोज जैसा कुछ नहीं होता, सिर्फ लूजर्स होते हैं।
यहां तक पहुंचना मुश्किल था।
शक्ति से दुनिया झुकती है, इसे हासिल कर लो।
तुम्हें मारा नहीं, बचाया गया है। कृपया अपनी कुर्सी की पेटी बांध लीजिए।
Krrish four movie के स्क्रिप्ट राइटर आखिर कौन होने वाले हैं? Rakesh Roshan ने Krrish four की स्टोरी के लिए किसकी मदद ली थी? तो दोस्तों, अगर आप भी इन सभी सवालों के जवाब जानना चाहते हैं तो मेक श्योर आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन सिनेमा में सुपर हीरो जॉनरे को एक नया मुकाम तक पहुंचाने वाले सुपर हीरो फ्रेंचाइजी Krrish के बारे में। आज के टाइम में अगर आप किसी बच्चे से सवाल करोगे कि आपका फेवरेट सुपर हीरो कौन सा है, तो वो हॉलीवुड के famous heroes Iron Man, Captain America, Batman और एवेंजर्स को ही जुबान पर लेकर आएगा। मगर जब आप कहोगे कि अगर इंडिया से नाम देना हो तो सबकी जुबान पर सिर्फ एक ही नाम आएगा और वो है Krrish का। सो, सही समझे आप दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Rakesh Roshan द्वारा directed famous super hero series Krrish की, जिसमें अब तक टोटल तीन फिल्म्स बन चुकी हैं, जो कि है कोई मिल गया, Krrish और Krrish थ्री। दोस्तों, आपको बता दें कि डायरेक्टर Rakesh Roshan Krrish four की स्क्रिप्टिंग के ऊपर काफी मेहनत से डिटेलिंग दे रहे हैं, क्योंकि वो Krrish फैंस की उम्मीदों पे पूरी तरह से खरा उतरना चाहते हैं और स्क्रिप्टिंग का जिम्मा उन्होंने अपने कंधों पे उठाया है और उनकी मदद कर रहे हैं दो बहुत ही ज्यादा प्यारे और Rakesh Roshan के दिल के करीब हेल्पर्स। तो दोस्तों, अब ये दो लोग हैं हृदान और त्रिहान, यानी कि Rakesh Roshan के ग्रैंडसन्स। Rakesh Roshan दोनों से डिस्कस करते हैं और उनकी सुपरविजन को स्क्रिप्ट में उतारने की कोशिश करते हैं, जहां भी उनके आइडियाज फिट हो सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि Rakesh Roshan के ग्रैंडसन्स का मेजर रोल होने वाला है मूवी के विलन और Krrish के बेटे को डिटेलिंग देने में, क्योंकि Krrish कैरेक्टर को Krrish movie और Krrish थ्री मूवी में काफी ज्यादा स्टैब्लिश किया गया है। और वहीं दूसरी तरफ Krrish four movie के बारे में बात करें तो दोस्तों, मूवी में एक नया विलन इंट्रोड्यूस किया जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों Krrish के बेटे को भी एक न्यू सुपर हीरो के अवतार में दिखाया जाएगा। और यही काम आएंगे दोस्तों Rakesh Roshan के दोनों ग्रैंडसन्स, क्योंकि उनके सुपर माइंड में एक सुपर विलन तैयार करने के लिए बहुत ही ज्यादा ऑसम थ्योरीज होंगी, जो कि Rakesh Roshan के लेजेंडरी विजन के साथ मिलकर एक स्टैंडर्ड मास्टरपीस जरूर बनाएगी।
दोस्तों, अब कहीं ना कहीं एक स्क्रिप्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये एक बहुत ही ज्यादा बढ़िया अप्रोच है राकेश रोशन द्वारा की गई, क्योंकि दोस्तों छोटे बच्चों में सुपर हीरोज जॉनरे को लेकर आइडियाज का पूरा भंडार होता है। इमेजिनेशंस में वो कुछ भी सोच सकते हैं और राकेश को जो भी आइडियाज अच्छे लगेंगे वो उन्हें एग्जीक्यूशन और प्रोडक्शन के लिए रेफर करेंगे। अब आपके राकेश रोशन के स्क्रिप्टिंग के आइडिया के बारे में क्या विचार हैं, हमें जल्दी से कमेंट्स में बता दीजिए। साथ ही दोस्तों।
कहाँ है बिट्टू सरदार और कौन है अनुज पंडित शर्मा? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आयुषी अग्रवाल और आज हम आपके ऐसे ही कुछ सवालों पे चर्चा करेंगे। बॉलीवुड की सुपरहिट फिल्मों में से एक कोई मिल गया का वो क्यूट सरदार बच्चा क्या आप में से किसी को याद है, जिसने की थी फिल्म में hrithik roshan के सबसे अच्छे दोस्त की एक्टिंग? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बिट्टू सरदार की। फिल्म में बिट्टू सरदार का किरदार निभाने वाले अनुज पंडित शर्मा अब बड़े हो गए हैं और वे इतने हैंडसम लगने लगे हैं कि लड़कियां उन पर अब जान छिड़कने लगी है। अनुज पंडित शर्मा अब पच्चीस साल के हो चुके हैं और अपने आकर्षक लुक से हर किसी को अपना दीवाना बना रहे हैं। हाल ही में सोशल मीडिया पर उन्होंने अपनी लेटेस्ट पोस्ट भी शेयर की थी। अनुज पंडित शर्मा ने अपनी ये पिक्चर इंस्टाग्राम पर शेयर करी है, जिसमें उन्होंने ब्लू कलर की शर्ट और ब्लैक कलर की जीन्स पहन रखी है और वो काफी जच रहे हैं। उनके दोनों हाथ उनके पॉकेट में हैं। साथ ही में पिक्चर का कैप्शन लिखते हुए उन्होंने लिखा है कि तेरे मरने पर बहुत रोएंगे, तेरे रोने पर कौन मरता है। अनुज के फैंस को उनका ये अंदाज बेहद पसंद आया है और उन्होंने कमेंट बॉक्स में अनुज को फायर और स्माइल इमोजी के साथ ढेर सारा प्यार बरसाया है। कमेंट सेक्शन में उनके फैंस ने लिखा है किलर लुक, तो किसी ने लिखा है जबरदस्त लुक। कुछ लोगों ने तो ये भी लिखा है कि क्या ये वही बिट्टू है। अनुज पंडित शर्मा ने भी वक्त निकालकर अपने फैंस के कमेंट्स पर दिल से रिप्लाई किया है। गौरतलब है कि अनुज पंडित शर्मा को आखिरी बार फिल्म टोटल सियापा में देखा गया था। इसके अलावा वे टीवी शो परवरिश के सेकंड सीजन में भी नजर आए थे। तो अंदाजा लगाया जा रहा है कि krrish four में अनुज पंडित शर्मा हमें फिर से दिखाई दे सकते हैं।
Thank you जादू, तुम्हारी धूप से मिलने वाली शक्तियों का राज अब मैं समझ गया हूं।
कौन होगी krrish 4 की नई एक्ट्रेस? कौन था फीमेल लीड का रिप्लेसमेंट? krrish 4 में दिखेगी कौन सी जोड़ी? जी हां दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Bollygrad Studioz की इस नई अपडेट में। भारत का पहला सुपर हीरो हमारा और आपका krrish, जिसने टीवी दुनिया में आते ही तहलका मचा दिया। लोग उसे ऐसे पसंद करने लगे कि एक के बाद एक फ्रेंचाइज बनती ही चली गई। अब एक बार फिर krrish की फोर्थ इंस्टॉलमेंट हमारे सामने आने वाली है, जिसकी खबर खुद hrithik roshan ने krrish के पंद्रह साल पूरे होने पर दी थी। बता दें, प्रियंका चोपड़ा और hrithik roshan की फिल्म krrish 4 सुपरहिट फिल्मों में से एक है। दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आई थी। फिल्म में hrithik roshan एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा के साथ रोमांस करते नजर आए थे। दोनों की केमिस्ट्री जबरदस्त थी। लेकिन आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि krrish 4 में फीमेल लीड के लिए Rakesh Roshan की पहली पसंद प्रियंका नहीं बल्कि मैं हूं ना की एक्ट्रेस अमृता राव थी। krrish 4 की चर्चाओं के बीच अमृता राव ने बताया कि उन्हें इससे पहले वाली फिल्म में कास्ट किया गया था, लेकिन उनके और hrithik roshan के बीच केमिस्ट्री कुछ खास जम नहीं रही थी, इसीलिए अमृता ने फिल्म छोड़ने का फैसला लिया था। साथ ही इंटरव्यू में अमृता ने इस बात का भी जिक्र किया था कि उन्हें इस बात की खुशी है कि Rakesh Roshan को उनका काम पसंद आता है। तब अमृता ने कहा था कि उनकी इच्छा है कि जल्द ही वो Rakesh Roshan के साथ काम करें, मगर उनकी ये इच्छा आज तक पूरी नहीं हो सकी। जी हां, ऋतिक के साथ अब की बार अमृता राव नजर आने वाली हैं। बता दें, अमृता राव ने इश्क विश्क, विवाह, मैं हूं ना, लाइफ हो तो ऐसी जैसी फिल्मों में अहम किरदार निभाया है। जैसा कि हम सभी को पता है कि पिछले काफी दिनों से krrish 4 की चर्चा चल रही है, जिसकी announcement खुद ऋतिक ने की थी। लेकिन जहां krrish 4 की फीमेल लीड का सवाल आता है तो अब की बार एक बार फिर से अमृता राव अपनी केमिस्ट्री को ऋतिक के साथ फिट करने की कोशिश करेंगी और उम्मीद है जिस तरह की केमिस्ट्री फिल्म में उन्हें चाहिए।
हीरोज जैसा कुछ नहीं होता, सिर्फ लूजर्स होते हैं।
यहां तक पहुंचना मुश्किल था।
शक्ति से दुनिया झुकती है, इसे हासिल कर लो।
तुम्हें मारा नहीं, बचाया गया है।
कौन होगी krrish की हीरोइन? क्या दिखाया जाएगा krrish के बच्चे को? और आखिर मार्वल को टक्कर देने आया है कौन? हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। बॉलीवुड के सौ साल से अधिक के सिनेमाई सफर में krrish वो नाम है जिसे पर्दे के पहले सुपर हीरो का दर्जा मिला है। हॉलीवुड में मार्वल और डी सी की फिल्मों में भले ही एक से बढ़कर एक सुपर हीरोज हैं, लेकिन हमारा देसी krrish भी किसी से कम नहीं है। साल दो हज़ार छह में पहली बार हम दर्शकों ने krrish को देखा था। दोस्तों, hrithik roshan की इस फ्रेंचाइजी फिल्म ने न सिर्फ बच्चों लेकिन बल्कि बूढ़ों और जवानों का भी दिल जीता था। साल दो हज़ार तेरह में जब krrish थ्री रिलीज हुई थी तो उसकी तुलना सुपरमैन से होने लगी थी। यही कारण है कि krrish 4 की खबरें मिलते ही एक बार फिर हर किसी के जहन में मास्क वाले सुपर हीरो की यादें ताजा हो गई हैं। दोस्तों, बता दें कि बॉलीवुड एक्टर्स hrithik roshan जल्द ही krrish 4 में नजर आने वाले हैं और फिल्म के लिए तैयारियां तेजी से शुरू हो गई हैं। फिल्म की स्क्रिप्ट का काम लगभग पूरा हो गया है और Rakesh Roshan इस पार्ट पर काफी ज्यादा मेहनत कर रहे हैं। हालांकि इस फिल्म की लीड एक्ट्रेस को लेकर चर्चा अभी भी जारी है। बता दें कि krrish 4 में कियारा आडवाणी लीड एक्ट्रेस के तौर पर नजर आ सकती हैं। बताया जा रहा है कि मेकर्स और Rakesh Roshan कियारा को फिल्म में लेना चाहते हैं और उनसे बातचीत भी शुरू हो गई है। अब दोस्तों, ऐसा इसलिए भी हुआ है क्योंकि अभी कुछ दिन पहले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कियारा ने ऋतिक के साथ काम करने की इच्छा जताई थी, लेकिन साथ ही इससे पहले खबर थी कि फिल्म में कृति सैनन लीड एक्ट्रेस के तौर पर दिखाई दे सकती है, लेकिन कृति के पास पहले से ही काफी प्रोजेक्ट्स हैं। तो ऐसा बताया जा रहा है कि कृति के पास पांच बड़ी फिल्में हैं जिसमें वो काम कर रही हैं। ऐसे में अब कियारा आडवाणी के नाम पर विचार किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों, इस रेस में अभी दोनों ही एक्ट्रेस बनी हुई हैं। ऐसे में मेकर्स किस अभिनेत्री को फाइनल करते हैं, ये देखने वाली बात होगी। बता दें कि hrithik roshan फिल्म वॉर के बाद किसी और फिल्म में नजर नहीं आए हैं। और दोस्तों, बता दें कि फिल्म वॉर पिछले साल में रिलीज हुई थी और जबरदस्त हिट भी साबित हुई थी। इस फिल्म में उनके साथ टाइगर श्रॉफ भी थे और खबर ये भी है कि ऋतिक के पास हॉटस्टार फाइव का भी कोई शो है जिससे वो डिजिटल डेब्यू भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या कियारा दे पाएंगी प्रीति और प्रियंका को टक्कर? हमें
तुम्हारी धूप से मिलने वाली शक्तियों का राज अब मैं समझ गया हूं। अगर मेरा एक्सपेरिमेंट कामयाब हुआ तो इस दुनिया को, इंसानियत को एक नई शुरुआत मिलेगी।
Krrish की कॉस्ट्यूम से कैसे हुआ फायदा? क्यों होता है कैरेक्टर्स के कपड़ों पर कॉपीराइट? krrish four में अब कैसी होगी ड्रेस? krrish की कॉस्ट्यूम जो सबसे अलग थी, जिस पर सबका दिल आ गया था, इतना ही नहीं उसकी कॉस्ट्यूम्स पर राखी, कॉमिक्स, कार्टून, टॉयज आदि बनने लगे थे। साथ बच्चों के लिए बाजार में उसकी जैसी कॉस्ट्यूम बिकने लगी थी। लेकिन क्या हुआ उस रियल krrish की कॉस्ट्यूम का? क्या krrish four में भी वही कॉस्ट्यूम होगी यूज? बता दें कि फिल्म स्टार जो भी पहन लेते हैं वो फैशन ट्रेंड हो जाता है, जैसा krrish की कॉस्ट्यूम के साथ हुआ। उसके मास्क और ड्रेस को लेकर अब उसे पहनकर बच्चे खुद को सुपरमैन समझ लेते हैं और हो भी क्यों ना, बड़े बड़े नामी डिजाइनर्स उनके कपड़े बनाते हैं और सबके चहेते स्टार उन्हें पहनते हैं। ऐसा भी होता है जब एक्टर सेट पर किरदार में आने के लिए ये कपड़े खरीद कर पहनते हैं। कई बार हाई प्रोफाइल डिजाइनर फिल्म के बाद अपने कपड़े वापस ले लेते हैं। मनीष मल्होत्रा और अंजू मोदी ज्यादातर फिल्मों के लिए अपने डिजाइन किए गए कपड़े वापस ले लेते हैं। कई बार चैरिटी के मकसद से सितारों के कपड़ों की नीलामी भी की जाती है। लेकिन krrish four में ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि अब की बार krrish four में ऋतिक की ड्रेस पर दोबारा से काम किया जाएगा। बेशक उसका कलर सेम ही होगा, लेकिन कपड़ों के लुक में थोड़ा चेंज लाया जाएगा। लेकिन वो चेंज क्या हो सकता है, ये जल्द ही आपको पता चलेगा हमारी आने वाली वीडियोस में। तो जुड़े रहे हमारे वीडियोस के साथ। अब मैं आपकी होस्ट पलक आपसे विदा लेना चाहूंगी, फिर मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में। और अगर आपको आज का
कैसा था krrish three में कंगना का रोल? कितने दिनों में बनी थी ये रबड़ की ड्रेस? क्या काया से ही इंस्पायर्ड होगा वंडर वुमन का किरदार? Hello and welcome to Bollygrad Studios. This is your host Palak and we are back with another interesting video. So let's get started without any delay. Krrish four के आने की न्यूज ऑलरेडी आउट हो चुकी है और लोगों को ऋतिक की वो पोस्ट देखने के बाद फिल्म से उम्मीदें और भी बढ़ गई हैं। सभी जल्द से जल्द फिल्म के रिलीज होने का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन क्या आपको पता है, फैंस की रिक्वेस्ट पर krrish और वंडर वुमन के साथ लाने की बात चल रही है और krrish three में भी ऐसा ही एक लेडी है जिसे देखकर लोग शॉक्ड रह गए थे। बता दें कि लोगों को krrish three का trailer देखने के बाद सबसे ज्यादा उम्मीदें कंगना रनौत के किरदार से ही थी। कंगना रनौत ने krrish three में एक सुपर वुमन का किरदार निभाया था और उसके किरदार का नाम था काया। कंगना रनौत का किरदार आधा इंसान और आधा जानवर था। अब इस किरदार को निभाने के लिए कंगना ने काफी मेहनत भी की थी। इस किरदार के लिए जो ड्रेस डिजाइन की गई थी वो बहुत ही ज्यादा टाइट और बहुत ही लेटेक्स रबर से बनी हुई थी। इस ड्रेस को पहनकर शूटिंग करने में कंगना को काफी मुश्किलें झेलनी पड़ रही थी और उन्हीं सारी मुश्किलों को झेलकर कंगना आगे बढ़ी। खुद ड्रेस डिजाइनर गोविंद ने कहा था कि कंगना रनौत ने जो सूट पहना है उसे पहनकर शूटिंग करना बहुत ही मुश्किल टास्क था, क्योंकि ये ड्रेस बॉडी से एकदम चिपकी रहती थी और रबड़ से बने होने की वजह से काफी गर्म भी थी। लेकिन इसके बावजूद कंगना ने इस ड्रेस को पहनकर शूटिंग की और सभी को हैरान कर दिया। कंगना के लिए ये फिल्म काफी महत्वपूर्ण थी क्योंकि इस फिल्म से कंगना रनौत के करियर को भी अच्छा ब्रेक मिला था। इसलिए कंगना ने अपने किरदार को निभाने के लिए अपनी पूरी जान लगा दी। कंगना ने सुपर वुमन दिखने के लिए हर संभव कोशिश की थी। krrish थ्री के ट्रेलर के बाद जो सराहना मिली थी कंगना वाकई उसके लायक भी थी। बता दें कि कंगना रनौत ने krrish थ्री में जो ड्रेस पहनी थी उसे बनाने में पूरे पैंतालीस डेज का टाइम लगा था, वो भी पच्चीस अलग अलग डिजाइन देखने के बाद आखिरकार ये सूट को सिलेक्ट किया गया। अब इस ड्रेस को डिजाइन किया था डिजाइनर गोविंद ने और Rakesh Roshan ने इसे सूट बनाने के लिए डिजाइनर को हेल्प भी किया था। उनकी मदद से ही गोविंद इस सूट को बना पाए। अब एक बार ऐसा ही और रबड़ का सूट तैयार किया जा रहा है, वो भी krrish फोर में पहनने के लिए। लेकिन अफसोस है कि वो सूट पहनने का मौका कंगना को नहीं मिलेगा, बल्कि हॉलीवुड की वंडर वुमन को मिलेगा। हालांकि जब दो सुपर फिल्म मर्ज हो
हाँ, मेरे पापा बहुत बड़े साइंटिस्ट थे। वो तारों में रहने वाले लोगों से बातें क्या करते थे।
काल की कायनात में
क्या नया होगा krrish फोर में? किसका रोल वापस आएगा krrish फोर में? कौन बुलाएगा जादू को उसके घर से वापस? किन बातों को जोड़ा गया है कहानी में? hrithik roshan की super hero film Krrish four को लेकर दर्शकों में काफी चर्चा है। बॉलीवुड इंडस्ट्री में इस पहले सुपर हीरो को लेकर एक बार फिर फैंस काफी उतावले हैं उन्हें पर्दे पर देखने के लिए। फिल्म की कहानी को दिलचस्प बनाने के लिए इस बार निर्माता निर्देशक Rakesh Roshan एक कहानी में ट्विस्ट पिरोने वाले हैं, यानी कि उनमें से एक ये भी हो सकता है कि इस बार krrish के पिता यानी कि रोहित मेहरा की वापसी हो सकती है। लॉकडाउन के समय का भी Rakesh Roshan ने काफी यूज किया था। लॉकडाउन के दौरान Rakesh Roshan ने स्क्रिप्ट पर भी काफी काम किया है और इनमें कुछ इंटरेस्टिंग बातें भी जोड़ी है। krrish सीरीज की इस चौथी फिल्म में ऋतिक का किरदार कृष्णा यानी कि krrish अपने पिता रोहित मेहरा से मिलने के लिए टाइम ट्रैवल भी कर सकते हैं, यानी कि ऋतिक एक बार फिर फिल्म में डबल रोल में दिखने वाले हैं। krrish के एलियन दोस्त जादू की भी वापसी हो सकती है, जिसके बारे में पहले भी खबरें आ चुकी है और इसकी डिटेल वीडियो भी हमने चैनल पर डाल रखी है कि कैसे जादू का किरदार बना और कैसे उसकी ड्रेस बनी।
तो जानने के लिए देख डालिए वो वीडियो भी। और सीधी सी बात है कि अगर जादू फिल्म में आएगा तो रोहित का भी होना जरूरी है, क्योंकि जादू से कांटेक्ट करने के लिए रोहित का होना भी जरूरी है। समझ लीजिए ये फिल्म krrish फ्रेंचाइजी का कनेक्टिंग पार्ट होने वाला है। सारी कड़ियों को आपस में जोड़ा जाएगा और तोड़ने वाले भी होंगे इस मिशन में, लेकिन जोड़ने वालों की सेना ज्यादा ताकतवर होगी क्योंकि उनके साथ होंगे रोहित मेहरा और जादू। बता दें कि ऋतिक को भी ये आइडिया पसंद आया है। इसके लॉक होते ही Rakesh Roshan ने अपने भाई राजेश रोशन से इसके संगीत पर भी काम करना शुरू कर दिया है। और खास बात यह भी है कि krrish 4 को बड़े स्केल पर डेवलप किया जा रहा है, जिसके चलते उसके वी एफ एक्स के काम के लिए शाहरुख खान की कंपनी रेड चिलीज एंटरटेनमेंट से भी बात चल रही है। krrish 4 में कई सारे सुपर विलन आने की उम्मीद है जो krrish से मुकाबला करेंगे। फिल्म में इनके लुक्स को असरदार ढंग से दिखाने के लिए हॉलीवुड डिजाइनरों से भी संपर्क साधा जा रहा है। लेकिन साथ ही बुरी खबर ये भी है कि इस बार प्रियंका चोपड़ा या प्रीति इस चौथी इंस्टॉलमेंट का हिस्सा नहीं बनेंगी। लेकिन कौन लेगा फिर उनकी जगह, कौन होगा इस फिल्म में लीड एक्ट्रेस? तो बता दें कि उनकी जगह कियारा आडवाणी से बात की जा रही है। अब उनकी हाँ होगी या ना, ये जान।
कैसे पड़ा krrish 4 का टाइटल? कौन होगी krrish 4 में लीड एक्ट्रेस? कौन लगाएगा फिल्म में कॉमेडी का तड़का? स्वागत है आप सभी का Bollygrad Studioz की एक खास पेशकश में, जिसमें आज हम बात करेंगे फिल्म krrish 4 को लेकर। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। बात करें बॉलीवुड की तो बॉलीवुड में हर साल कई फिल्में बनती हैं। कुछ सुपरहिट होती हैं, कुछ ब्लॉकबस्टर तो कुछ फ्लॉप हो जाती हैं। ऐसे में कम ही फिल्में होती हैं जो ऑडियंस के दिल में सालों साल जगह बना पाती हैं। इन्हीं फिल्मों में से एक है hrithik roshan की krrish। बात करें krrish फिल्म की तो krrish फिल्म को रिलीज हुए पंद्रह साल पूरे हो चुके हैं। ये फिल्म न सिर्फ बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर थी बल्कि बॉलीवुड में भी यह पहली सुपर हीरो फिल्म बन गई। इस फिल्म के बाद सुपर हीरो krrish ऐसा मशहूर हुआ कि इस फिल्म का चौथा पार्ट आने जा रहा है। फिल्म के एक्शन सीन से लेकर रोमांटिक सीन तक सब कुछ ब्लॉकबस्टर रहा। आलम यह तक था कि krrish भारत का वो सुपर हीरो बन गया जिसके मास्क से लेकर टी शर्ट और कॉस्ट्यूम की अलग मार्केट हो गई। krrish Hrithik Roshan की सबसे सफल फिल्मों में से एक है और हो भी क्यों ना, इसके लिए ना सिर्फ मेकर्स ने जी तोड़ मेहनत की थी बल्कि कास्ट और क्रू मेंबर ने भी जबरदस्त मेहनत की थी। बता दें इस फिल्म में ऋतिक को कई तरीके की इंजरी से गुजरना पड़ा था। एक स्टंट में hrithik roshan के हाथ का और पैर का अंगूठा टूट गया था। इस स्टंट के लिए ऋतिक ने पच्चीस दिन की ट्रेनिंग ली थी।
उनके इंस्ट्रक्टर ने कहा था कि जिसे सीखने में लोगों को एक साल लग जाता है, उसे ही hrithik roshan ने एक महीने से भी कम वक्त में सीख लिया, जो ट्रेनिंग अब krrish four में काम आएगी। भले ही एक्शन सीक्वेंस अलग हो, लेकिन उनकी टेक्निक एक ही होगी। साथ ही बता दें, krrish four में फिल्म के लिए पहली पसंद प्रियंका चोपड़ा नहीं बल्कि अमृता राव है। वहीं बात krrish की कास्टिंग की करें तो एतराज के दौरान Rakesh Roshan ने प्रियंका चोपड़ा को देखा तो उन्हें krrish में लेने का मन बना लिया था। हमने सभी वीडियो में krrish के फैक्ट की बात की है, लेकिन krrish का नाम और टाइटल कैसे बना यह कभी आपको बताया नहीं। तो आज आपको बता दें कि फिल्म का प्रोडक्शन की कई फिल्मों की तरह इस फिल्म का नाम भी कैसे रखा जाना था। इसी के चलते इस फिल्म का नाम krrish पड़ा और मिला हमें krrish नाम का एक सुपर हीरो। लेकिन बता दें, जब ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था तो इसका नाम रखा गया था कोई तुमसा नहीं। इसके बाद इसका टाइटल बना कैसा जादू किया, लेकिन फाइनल इसे krrish नाम दिया गया और तब से इस फिल्म की फ्रेंचाइज चल रही है। इसी फ्रेंचाइज में एक और पार्ट मिलने जा रहा है जो है krrish four. अब की बार इस फिल्म में राजपाल यादव भी दिखाई देने वाले हैं, जो कि फिल्म में कॉमेडी का तड़का लगाते हुए नजर आएंगे। आपको क्या लगता है, क्या होगा जब चलेगा जादू कॉमेडी का? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज की वीडियो
हाँ, मेरे पापा बहुत बड़े साइंटिस्ट थे। वो तारों में रहने वाले लोगों से बातें क्या करते थे।
काल की कायनात में welcome.
कैसे पड़ा krrish four का टाइटल? कौन होगी krrish four में लीड एक्ट्रेस? कौन लगाएगा फिल्म में कॉमेडी का तड़का? स्वागत है आप सभी का Bollygrad Studioz की एक खास पेशकश में, जिसमें आज हम बात करेंगे फिल्म krrish four को लेकर। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। बॉलीवुड की बात करें तो यहाँ हर साल कई फिल्में बनती हैं, कुछ सुपरहिट होती हैं, कुछ ब्लॉकबस्टर तो कुछ फ्लॉप हो जाती हैं। ऐसे में कम ही फिल्में हैं जो ऑडियंस के दिल में सालों साल जगह बना पाती हैं। इन्हीं फिल्मों में से एक है hrithik roshan की krrish movie. बात करें krrish movie की तो krrish movie को रिलीज हुए पंद्रह साल हो गए हैं। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तो ब्लॉकबस्टर थी ही, इसके साथ बॉलीवुड की सबसे पहली सुपर हीरो फिल्म भी बन गई थी।
इस फिल्म के बाद सुपर हीरो krrish ऐसा मशहूर हुआ कि इस फिल्म का चौथा पार्ट भी आने जा रहा है। फिल्म के एक्शन सीन से लेकर रोमांटिक सीन तक सब कुछ ब्लॉकबस्टर रहा। आलम यह तक था कि krrish भारत का वो सुपर हीरो बन गया जिसके मास्क से लेकर टी शर्ट और कॉस्ट्यूम की अपनी मार्केट हो गई। krrish Hrithik Roshan की सबसे सफल फिल्मों में से एक है और हो भी क्यों ना, इसके लिए ना सिर्फ मेकर्स ने जी तोड़ मेहनत की थी बल्कि इसके कास्ट और क्रू मेंबर ने भी जबरदस्त मेहनत की थी। वहीं अगर बात krrish की कास्टिंग की करें तो ऐतराज के दौरान Rakesh Roshan ने प्रियंका चोपड़ा को देखा तो उन्हें krrish में लेने का मन बना लिया था। हमने सभी वीडियो में krrish फैक्ट की बात की है, लेकिन krrish का नाम और टाइटल कैसे बना यह हमने कभी आपको बताया नहीं। तो आज आपको बता दें, फिल्म क्राफ्ट प्रोडक्शन की कई फिल्मों की तरह इस फिल्म का नाम भी के से रखा जाना था। इसी के चलते इस फिल्म का नाम पड़ा krrish और मिला हमें krrish नाम का एक सुपर हीरो। लेकिन बता दें, जब ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया तो इसका नाम रखा गया कोई तुमसा नहीं। इसके बाद फिल्म का टाइटल बना कैसा जादू किया और अंत में इसे krrish नाम दिया गया। तब से इस फिल्म की फ्रेंचाइज चल रही है। इस फ्रेंचाइज में एक और पार्ट मिलने जा रहा है जो है krrish four. इसमें अब की बार राजपाल यादव भी दिखने वाले हैं।
ये दुनिया मेरी है और मैं वापस आ रहा हूँ।
अगर मेरा एक्सपेरिमेंट कामयाब हुआ तो इस दुनिया को, इंसानियत को एक नई शुरुआत मिलेगी।
Krrish four जैसी
पुरानी जिंदगी नई जिंदगी बनकर वापस आती है। देखो, देखो krrish.
काश पापा यहाँ होते।
वो यही है। मैंने हमारे बेटे का नाम रोहित रखा है।
कैसे होगी जादू की वापसी? क्या खासियत होगी krrish 4 के सुपर विलन में? किन दो हीरोइंस के बीच कंफ्यूज है डायरेक्टर Rakesh Roshan? हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में। जादू जाएगा जादू भी चला जाएगा, ये थे हम सभी के प्यारे और दुलारे एलियन जादू की आखिरी बोली, जब वो रोहित मेहरा को छोड़कर अपने प्लैनेट पर वापस जा रहे होते हैं। लेकिन उसके जाने के बाद भी रोहित के पास जादू द्वारा दी गई शक्तियां रह जाती हैं और फिर देश को मिलता है अपना पहला सुपर हीरो दो हज़ार छह में krrish के रूप में, जिसने बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको एंटरटेन किया अपनी खास सुपर पावर से। और अब दो हज़ार इक्कीस के जाते जाते krrish ने एक बार फिर अपने फैंस को खुशखबरी दी है कि वो लौट रहे हैं, लेकिन इस बार अकेले नहीं बल्कि अपने पिता के दोस्त के साथ वापस आ रहे हैं। जी हाँ, हम भी आपकी तरह काफी एक्साइटेड हो उठे थे जब हमने भी सुना कि जादू की अर्थ पर वापसी हो रही है। वहीं सोचिए क्या होगा अगर पीके यानी आमिर खान ही कोई मिल गया का जादू हो, जो इस बार वो भेष बदलकर इंसानों के बीच रहने आया हो। अब हमने तो कभी असली का ना तो यू एफ ओ देखा है और ना ही कभी एलियन देखा है। क्या मालूम एलियंस के पास रूप बदलने की शक्ति हो, या क्या पता वो एक हाइब्रिड स्पीशीज हो जो हमारी और आप ही की तरह हो, बस उनकी hrithik roshan की तरह कुछ एक्स्ट्रा या कम उंगलियां हो। वहीं हर स्पेसशिप से जुड़ा एक रिमोट होता है जिसके थ्रू ये एलियन अपना वेकेशन एक प्लैनेट से दूसरे प्लैनेट पर मनाते नजर आते हैं। वहीं कोई मिल गया में जिस तरह जादू धरती पर ही छूट गया था, उससे तो यही लगता है कि एलियंस की स्पेसशिप की मैनेजमेंट भी विस्तारा और एयर इंडिया वालों से अच्छी नहीं है। लेकिन चलिए कोई बात नहीं, जैसे तैसे जादू का जादू रोहित मेहरा से उसके बेटे कृष्णा में ट्रांसफर तो हो गया। फिर कृष्णा ने पूरी कोशिश की वो एक हैंडसम सुपरमैन प्लस बैटमैन का कॉम्बो बनकर भारतीय जनता को इंप्रेस कर सके, और यकीनन उनका ब्लैक केप, ब्लैक मास्क और ग्रीन आईज ने सबका दिल जीत लिया। मजे की बात यह है कि krrish द्वारा पहना गया वो मास्क मोम यानी वैक्स का बना हुआ है और अक्सर शूटिंग के दौरान वो पिघल जाया करता था, जिस वजह से ऋतिक के लिए करीबन तीन सौ से चार सौ मास्क बनवाए गए। krrish और krrish 3 को याद करें तो दर्शकों को डायरेक्टर Rakesh Roshan ने krrish में कृष्णा की सुपर पावर से मिलवाया था कि वो उड़कर हीरोइन को बचा सकता है और एरोप्लेन को भी रोक सकता है, बहती नदी से मछलियां पकड़ सकता है और तो और हाई जंप्स लगाकर एक नदी को पार कर सकता है। वहीं फिल्म में प्रियंका चोपड़ा को krrish के लव इंटरेस्ट के तौर पर दिखाया गया। तो krrish 3 की स्टोरी और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग थी क्योंकि पहली बार सुपर हीरो के सामने सुपर विलन काल को पेश किया गया, जिसकी भूमिका में विवेक ओबरॉय ने उम्दा काम किया था। फिल्म में काल के हाइब्रिड क्रिएचर्स जैसे काया, जो एक्समैन की रेवन से इंस्पायर्ड थी और जो अपना रूप बदल सकती थी। साथ ही फिल्म में एक एंटमैन भी था। ऐसे ही काल के साथ उसके कई हाइब्रिड क्रिएचर्स थे, लेकिन अंत में जीत हमारे krrish की ही हुई। अब वही krrish 4 में टाइम ट्रैवल का कॉन्सेप्ट दिखाया जाएगा। इस बार फिल्म को हॉलीवुड की मशहूर film back to the future से मिलता जुलता दिखाया जाएगा, जहां krrish जादू से मिलने पास्ट में जाएगा और सबसे छुपते छिपाते उसको प्रेजेंट में ले आएगा। इसके पीछे भी krrish का एक मकसद है। वहीं हो सकता है इसी पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर के कंफ्यूजन में हम भी कंफ्यूज हो जाएं कि असली krrish कौन है। रोहित और जादू की बॉन्डिंग एक बार फिर फिल्म में देखने को मिल सकती है। वहीं जादू krrish के एक टच से उसकी पूरी लाइफ हिस्ट्री देख लेगा, एकदम पीके की तरह। krrish 3 की एंडिंग में हमने कृष्णा के बेटे को देखा था जिसके पास भी सुपर पावर्स हैं। वाह, हॉलीवुड तो अलग अलग सुपर हीरोज बना रहा है। वहीं
ये दुनिया
अगर मेरा एक्सपेरिमेंट कामयाब हुआ तो इस दुनिया को, इंसानियत को एक नई शुरुआत मिलेगी।
क्या krrish 4 को लेकर Rakesh Roshan ने अपनी चुप्पी तोड़ी? क्या कहा नवाजुद्दीन? चाहे वो उनका हेयर स्टाइल हो, यहाँ तक कि उनका ब्लैक मास्क भी ट्रेंड में शामिल हो गया था। krrish फ्रेंचाइजी की सफलता के साथ निर्माता चौथी किश्त की योजना बना रहे हैं और प्रशंसक अपने सुपर हीरो की वापसी को देखने के लिए बेहद उत्साहित हैं। देखना दिलचस्प होगा कि हीरो के साथ साथ इस बार विलन्स की क्या सुपर पावर्स होंगी।
ये दुनिया मेरी है और मैं वापस आ रहा हूँ।
अगर मेरा एक्सपेरिमेंट कामयाब हुआ तो इस दुनिया को, इंसानियत को एक नई शुरुआत मिलेगी।
आखिर कैसी चल रही है krrish 4 की तैयारी? क्या कहा Rakesh Roshan ने फिल्म के म्यूजिक को लेकर और किससे टकराएगा krrish twenty twenty three में? नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। बॉलीवुड के हमारे अपने ग्रीक गॉड hrithik roshan को किसी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है, है क्या दोस्तों?
कौन होने वाला है फिल्म krrish?
तुम्हारी धूप से मिलने वाली शक्तियों का राज अब मैं समझ गया हूं। अगर मेरा एक्सपेरिमेंट कामयाब हुआ तो इस दुनिया को, इंसानियत को।
वाली है Priyanka Chopra. ये बात तो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले अगर आपके दिमाग में ये आ रहा है कि क्या krrish 4 कहाँ शूट हुई है या कहाँ शूट होने वाली है, तो ये भी जानने के लिए इस वीडियो को देखते रहिए। वैसे krrish की बात का कोई दुख नहीं है, क्योंकि जिसकी किस्मत में जो लिखा होता है उसे वही मिलता है। पर उन्हें इस बात की ज़रूर खुशी है कि Rakesh Roshan को उनका काम पसंद आया था और उनकी ये बहुत इच्छा है कि Rakesh Roshan के साथ वो काम भी करें। हालांकि वो इच्छा अभी तक पूरी नहीं हो पाई है। आपको बता दें, अमृता राव ने कुछ ऐसी फिल्म जैसे कि इश्क इश्क, विवाह, मैं हूं ना, लाइफ हो तो ऐसी ऐसी कई सारी शानदार फिल्मों में लीड एक्ट्रेस के रूप में दिखाई पड़ी है। उनकी एक्टिंग लोगों को बहुत पसंद आती है। लेकिन अब जब krrish 4 इतनी चर्चा में है तो उसका announcement हम आपको बता ही देते हैं।
Krrish four के मेन लीड एक्टर जिनका अनाउंसमेंट बहुत पहले ही हो चुका था, जो कि hrithik roshan ही होने वाले हैं, अब उनके साथ फीमेल लीड में हमें दिखने वाली है अमृता राव। जी हाँ दोस्तों, दोनों एक बार फिर से अपनी केमिस्ट्री जमाने की कोशिश करने वाले हैं। होपफुली इस बार उनकी केमिस्ट्री जम जाए और जैसी उनको फिल्म में चाहिए वैसे ही कुछ अच्छी सी केमिस्ट्री मिले उनको। अगर आप एक्साइटेड हैं पहली बार hrithik roshan और अमृता राव को साथ में देखने के लिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि बॉलीवुड की कोई भी अपडेट्स आपसे जल्द से जल्द पहुंच पाए और आपसे मिस भी ना हो पाए।
तो कैसे पड़ा krrish का टाइटल और कौन होगी krrish four में लीड एक्ट्रेस? कौन लाएगा फिल्म में कॉमेडी का तड़का? नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। बॉलीवुड की बात करें तो यहाँ हर साल कई फिल्में बनती हैं, कुछ सुपरहिट होती हैं तो कुछ ब्लॉकबस्टर, तो कुछ फ्लॉप भी हो जाती हैं। ऐसे में दोस्तों कम ही फिल्में हैं जो सालों साल तक ऑडियंस के दिलों में जगह बना पाती हैं। इन्हीं फिल्मों में से एक है hrithik roshan की फिल्म krrish। krrish को रिलीज हुए पंद्रह साल पूरे हो गए हैं और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तो ब्लॉकबस्टर थी ही, इसके साथ ही बॉलीवुड की सबसे पहली सुपर हीरो फिल्म भी बन गई है। अब दोस्तों इस फिल्म के बाद सुपर हीरो krrish ऐसे मशहूर हुए कि इस फिल्म का फोर्थ पार्ट भी आने जा रहा है। फिल्म के एक्शन सीन से लेकर रोमांटिक सीन तक सब कुछ ब्लॉकबस्टर रहा। आलम यह था कि दोस्तों krrish भारत का वो सुपर हीरो बन गया जिसके मास्क से लेकर टी शर्ट और कॉस्ट्यूम तक की अपनी मार्केट हो गई। krrish hrithik roshan की सबसे सफल फिल्मों में से एक है और दोस्तों हो भी क्यों ना, इसके लिए ना सिर्फ मेकर्स ने जी तोड़ मेहनत की है बल्कि दोस्तों कास्ट और क्रू ने भी काफी जबरदस्त मेहनत की थी। बता दें कि फिल्म में hrithik को कई तरह की इंजरीज से गुजरना पड़ा था और दोस्तों एक स्टंट के दौरान उनके हाथ का अंगूठा और पैर का अंगूठा टूट गया था। उन्होंने स्टंट के लिए पच्चीस दिनों तक ट्रेनिंग दी थी और इसके इंस्ट्रक्टर ने कहा था कि जिसे सीखने में लोगों को दो साल लग जाते हैं उसे hrithik ने एक महीने से भी कम वक्त में सीख लिया है। जो ट्रेनिंग अब hrithik के krrish four में भी काम आएगी। भले ही एक्शन सीक्वेंस अलग हो लेकिन उनकी टेक्निक्स एक ही होंगी। साथ ही बता दें कि krrish four में इस फिल्म के लिए पहली पसंद प्रियंका चोपड़ा नहीं बल्कि अमृता राव थी। दोस्तों वहीं अगर बात करें krrish की कास्टिंग की तो दोस्तों ऐतराज के दौरान जब Rakesh Roshan ने प्रियंका को देखा तो उन्हें krrish में लेने का मन बना लिया था। हमने सभी वीडियोस में krrish के फैक्ट्स की बात की है, लेकिन दोस्तों krrish का ये नाम या टाइटल कैसे बना ये हमने कभी नहीं बताया। तो आज आपको इसके बारे में बताते हैं कि दोस्तों फिल्म स्क्रिप्ट प्रोडक्शन की कई फिल्मों की तरह इस फिल्म का नाम भी के से रखा जाना था, इसी के चलते इस फिल्म का नाम krrish पड़ा और हमें और दोस्तों मिला हमें krrish नाम का एक सुपर हीरो। लेकिन दोस्तों बता दें कि जब ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था तब इसका नाम रखा गया था कि कोई तुमसा नहीं है। इसके बाद इस फिल्म का टाइटल बना कैसा जादू किया, लेकिन फाइनल इसे krrish नाम से दिया गया। और दोस्तों जब से ही इस फिल्म की फ्रेंचाइजी चल रही है। इसी फ्रेंचाइजीज में से एक और पार्ट मिलने जा रहा है जो कि krrish 4 है। दोस्तों, इसमें अब की बार राजपाल यादव भी देखने को मिलने वाले हैं, जो इस बार फिल्म में कॉमेडी का तड़का लगाते हुए नजर आएंगे।
छीन गया जादू से उसका सबसे बड़ा टैग।
अब आपको देखना है क्या होगा।
क्या वाकई krrish फोर से वापसी करेगा इंडिया का सबसे चहीता एलियन? krrish 4 के लिए लोगों की एक्साइटमेंट संभाले नहीं संभल रही। इसके कई कारण हैं। सुपर डैशिंग ऋतिक का इसमें होना, krrish 3 से फिल्म का स्टार अलग लेवल पर पहुंच जाना, टाइम ट्रैवल की खबरें, फिल्म में सुपर वुमन की होने की खबरें और सबसे स्पेशल फिल्म में हम सबके चहीते जादू की वापसी, जो कि एक बार फिर धूप खा खा कर विलन्स को बैंड बजाने के लिए तैयार है। इस फिल्म के announcement के बाद से ही हर तरफ जादू के चर्चे होने शुरू हो गए हैं। इसमें कई जगह पर हमने जादू को हिंदी सिनेमा का फर्स्ट एलियन कहा जाता सुना है। तो क्या वाकई जादू हिंदी सिनेमा का फर्स्ट एलियन है या फिर सिर्फ फर्स्ट पॉपुलर हिंदी एलियन है? अभी तक तो आप समझ ही गए होंगे कि जादू हिंदी सिनेमा का पहला एलियन नहीं है। इस ब्लू फेस्ड येलो कोट वाले क्यूटी से पहले भी हिंदी सिनेमा में एलियंस देखे जा चुके हैं, वो भी इस फिल्म की रिलीज के चौंतीस साल पहले साल नाइनटीन सिक्सटी सेवन में जब एन ए अंसारी की हिंदी साइंस फिक्शन फिल्म वहां के लोग रिलीज हुई थी। हालांकि ये एलियंस इतने फ्रेंडली नहीं थे और थोड़े लालची भी थे, जिन्हें धूप की जगह अमीरों के हीरो में दिलचस्पी थी। और ये तो इतने बिजनेस माइंडेड थे कि अपनी इस दिलचस्पी को पाने के लिए अर्थ के विलेन से ही हाथ मिला बैठे थे। वो बात अलग है कि इंसानों की पांच उंगलियों के सामने इन्हें अपनी तीन उंगलियों से ही काम चलाना पड़ा, लेकिन पार्टनरशिप काफी अच्छी तैयार हुई थी। कुछ समझ आया नहीं ना? दरअसल ये फिल्म एक science fiction thriller investigation drama थी, जिसमें मार्स यानी वहां के लोगों ने अर्थ के विलन्स के साथ मिलकर इस पूरी दुनिया को अपने कब्जे में करने की प्लानिंग कर ली थी। फिल्म में अमीरों के हीरे और कुछ साइंटिस्ट के गायब होने की खबरें दिखाई जाती है। इन केसेस को इन्वेस्टिगेट करने की जिम्मेदारी राकेश, जिनका रोल प्रदीप कुमार ने निभाया है, और ब्लू बर्ड बने जॉनी वॉकर को मिलती है, जो हेल्प के लिए प्रोफेसर चक्रवर्ती के पास जाते हैं, जिनका रोल खुद अंसारी निभा रहे हैं। चक्रवर्ती ने वहां के लोगों को ट्रैक करने की एक मशीन बनाई होती है और इसके बाद शुरू होती है एक मिस्ट्री रिजॉल्विंग चेज, जिसमें कई फन और थ्रिलिंग मोमेंट्स देखने को मिलते हैं। आप सोच रहे होंगे कि अगर फिल्म इतनी ही दिलचस्प थी तो अनफॉरगेटेबल क्यों नहीं बन पाई। इसका कारण है फिल्म का लो बजट और डायरेक्टर की वो गुस्ताखी, जिसके कारण उन्होंने फिल्म में हीरो को विलेन को हराते हुए नहीं दिखाया। वो बात अलग है कि आज भी इस फिल्म की कैरेक्टर्स को कोई मिल गया कैरेक्टर से ज्यादा डायनामिक और रियल माना जाता है। तो आप हमें कमेंट्स में बताइए कि क्या आपने ये फिल्म देखी है, और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और फिल्मी दुनिया से जुड़ी
हमें ये बात कैसे पता चलती है कि hrithik roshan वाकई में एक बेहद ही नेक इंसान है और कैसे एक के लिए मास्क और साथ ही साथ में सैनिटाइजर मेन प्रायोरिटी था, तो वहीं पर hrithik roshan ने I love Mumbai foundation के साथ मिलकर फ्रंटलाइनर वर्कर्स तक ये बात पहुंचाई कि उनको अपनी सेफ्टी का कितना ध्यान रखना चाहिए और साथ ही साथ में उन्होंने मास्क और सैनिटाइजर भी उन लोगों तक प्रोवाइड करवाए।
अगर बात करें hrithik roshan के लोगों को जागरूक करने की, तो उन्होंने कई बार अपने सोशल मीडिया हैंडल्स के थ्रू कई वीडियो को डालते हुए बताया कि कैसे कोरोना के समय में हम सब लोगों को एकजुट होकर रहना है और कैसे इस कोरोना को हराना है। तो बात करें सोशल मीडिया की, तो I love Mumbai foundation के राहुल कनल ने उनकी वीडियो को रीशेयर करते हुए लिखा कि thank you so much Hrithik Roshan, हम आपका ये काम सच में सराहना देते हैं और साथ ही साथ में आपके कंफर्टेबल मास्क के लिए भी बहुत ज़्यादा धन्यवाद। मुझे यकीन है कि हमारे फ्रंट लाइनर वर्कर्स की ये मास्क काफ़ी मदद कर रहे होंगे और उनको सेफ रखने में काफ़ी मददगार साबित होंगे। अब देखा जाए तो इस चीज़ से यह बात तो साबित होती ही है कि वह एक बहुत भले और नेक दिल इंसान है। साथ ही साथ में यह भी दिखता है कि कैसे उन्होंने अपने पावर और फेम का सही यूज़ किया है। अगर बात करें उनकी अपकमिंग मूवी krrish four के बारे में, तो दोस्तों जैसे krrish four में वो krrish के किरदार में लोगों को बचाते नजर आए, अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए और साथ ही साथ में ज़रूरतमंदों की मदद करते नजर आए। कभी किसी को पानी में डूबने से बचाते थे तो कभी किसी को आकाश में गिरने से, कभी किसी को बिल्डिंग के ऊपर बचाते नजर आए तो कभी किसी भारी चीज के नीचे दबे लोगों की मदद करते नजर आए और ऐसी ही मदद वो असल जिंदगी में भी कर रहे हैं। इससे यह तो साफ है कि krrish जैसे मूवी में नजर आते हैं वैसे ही असल जिंदगी में भी हैं और वाकई वो एक बहुत ही नेक दिल इंसान है। तो दोस्तों अब अगर फिल्म की बात आ ही गई है तो मैं आपको बता दूं कि इस बार फिल्म में एक खास बात यह होने वाली है कि इस बार hrithik roshan double नहीं बल्कि ट्रिपल रोल में नजर आने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जहां फिल्म में हीरो भी वही होंगे वहीं इस बार फिल्म में नेगेटिव रोल में भी नजर वही आने वाले हैं और ये उनके करियर में पहली बार है कि वह किसी फिल्म में नेगेटिव रोल करते नजर आएंगे, इसलिए उनको देखना काफी एक्साइटिंग होने वाला है उनके फैंस और सभी दर्शकों के लिए। अगर बात करें इस फिल्म के बारे में तो इस बार भी फिल्म में वह बाप और बेटे दोनों के रूप में नजर आएंगे, जो कि एक पॉजिटिव रोल होगा। और वहीं एक तरफ इस बार वो नेगेटिव रोल में भी नजर आने वाले हैं, यानी कि इस मूवी में विलन भी वही है और वही है हीरो। अब देखना होगा कि इस बार उनकी ये मेहनत चार गुना होने वाली है और इस बार अपनी इतनी भरपूर मेहनत से वो अपने दर्शकों का कितना दिल जीत पाते हैं। तो दोस्तों आपका hrithik roshan और उनके द्वारा किए गए इस अच्छे काम के बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और करें वीडियो को लाइक और शेयर और करें Bollygrad Studioz के चैनल को सब्सक्राइब ताकि आप जुड़े रहें फिल्मी जगत से।
तो Krrish four cliff hanger concept को किस तरह इफेक्टिवली यूज कर सकती है? क्या krrish four में hrithik roshan का ट्रिपल रोल होने जा रहा है?
दोस्तों, पिछले डिकेड्स में हमने फ्रेंचाइज फॉर्मूला की सर्च देखी है। फिल्म मेकर्स अपनी स्टोरीज को एटलीस्ट दो पार्ट्स में प्लान कर रहे हैं, जिसे एक तो लिमिटेड टाइम में स्टोरी को स्टार्ट और कंक्लूड करने का प्रेशर नहीं होता और ऊपर से क्लिफ हैंगर कंसेप्ट का अगर सही से इस्तेमाल कर लिया जाए तो डिलेड सस्पेंस स्टोरी के अराउंड हाइप को क्रिएट करने में ग्रेटली हेल्प करता है और इससे अल्टीमेटली मेकर्स को ही फायदा होता है। इसी का प्राइम एग्जाम्पल रही थी बाहुबली फ्रेंचाइज। दोस्तों, के जी एफ और अब इसके बाद तो हर बड़ी फिल्म अपनी स्टोरी को शुरू से ही फ्रेंचाइज में तब्दील करने पर एम करती हुई दिख रही है, जैसे गणपत चैप्टर वन या फिर super hero film Krrish four and five. तो कैसे krrish फ्रेंचाइज भी इस क्लिफ हैंगर कॉन्सेप्ट को एफिशिएंटली यूज कर सकते हैं, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bollygrad Studioz में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। इमेजिन अगर बाहुबली सीरीज में सिंपल वे में पहले बाहुबली की मौत दिखा दी जाती और सेकंड पार्ट में उसके बेटे का प्रतिघात, तो क्या इस फिल्म को इतनी हाइप मिल पाती जितनी सस्पेंस डिले करके मिली? शायद नहीं। और तभी इसे एक बर्निंग क्वेश्चन, कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा तक बड़ी क्लेवरली डिले किया एस एस राजामौली ने, जिससे सेकंड पार्ट के लिए लोगों में हाइप और सस्पेंस का नतीजा इसकी मैसिव सक्सेस में मिला। शायद इसी कंसेप्ट को बॉलीवुड भी समझ चुका। दोस्तों, Krrish फोर एंड फाइव के पास इतनी फैसिनेटिंग कॉन्सेप्ट ऑलरेडी फाइनलाइज हो चुके हैं, जिसको लेके मेकर्स बड़े इंटरेस्टिंग वे में क्रूशियल डिटेल्स सेकंड पार्ट के लिए डिले कर सकते हैं। इससे पहले जान लेते हैं ब्रीफ प्लॉट को। तो Krrish फोर एंड फाइव में ब्रॉडली होंगे काफी सारे विलन्स, जिनसे लड़ने के लिए krrish करेंगे टाइम ट्रैवल और इंटरगैलेक्टिक ट्रैवल और वापस ही करेंगे जादू और रोहित मेहरा की। बस दोस्तों, इसके बाद क्या, इसके बाद ये तीन की तिगड़ी विलन्स की बैंड बजाएगी एज यूजुअल। अब दोस्तों, इन्हीं कॉन्सेप्ट में क्लिफ हैंगर एस्पेक्ट की बात करें तो फोर्थ पार्ट में डायरेक्टली डेडली विलन्स का आतंक, उनसे लड़ने में krrish असक्षम, टाइम ट्रैवल करने का जुगाड़, जादू और रोहित मेहरा को वापस लाने का प्लान और टाइम ट्रैवल में पॉसिबली ट्रैप होने की स्टोरी तक दिखाई जा सकती है। इसके बाद सेकंड चैप्टर के लिए उन विलन्स के ओरिजिन, जादू और रोहित मेहरा की वापसी का इम्पैक्ट और फाइनली krrish वर्सेस विलन्स का डेडली फेस ऑफ काफी इंटरेस्टिंगली कवर किया जा सकता है। अब दोस्तों, मे बी एंडिंग से स्टार्ट करके मेकर्स इसे और भी सस्पेंसफुल बना सकते हैं। बात करें फिल्म में ऋतिक के रोल की तो कयास लग रहे हैं कि इनका फिल्म में ट्रिपल रोल होने वाला है।
एक तो krrish का रोल, एक रोहित मेहरा का रोल और इसके अलावा बताया जा रहा है कियारा आडवाणी के साथ इनका रोल अलग से होगा, जो कि krrish के रोल से सेपरेट होने जा रहा है। अब दोस्तों इस हिसाब से देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि कियारा और ऋतिक का ये न्यू इक्वेशन कैसे स्टैब्लिश किया जाएगा। वीडियो में बस इतना ही यार, अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर करना मत भूलेगा। हमारे आज के राइटर हैं पंकज।
आ रही है hrithik roshan की krrish four. Priyanka Chopra नहीं तो उनसे पहले कौन सी एक्ट्रेस को इस फिल्म में काम करने का मौका मिल रहा था? क्या होने वाली है krrish four की खास बातें और krrish four में कौन सी एक्ट्रेस का नाम जुड़ चुका है? हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Bollygrad Studioz, मैं हूं सोनिका जाल। दोस्तों, भारत का पहला सुपर हीरो krrish एक बार फिर से बड़े पर्दे पर लौटने की तैयारी में है। krrish फ्रेंचाइजी की चौथी फिल्म का इसके प्रशंसक भी बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। उन्हें krrish थ्री के रिलीज होने के बाद से ही इस खबर का इंतजार है कि इसके निर्माता कब इसके अगले भाग की घोषणा करेंगे। प्रियंका चोपड़ा और hrithik roshan की फिल्म krrish सुपरहिट फिल्मों में से एक मानी जाती है। दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आई थी। फिल्म में hrithik roshan एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा के साथ रोमांस करते नजर आए थे। दोनों की केमिस्ट्री जबरदस्त थी, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि krrish में पहले फीमेल लीड की पसंद प्रियंका नहीं थी बल्कि कोई एक्ट्रेस थी। जी हाँ दोस्तों, ये कोई और एक्ट्रेस थी, मैं हूं ना वाली अमृता राव। अमृता राव ने खुद इस बारे में खुलासा किया, लेकिन उन्होंने ये भी बताया कि उन्होंने ये फिल्म क्यों छोड़ी। दरअसल उन्होंने कहा कि ऋतिक और उनकी केमिस्ट्री खास नहीं जम रही थी। उन्होंने इसके लिए फोटोशूट तक कराया था, लेकिन अमृता ने कहा कि वो ऋतिक से काफ़ी छोटी नजर आ रही थी। और दोस्तों, उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें इस बात का कोई दुख नहीं है क्योंकि ज़िंदगी में वही मिलता है जो आपकी किस्मत में लिखा रहता है। वहीं बॉलीवुड एक्ट्रेस उर्वशी रौतेला का नाम इस फिल्म से जुड़ चुका है। वो अपनी सोशल मीडिया में काफ़ी एक्टिव रहती हैं। जी फाइव ओरिजिनल में रोम कॉम वर्जिन भानुप्रिया उनकी आने वाली है, जहां उन्होंने प्यारी शर्मीली भानुप्रिया का मुख्य भूमिका निभाई थी। वहीं उर्वशी रौतेला को लेकर एक ऐसी खबर आई है जिसे सुनकर फैंस झूम उठेंगे, क्योंकि krrish four में बहुत ही अहम भूमिका उनकी होने वाली है। इस लिस्ट में पहले कियारा का नाम भी आ रहा था, कृति का नाम भी आ रहा था, लेकिन उर्वशी ने इन सबको पीछे छोड़ दिया। साथ ही इसमें दीपिका पादुकोण भी होने वाली है। उर्वशी रौतेला को निर्माताओं द्वारा एक भाग के लिए संपर्क भी किया गया है, क्योंकि उन्हें फिल्म वर्जन भानुप्रिया और सारा जमाना हसीनों का दीवाना से बहुत पसंद किया गया है। और उर्वशी रौतेला की अपकमिंग फिल्मों की बात करें तो ब्लैक रोज और the merchant of Venice में वो नजर आ सकती हैं। बहुत खूबसूरत एक्टर, और अगर ऋतिक के अपोजिट उन्हें साइन किया जाता है, दोनों की केमिस्ट्री भी खूब जमेगी। तो दोस्तों, आपको krrish four का कितना वेट हो रहा है हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब।
आज हम एक ऐसी मूवी सीरीज के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसने इंडियन सिनेमा में सुपर हीरोज को हरी झंडी दी।
आज के टाइम में अगर आप किसी बच्चे से सवाल करोगे कि आपका फेवरेट सुपर हीरो कौन है, तो वो हॉलीवुड के famous super heroes Iron Man, Captain America, Batman और एवेंजर्स को ही जुबान पर लेकर आएंगे। मगर जब आप कहोगे कि अगर इंडिया से नाम देना है तो सबकी जुबान पे एक ही नाम आएगा और वो है krrish। तो सही समझे आप। आज हम बात करेंगे Rakesh Roshan द्वारा directed famous super hero series Krrish की, जिसमें अब तक टोटल तीन फिल्म्स बन चुकी हैं, जो कि है कोई मिल गया, krrish और krrish थ्री। जहां फिल्म कोई मिल गया में रोहित मेहरा को एक एलियन द्वारा ना जाने कितनी ही शक्तियां मिलती हैं, वहीं krrish movie में उनके बेटे कृष्णा को वरदान में वो शक्तियां प्राप्त होती हैं और वो उन्हीं शक्तियों के इस्तेमाल से सबकी भलाई करता है। तो वहीं krrish थ्री में इस मूवी के लेवल को बिल्कुल ही एक नई ऊंचाई दे दी गई है, जहां पे हमारे सुपर हीरो के खिलाफ थे एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सुपर विलन और उसमें बहुत ही ज्यादा कमाल के एक्शन सीन्स थे जो कि अब तक बॉलीवुड में नहीं देखने को मिले थे। डायरेक्टर Rakesh Roshan के दिमाग में krrish 4 का कंसेप्ट बिल्कुल तैयार है और वो इस मूवी को बनाने के लिए भी काफी एक्साइटेड हैं। और रही बात हमारे हीरो krrish की, तो हमने देखा ही है कि समय के साथ साथ krrish की शक्तियां काफी ज्यादा बढ़ती हैं। जहां krrish movie में वो ऊंची छलांग लगा सकते थे और काफी तेज रफ्तार थी उनमें, तो वहीं krrish थ्री में उनमें बेइंतहा ताकत और उड़ने की शक्तियां भी आ गई थी। तो ये देखने में काफी इंटरेस्टिंग होगा कि krrish 4 में हमारे हीरो और भी ज्यादा शक्तिशाली हो जाएगा और उसके पास कैसी शक्तियां आएंगी और कहीं ना कहीं शायद उनमें लेजर पावर भी आ सकता है, क्योंकि krrish थ्री में उन्हें सूरज की रोशनी से काफी ताकत मिली थी। अब krrish के विलन की बात करें तो सुपर हीरो मूवी का विलन भी सुपर विलन ही होगा। अब ये देखने में काफी ज्यादा मजा आएगा कि कैसे Rakesh Roshan krrish के सामने एक ऐसी ताकतवर विलन लाएंगे जो कि krrish को कड़ी टक्कर दे सके। इसके साथ अभी हमें थोड़ा इंतजार करना पड़ सकता है। तब तक के लिए आपके अकॉर्डिंग krrish के पास कौन सी न्यू पावर्स आ सकती हैं, इसके बारे में हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और इसी के साथ खत्म करते हैं ये सिलसिला कहने का कुछ अनकहा, सुनने का कुछ अनसुना। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ। और बॉलीवुड की सभी लेटेस्ट न्यूज एंड इंफॉर्मेशन सबसे पहले जानने के लिए नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ।
रोशन ने अपनी फिल्म वॉर के बाद किसी बड़ी फिल्म की announcement क्यों नहीं की है क्या krrish 4 में hrithik roshan ट्रिपल रोल निभाते हुए नजर आ सकते हैं? इन तमाम सवालों का जवाब मैं आपको दूंगी हमारे इस वीडियो में, तो लास्ट तक बने रहें हमारे साथ। हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Bollygrad Studioz में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इंडिया की सबसे पॉपुलर सुपर हीरो फ्रेंचाइज के बारे में। जी हां, आपका अंदाजा बिल्कुल सही निकला। आज हम बात करेंगे krrish फ्रेंचाइज की मूवीज के बारे में। जैसा कि हम सभी जानते हैं, आने वाले दिनों में krrish 4 पर काम जल्द ही शुरू होने वाला है, तो चलिए आज इसी पर कुछ खास चर्चा करते हैं। krrish फ्रेंचाइज एक सुपर हीरो सीरीज थी जिसके पहले पार्ट को रिलीज किया गया था दो हज़ार तीन में और इस फिल्म का नाम था कोई मिल गया। वेल दोस्तों, इस पिक्चर के स्क्रिप्ट राइटर, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर थे Rakesh Roshan और इस फिल्म में hrithik roshan और प्रीति जिंटा ने अहम किरदार निभाया था। कोई मिल गया सुपरहिट फिल्म बनी और इस पिक्चर ने बॉक्स ऑफिस पर भी धाकड़ कमाई की थी। दोस्तों, फिल्म के डायरेक्टर Rakesh Roshan का ये मानना है कि krrish 4 उससे भी बड़ी हिट मूवी साबित होने वाली है। इसी वजह से krrish 4 के बजट को दुगुना कर दिया गया है। krrish फ्रेंचाइज की चौथी फिल्म में हमें कुछ पुराने और कुछ नए किरदार नजर आ सकते हैं। साथ ही फिल्म के स्क्रिप्ट राइटर रॉबिन भट्ट ने कहा कि इस पिक्चर में hrithik roshan ट्रिपल रोल निभाते हुए दिखेंगे। साथ ही फिल्म में रोहित और जादू की एक बार फिर से वापसी होने वाली है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, krrish 3 में रोहित की मौत हो गई थी, लेकिन krrish 4 में एक बार फिर से उनकी वापसी को दिखाया जाएगा और इस बार रोहित का कैरेक्टर पहले के कंपैरिजन में काफी डिफरेंट होने वाला है। हालांकि अभी हमें इतना नहीं पता है कि रोहित की वापसी आखिर होगी कैसे। क्या hrithik roshan स्पेस तक जाएंगे अपने पिता को वापस लाने के लिए? वेल दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, अगर रोहित की वापसी धरती पर होती है तो उनके साथ जादू की भी वापसी होगी। कैसी होगी फिल्म की ओवरऑल स्टोरी लाइन, ये तो हमें आने वाले दिनों में ही पता चलेगा। krrish 4 हाई ग्राफिक्स के साथ रिलीज किया जाएगा, जिसकी जिम्मेदारी दी गई है शाहरुख खान के production house Red Chillies Entertainment को। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इस पिक्चर में सुपर हीरो के साथ सुपर हीरोइन भी नजर आ सकती है। एक तरफ जहां मेल लीड का किरदार निभा रहे हैं hrithik roshan, तो वहीं फीमेल लीड में आपको कियारा आडवाणी इस पिक्चर में दिख सकती हैं। जो लोग भी प्रियंका चोपड़ा के फैन हैं उन्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस फिल्म में प्रियंका चोपड़ा भी आपको एक अहम किरदार निभाते हुए नजर आएंगी। दूसरी तरफ hrithik roshan की बात करें तो krrish 4 में hrithik roshan तीन किरदार निभा सकते हैं। जी हाँ, सुपर हीरो और सुपर विलन के तौर पर hrithik roshan नजर आएंगे।
ये मुकाबला काफी दिलचस्प होने वाला है क्योंकि अपनी ही फिल्म में एक तरफ hrithik roshan सुपर विलेन और सुपर हीरो के तौर पर नजर आएंगे। दोस्तों, इसी के साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इस पिक्चर में सुपर विलेन का किरदार जो होने वाला है वो काफी स्ट्रॉन्ग होगा और इसीलिए Rakesh Roshan ने यू एस से कुछ मेकअप आर्टिस्ट को हायर किया है। krrish four यूं तो दो हज़ार इक्कीस में ही रिलीज होने वाली थी क्योंकि इसकी स्क्रिप्ट राइटिंग ऑलरेडी बहुत पहले खत्म की जा चुकी थी, लेकिन कोविड नाइनटीन के चलते ऐसा नहीं हो पाया। जी हां दोस्तों, अब मैं आपको बता दूं आने वाले दिनों में जल्द ही krrish four की शूटिंग शुरू हो सकती है और इस फिल्म को दो हज़ार बाईस में रिलीज करने की तैयारी है। शुरुआत के दिनों में ये र्यूमर्स भी काफी चल रहा था कि krrish four का डायरेक्शन Rakesh Roshan नहीं बल्कि संजय गुप्ता करने वाले हैं। वैसे Rakesh Roshan ने इन तमाम खबरों को बेबुनियाद बताया है। उन्होंने कहा कि krrish four की स्क्रिप्ट राइटिंग उन दोनों ने मिलकर की है, लेकिन इस फिल्म का डायरेक्शन वो अकेले करने वाले हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि krrish four में हमें कुछ जबरदस्त एक्शन सीन्स और थ्रिल्स देखने को मिल सकते हैं जो अभी तक बॉलीवुड की किसी फिल्म में हमें देखने को नहीं मिला है। दोस्तों, आप krrish four के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। फिलहाल इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। मुझे यानी अपर्णा वत्स को दीजिए इजाजत। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल Bollygrad Studioz को भी सब्सक्राइब करें ताकि बॉलीवुड की दुनिया से जुड़ी तमाम अपडेट आप तक।
काइनेटिक्स के अलावा बाकी की पावर्स काल को कैसे मिली? आखिर क्यों krrish ने म्यूटेंट्स को आसानी से हराया लेकिन वो काल से हार गए? इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। स्वागत है आपका इस वीडियो में, जहां आज हम बात करेंगे बॉलीवुड के ऑफिशियल सुपर हीरो krrish के बारे में। डायरेक्टर Rakesh Roshan ने सिंगल हैंडेडली अपनी यूनिट के साथ मिलकर इंडिया की सबसे पहली और सबसे शानदार सुपर हीरो फ्रेंचाइजी krrish तैयार की। Rakesh Roshan की काफी ज्यादा तारीफ करनी चाहिए इस प्रोजेक्ट के लिए, क्योंकि बिल्कुल हॉलीवुड फ्रेंचाइजी की तरह राकेश ने krrish फ्रेंचाइजी में भी बहुत ही शानदार डिटेलिंग की है। मूवी का एक बहुत ही बड़ा ग्लिच कही जाने वाली थ्योरी जिस पे फैंस ने काफी सवाल उठाए थे, जो कि ये थी कि काल को अपनी टेलीकाइनेटिक्स की पावर रोहित मेहरा से ही मिली है और वहीं krrish को भी अपनी सभी शक्तियां रोहित मेहरा से ही मिली हैं और इसके बावजूद भी krrish के पास काल जैसी टेलीकाइनेटिक्स पावर्स नहीं है। कोई मिल गया मूवी में डायरेक्टर Rakesh Roshan ने बखूबी दिखाया है कि जादू के पास टेलीकाइनेटिक्स पावर भी थी और उसने अपनी सभी शक्तियों के साथ वो शक्ति भी रोहित मेहरा को ट्रांसफर की थी, तो वही रोहित से ये शक्ति पास ऑन हुई krrish और काल के पास। लेकिन टेलीकाइनेटिक सिर्फ काल यूज कर सकता था और जब काल रोहित की बोन मैरो से वो ठीक हुआ उसके बाद तो वो काल के पास और भी ज्यादा पावर्स आ गई, इवन कि वो उड़ भी सकता था। वहीं दूसरी तरफ krrish के पास सिर्फ स्ट्रेंथ, एजिलिटी और स्पीड थी, जिनसे वो काल से टक्कर बिल्कुल भी नहीं ले पाया था। एक हेड ऑन बैटल में जब krrish और काल पहली बार एक दूसरे से लड़े थे तब काल ने krrish को बहुत ही आसानी से ओवरशैडो कर दिया था और krrish काफी आसानी से काल से हार गए थे। वहीं अगर काल की म्यूटेंट्स की बात करें तो उन लोगों को krrish ने काफी आसानी से हरा दिया था। यहाँ तक कि जब सबसे पहली बार krrish ने उनका सामना हुआ था तब krrish ने तीन तीन म्यूटेंट्स को एक साथ ही हरा दिया था, लेकिन काल को नहीं हरा पाया क्योंकि वो सभी म्यूटेंट्स काल के डी एन ए के साथ मिलकर तैयार किए गए थे और उनमें काल की शक्ति का लगभग वन फिफ्थ हिस्सा ही था। लेकिन पूरे काल को भी मोर पावरफुल से लड़ने में krrish को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। आपके इस मूवी के बारे में और मूवी के कंसेप्ट के बारे में क्या विचार हैं, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और बॉलीवुड की सभी लेटेस्ट न्यूज एंड इंफॉर्मेशन सबसे पहले जानने के लिए नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और जुड़ जाएं हमारे चैनल Bollygrad Studioz के साथ। आज के राइटर हैं अभिषेक मिकी।
के थ्रू कैसे देने वाले हैं लेजेंडरी सत्यजीत राय को Rakesh Roshan श्रद्धांजलि, और ये फैसला एक फायदे का फैसला होने वाला है या फिर इसकी वजह से पड़ सकते हैं फिल्म के मेकर्स काफी उलझन में। तो दोस्तों ये बात अनडाउटेडली krrish four India की फिलहाल most awaited super hero movie होने वाली है, और ऐसा इसलिए क्योंकि अगर कोई भी सुपर हीरो मूवी और आती है तो दोस्तों उसका कैरेक्टर हम लोगों के लिए नया होगा, लेकिन krrish को हम पिछले तीन बार मूवीज में देख चुके हैं और हर बार हम लोगों को उसका कैरेक्टर बहुत पसंद आया है। अब अगर बात करें krrish के बारे में तो इस मूवी में एक बार फिर से krrish आ चुके हैं एक नए मिशन को लेकर, और साथ ही साथ में खतरा इस बार इस बात का है कि इस बार मिशन में साथ देने के लिए उनके साइंटिस्ट पापा रोहित अवेलेबल नहीं है। तो दोस्तों बात दरअसल ये है कि krrish हर बार की तरह एक बहुत ही बड़ा मिशन लेके आ गए हैं। इस बार मेकर्स ने krrish को सिर्फ समुंदर पार करने के लिए नहीं बल्कि गैलेक्सी और टाइम पार करने की पावर्स के साथ बनाया हुआ है। लेकिन खतरा यहाँ है कि krrish के पास उन पावर्स को यूज करने के लिए एक प्रॉपर टेक्नोलॉजी नहीं है, और जब वो उस टेक्नोलॉजी की तलाश में निकलते हैं ताकि वो अपना मिशन पूरा कर पाए तो उन्हें पता चलता है कि अमेरिका के पास ये टेक्नोलॉजी अवेलेबल है। तो krrish पहुंच जाते हैं समुंदरों को पार करते हुए अमेरिका। और अमेरिका में जाके अपने पापा के कनेक्शन से बात करते हैं इस टेक्नोलॉजी के बारे में। वहां जाकर जब krrish मामले की सीरियसनेस को समझ रहे होते हैं तो उसी दौरान उनको वहां से बेइज्जत करके निकाल दिया जाता है। के बाद क्या था, krrish ठान लेते हैं कि अपने ऊपर काम करना वो खुद शुरू कर देंगे। तो फिर क्या, krrish पहुंच जाते हैं उस टेक्नोलॉजी की रिसर्च के ऊपर। अब जब वो उसकी रिसर्च करते होते हैं तो उसी दौरान उनको पता चलता है कि ये टेक्नोलॉजी असल में अमेरिका की है ही नहीं, बल्कि ये टेक्नोलॉजी इंडिया के ही एक महान साइंटिस्ट की है, जिनके पास पैसों की कमी होने के कारण उन्हें अमेरिका के आगे फंडिंग के लिए हाथ फैलाना पड़ा था। और फिर क्या, अमेरिका ने उनका आइडिया इनिशियली ठुकरा दिया, लेकिन बाद में उन्हीं के आइडिया पे वर्क करके मशीनरी तैयार करने लगे। लेकिन चोरी चोरी होती है और रियलिटी रियलिटी, और इसीलिए वो मशीनरी बनने के बाद भी उसकी एक भी टेस्टिंग पास नहीं हो पाती। जी हाँ दोस्तों, तो फिर क्या था, krrish पहुंच जाते हैं खुद उस महान साइंटिस्ट के पास और उससे बात करते हैं इस मशीनरी के बारे में। अब चूंकि इसके बारे में बात करते टाइम उनको पैसों की जरूरत होती है तो krrish एक फंडरेजर स्टार्ट करते हैं और देश और दुनिया भर से लोग क्योंकि उनको जानते हैं तो इसलिए वो उनकी पैसे जोड़ने में मदद करते हैं और उसकी वजह से यह मिशन सक्सेसफुल हो जाता है और टेक्नोलॉजी क्रिएट हो जाती है और गुमनाम टैलेंटेड साइंटिस्ट को उसका क्रेडिट मिल जाता है। अब अगर वहीं बात करें फिल्म के बारे में तो दोस्तों सत्यजीत राय लेजेंडरी को एक बहुत ही खूबसूरत तरीके से श्रद्धांजलि देने का ठान लिया है Rakesh Roshan ने। पहले तो उनकी हंड्रेड एनिवर्सरी के अवसर पर ही वह मूवी रिलीज करने वाले हैं और उसके बाद खास बात यह होने वाली है कि फिल्म में काम कर रहे साइंटिस्ट का लुक सत्यजीत राय से मेल खाता होगा। साथ ही साथ में इतना ही नहीं, जो फिल्म में एलियंस दिखने वाले हैं शायद उनका लुक्स भी सत्यजीत राय की एलियंस से ही इंस्पायर्ड होके बनाया जाएगा। हम सब जानते हैं कि सत्यजीत राय ने हिंदी सिनेमा को कितना कुछ दिया है और उन्होंने भारत में कितना बड़ा रेवोल्यूशन लाया है और इसीलिए Rakesh Roshan उनको देने वाले हैं श्रद्धांजलि, जिसकी वजह से सत्यजीत राय के फैन काफी खुश नजर आ रहे हैं और हो सकता है कि ये चीज काफी बढ़िया तरीके से मार्केटिंग और प्रमोशन में यूज की जा सके। तो दोस्तों आपका इसके बारे में क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक।
सुपर हीरो की कॉस्ट्यूम सुपरहिट मूवी के लिए क्या बदलाव करेंगे Rakesh Roshan? क्या इस बार ट्रिपल रोल में नजर आएंगे hrithik roshan? आज हम एक ऐसी मूवी की बात करेंगे जिसकी फ्रेंचाइजी ने एक के बाद एक blockbuster super duper hit sequences दिए हैं। ये पहली बार ऐसी किसी मूवी में हुआ होगा जिसमें किसी एक्टर की नहीं बल्कि एक दूसरे ग्रह से आए एलियन की वजह से मूवी ने चारों तरफ तहलका मचा के रख दिया। आप समझ ही गए होंगे। जी हाँ, बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप। हम बात कर रहे हैं Indian super hero film Krrish franchise के बारे में। krrish फ्रेंचाइजी का फर्स्ट सीक्वल कोई मिल गया था, जिसमें दूसरे ग्रह से आया एलियन जिसका नाम जादू रखा गया था, उसे दर्शकों और खास तौर से बच्चों का खूब प्यार मिला।
इस मूवी के हिट होने की एक वजह ये भी थी कि इससे पहले बॉलीवुड में ऐसा कॉन्सेप्ट कभी भी नहीं लाया गया था। और अगर बात करें हॉलीवुड की तो वहाँ पे ऐसी एलियन कॉन्सेप्ट की साइंस फिक्शन मूवीज तो बनती ही रहती हैं, मगर राकेश रोशन ने अपनी बॉलीवुड फिल्म में एलियन को ह्यूमन इमोशंस के साथ कनेक्ट करके दिखाया और दर्शकों का दिल जीत लिया। ये एक काफी बड़ा एक्सपेरिमेंट था जो कि बहुत सक्सेसफुल भी रहा। जादू अपने घर जाने से पहले अपनी शक्तियों को रोहित मेहरा में ट्रांसफर कर देता है, जिसके बाद ये सुपर पावर्स उसके बेटे कृष्णा में भी आ जाती हैं और फिर कृष्णा से उसके बेटे में। अभी तक इन मूवीज में krrish का डबल रोल रहा है। पहली बार इंडियन सुपर हीरो की कोई कहानी बॉलीवुड में लाई गई थी। मूवी के सभी सीक्वल काफी हिट रहे हैं, मगर बावजूद इसके इस मूवी में krrish के कॉस्ट्यूम को लेकर हमेशा से ही मजाक बनाया जाता है। हर बार क्रिटिक्स का कहना है कि एवेंजर्स के सुपर हीरो जैसे कोई इनोवेटिव कॉस्ट्यूम डिजाइन कर लो। फिलहाल krrish 4 में भी ऋतिक के कॉस्ट्यूम को लेकर कोई डिस्कशन अभी तक तो नहीं चल रहा। krrish के सभी सीक्वल्स में V F X, cinematography, entertainment value, visual effects को काफी ज्यादा अप्रिसिएशन मिला है, मगर बावजूद इसके अगर आप ध्यान दें मूवी के तीनों सीक्वल पर तो आप एक बात नोटिस करेंगे कि krrish movie शुरू हुई थी कोई मिल गया कहानी से, जिसका मोटिव और मेन प्लॉट एलियंस के आसपास था। krrish टू और krrish थ्री में कहीं ना कहीं देखा गया कि मूवी की स्टोरी ओरिजिनल प्लॉट से भटक गई। ऑडियंस और krrish फैंस फिल्म के हर सीक्वल में जादू को बहुत ज्यादा मिस कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि krrish फ्रेंचाइजी में जादू वापस आ जाए और ये फ्रेंचाइजी अपने ओरिजिनल प्लॉट पर आ जाए। मगर अब मेन बात यह है कि जादू आएगा कैसे? जादू को सिर्फ रोहित मेहरा ही वापस बुला सकते थे। रोहित के पिता ने वो कंप्यूटर डिजाइन किया था जिससे उनका एलियन से कनेक्शन हुआ करता था और उनके कंप्यूटर को सिर्फ और सिर्फ रोहित मेहरा चला सकते थे। सूत्रों के मुताबिक krrish 4 में टाइम ट्रेवल की स्टोरी दिखाई जाएगी। कृष्णा समय में वापस पीछे जाकर अपने पापा रोहित मेहरा को वापस लाएगा और उनके जरिए जादू को भी वापस बुलाएगा। अब सवाल ये उठता है कि समय में वापस पीछे जाकर जादू को बुलाने की आखिर जरूरत क्या पड़ेगी? चाहते तो सब हैं कि जादू वापस आ जाए, मगर अचानक से जादू को फिल्म में देखना थोड़ा अटपटा तो हो ही सकता है। तो आखिर क्यों और कौन सी सिचुएशन से जादू की एंट्री होगी? और हम फिल्म मेकर से यही उम्मीद करते हैं कि इस बार कोई नया म्यूटेंट ना लेकर आए कहानी में और कहानी के ओरिजिनल प्लॉट पर टिक जाएं। राकेश रोशन ने इंटरव्यू में बताया था कि फिल्म की स्क्रिप्ट अभी तक फाइनल नहीं हुई है, मगर जहां तक स्टोरी हमने देखी है, देखा गया है कि hrithik roshan ने बाप और बेटे दोनों का रोल खुद ही निभाया है। और अब krrish थ्री में हमने देखा था कि उनके बेटे का जन्म हुआ जिसमें वही सुपर पावर्स हैं, तो क्या अब अपने बेटे के रोल को भी वही निभाएंगे और krrish 4 में ट्रिपल रोल में नजर आएंगे, या फिर उनके बेटे के रोल के लिए किसी और एक्टर को हायर किया जाएगा? एक्टर को हायर करने का मतलब है कि फिल्म में टाइम लैप्स दिखाया जाएगा जहां बेटा उन्हीं शक्तियों के साथ बड़ा होता है। तो क्या ये भी krrish जूनियर बनकर दुनिया की रक्षा करेगा, या फिर जैसे रोहित की दादी ने उससे उसकी शक्तियां छुपाई थी वैसे इससे भी इसकी शक्तियां छुपाई जाएंगी और फिर इसे एकदम से सब कुछ सच पता चलेगा? खबरों की माने तो इस बार krrish 4 के लिए कियारा आडवाणी को साइन करने की बात चल रही है। तो क्या हम ये मान ले कि अब krrish फ्रेंचाइजी से प्रिया मेहरा बाहर हो चुकी हैं और कियारा आडवाणी किस रोल में नजर आएंगी, पॉजिटिव या नेगेटिव? पॉजिटिव अगर हुई तो कहानी में जूनियर सुपर हीरो की प्रेमिका बनकर नजर आएंगी, या फिर फिल्म के प्लॉट से आ रही खबरों की माने तो ये krrish को टाइम ट्रैवल करने में मदद करने वाली है। एक बात तो साफ है कि जिस तरह से अभी तक krrish फ्रेंचाइजी फर्स्ट मूवी के प्लॉट से आगे की कहानी कंटिन्यू कर रही है, इस बार भी krrish के बेबी बॉय का होना इस मूवी में कंफर्म है। देखना दिलचस्प होगा कि आखिर कितने रोल में hrithik roshan नजर आएंगे। आपके हिसाब से इस बार कहानी में क्या क्या बदलाव लाने चाहिए और क्या रहेगी जूनियर krrish की परफॉर्मेंस, हमें अपने व्यूज जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, साथ ही Bollygrad Studioz को भी।
क्यों सत्यजीत रे की इस नेवर फिनिश्ड फिल्म को Rakesh Roshan ने पाया उन्हें ट्रिब्यूट देने के लिए परफेक्ट। मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ Bollygrad Studioz में। krrish सीरीज को हम बॉलीवुड की उस आउटसाइडर की तरह देख सकते हैं जिसने धीरे धीरे स्टडी कदमों के साथ ऑडियंस के दिलों पर अपना राज जमा लिया है। कोई मिल गया से शुरुआत हुई, जिसे बच्चों की मूवी और उस समय बॉलीवुड की साइंस फिक्शन फिल्म की कैटेगरी में डालकर अलग कर दिया गया। भले ही फिल्म हिट रही, लेकिन हर बॉलीवुड साइंस फिक्शन क्रिटिसिज्म या जोक में फिल्म का नाम आने लगा। अब प्यारे एलियन से सब पर अपना जादू चलाकर उनको दिलों के दरवाजे खोलने के बाद बारी थी सुपर हीरो वर्ल्ड को एक्सप्लोर करने की, जिसमें दस्तक दी थी ब्लैक कैप वाले हीरो ने, जिसका नाम था krrish. फिर क्या था, krrish ने अपनी वो जगह बना ली जिस पर उसकी नजर थी और जिस फिल्म के सीक्वल्स के announcement सुनकर लोगों को खास फर्क भी नहीं पड़ता था और सिर्फ फ्री टाइम होने पर ही लोग जिसे थिएटर्स में देखने जाते थे, अब उसके सीक्वल की लोग राह देखने लगे। तो अपनी प्लानिंग में इतने सक्सेसफुल होने के बाद अब Rakesh Roshan का अगला कदम क्या होगा, अब वो ऑडियंस पर किस तरह अपना जादू चलाएंगे, आइए जानते हैं। सबसे इंटरेस्टिंग बात तो इस फिल्म के रिजेक्शन पीरियड के बाद की है। दरअसल रे की इस फिल्म को फाइनेंस करने के लिए कोलंबिया पिक्चर्स ने हामी भरी थी, लेकिन बाद में ये फिल्म कैंसिल हो गई। इसके करीबन चौदह साल बाद स्टीवन की क्लासिक मूवी ई टी रिलीज हुई, जिसकी कहानी यहाँ तक कि एलियन का अपीयरेंस और स्क्रीन प्ले भी सत्यजीत रे से काफी मिलता जुलता था। एक रिपोर्टर जिन्होंने रे से इस बारे में बात की थी, उन्होंने भी कहा था कि मैं रे की the alien की स्क्रीन प्ले से हैरान रह गया, क्योंकि वाकई दोनों कहानियों में इवन लुक्स में कुछ ज्यादा ही सिमिलर है। हालांकि स्टीवन ने इन खबरों को पूरी तरह से ये कहकर नकार दिया कि जब the alien की बातें चल रही थी तब वो हाई स्कूल में थे। लोगों ने रे से इस मैटर को आगे बढ़ाने की बात कही थी, लेकिन रे ने मना कर दिया क्योंकि उन्हें स्टीवन एज अ डायरेक्टर पसंद थे। आप जरूर सोच रहे होंगे कि एक ऐसी फिल्म जो पूरी बनी भी नहीं और जो कंट्रोवर्सी से घिरी हुई है, उससे राकेश रे को ट्रिब्यूट कैसे दे पाएंगे। वैसे इसका जवाब है हमारे पास, लेकिन इसे जानने के लिए आप
कैसे इंडिया के बिगेस्ट एवर डायरेक्टर को अपनी फिल्म से ट्रिब्यूट देने के प्लान में है Rakesh Roshan? क्या है हॉलीवुड की इस कल्ट फिल्म की इंडियन सिनेमा से आइडिया चुराने की कहानी?
तो हाय गाइस, मैं हूं श्रिया अरोरा, आपकी आज की होस्ट। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Bollygrad Studioz में, जहां हम आज बात करेंगे Krrish 4 फिल्म से रिलेटेड काफी दिलचस्प बातों के बारे में। तो चलिए बिना ज्यादा वक्त लगाए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। Krrish 4 Rakesh Roshan द्वारा डायरेक्टेड hrithik roshan स्टारर एक अपकमिंग फिल्म है, जिसके लिए लोगों की एक्साइटमेंट थमने का नाम ही नहीं ले रही। और कभी फिल्म में चार ऋतिक, तो कभी जादू की वापसी, तो कभी नवाजुद्दीन सिद्दीकी की एंट्री, तो कभी टाइम ट्रैवल की खबरें इस एक्साइटमेंट को सातवें आसमान का सफर कराती ही रहती हैं। लेकिन अब तो ऐसी खबर सामने आ रही है जिससे शायद सभी सिनेमा के फैंस के चेहरों पर एक खुशी की लहर दौड़ जाने वाली है। एक्साइटेड टू नो? तो उसके लिए हमारी इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज के समय में सक्सेसफुल वही जो अपडेटेड है, वो डेज और सिचुएशंस के अकॉर्डिंग अपने प्लान्स में बदलाव लाता है। और इस बेसिक सी बात से हमारे डायरेक्टर साहब राकेश रोशन कैसे अनजान हो सकते हैं। तो उन्होंने सक्सेस के इसी मंत्रा को अपनी अपकमिंग फिल्म Krrish 4 में आजमाने का फैसला किया है। अब आपको तो पता ही है कि इस साल हम इंडिया के one of the biggest and most celebrated film maker, जिनके चर्चे पूरे वर्ल्ड में हैं, यानी कि our very own Satyajit Ray की हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी मना रहे हैं। ऐसे में राकेश रोशन ने फैसला किया है कि वो अपनी Krrish 4 से इस कभी ना भुलाए जाने वाली शख्सियत को ट्रिब्यूट देंगे। और ये फैसला इतना अहम इसलिए भी है क्योंकि Krrish 4 से बेहतर फिल्म इस काम के लिए और कोई हो ही नहीं सकती। अब आप पूछेंगे कि ऐसा क्यों है, तो क्योंकि इस फिल्म से जादू की वापसी की खबरें आ रही हैं, जो कि एक एलियन है। आपको बता दें कि सत्यजीत रॉय भी the alien नाम की एक फिल्म पर काम करना चाहते थे, लेकिन ये फिल्म कभी बन ही ना पाई। इसकी स्क्रिप्ट इतनी तगड़ी थी कि कोलंबिया पिक्चर्स ने इसे बनाने के लिए हामी भरी थी। एक्टर्स भी फाइनलाइज हो गए थे, लेकिन फिर कुछ कोऑर्डिनेशन और रोल इश्यूज के कारण धीरे धीरे कंफर्म्ड कास्ट ने अपना नाम वापस लेना शुरू किया और इस तरह ये फिल्म बन ही ना पाई। लेकिन आपको ये जानकर हैरानी जरूर होगी कि पंद्रह साल बाद बनी स्टीवन स्पिलबर्ग की क्लासिक ई टी फिल्म पर सत्यजीत रॉय ने उनकी स्टोरी प्लेजराइज करने के इल्जाम लगाए थे। अब ये इल्जाम सही थे या गलत जानना चाहते हो तो हमारी अगली वीडियो को जरूर देखिएगा, जिसमें हम इसकी पूरी कहानी आपको बताएंगे। तो चलिए आज के लिए तो बस इतना ही। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरों को जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Bollygrad Studioz को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज की स्क्रिप्ट राइटर हैं उपासना पांडे। बहुत बहुत
उसके डैड और उसके ग्रैंडफादर से भी ज्यादा बना देगी ताकतवर। और क्या सच में Krrish का बेटा होने वाला है अपने पापा और अपने दादाजी से भी ज्यादा पावरफुल?
आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखना ना भूलें। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Bollygrad Studioz में। मैं हूं आपकी दोस्त मीनाक्षी और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राकेश रोशन द्वारा गिफ्टेड इंडिया को सबसे बेहतरीन सुपर हीरो जॉनरा की मूवी की फ्रेंचाइज krrish के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। अब अगर आज के समय में आप किसी भी बच्चे से उसका फेवरेट सुपर हीरो जानने की कोशिश करेंगे तो वो मार्वल, डी सी या फिर एवेंजर्स के किसी कैरेक्टर का ही नाम लेंगे। लेकिन अगर आप उनको बताएंगे कि हम इंडियन कैटेगरी की बात कर रहे हैं तो सबकी जुबान पर बस एक नाम होगा और वो होगा krrish का। krrish ने सक्सेसफुली अपनी तीन मूवीज बना चुकी हैं और तीनों की तीन मूवी काफी ब्लॉकबस्टर रही। और साथ ही साथ में krrish के मिशन, krrish की कहानी और साथ ही साथ में मूवी में दिए गए प्लॉट एंड ट्विस्ट हर बार परफेक्शन का नाम दिखाते हैं। लेकिन इस बार एक और चीज स्पाइस अप करने वाली है krrish की फ्रेंचाइज को। जल्दी राकेश रोशन krrish 4 की मूवी लेके हम लोगों के सामने आने वाले हैं और इस बार फिल्म में सिर्फ हाई स्पीडी, हाई जंप के अलावा एक और सुपर पावर दिखने वाली है krrish के पास, जो कि होने वाली है टाइम और गैलेक्सी को पार करने की। वहीं krrish के बेटे के पास भी एक काफी खास पावर होने वाली है। तो आइए जानते हैं ऐसा कैसे। तो दोस्तों, जैसा हमने देखा था कि krrish थ्री की एंडिंग के दौरान krrish की वाइफ यानी कि प्रिया को एक बेबी होता है और उसके पास होती है बाय बर्थ ही उड़ने की शक्ति, जो कि उसके डैड या उसके दादाजी में से किसी के पास भी नहीं होती। अगर इसके बारे में मैं आपको रिवाइंड कराऊं तो हम देख सकते हैं कि कैसे कोई मिल गया में बास्केटबॉल मैच के दौरान रोहित ने सेमी फ्लाइंग की थी, लेकिन वो इसलिए क्योंकि जादू ने अपनी काइनेटिक एनर्जी का यूज करके वो पावर क्रिएट की थी और उसको सेमी फ्लाइंग करवाई थी। खुद से यह पावर रोहित के पास नहीं होती। वहीं अगली मूवी में हमने krrish को हाई जंप करते, हाई स्पीडी रहते और हाई एबिलिटी वाली पावर्स के साथ देखा, लेकिन फ्लाइंग पावर्स स्टिल मिसिंग। लेकिन अगर बात करें krrish थ्री के बारे में तो जब रोहित krrish को दोबारा से जिंदा करते हैं तो वह अपनी पावर्स एक ब्रेन ट्रांसमीटर के थ्रू krrish को दे देते हैं, जिसकी वजह से krrish के पास और भी ज़्यादा पावर्स आ जाती हैं और वो पावर्स उतनी होती है जितने की ज़रूरत पड़े। और इसी की वजह से कैरेक्टर जुड़ जाता है krrish के बेटे के अंदर भी, और इसीलिए krrish के बेटे को मिल जाती हैं फ्लाइंग पावर्स, वो भी बाय बर्थ। तो अब इसकी वजह से क्या तड़के लगने वाले हैं इस मूवी में और इस फ्रेंचाइज में अब क्या ट्विस्ट लगेगा इस बात की वजह से, ये बात तो देखने लायक होगी। साथ ही साथ में ये सुपर पावर्स बना देती है krrish के बेटे को अपने डैड और अपने दादा दोनों से पावरफुल। तो दोस्तों, आपका इस फ्रेंचाइज के बारे में क्या कहना है और इस नई सुपर पावर को लेकर आप कितना एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और करें वीडियो को लाइक और शेयर और करें Bollygrad Studioz के चैनल को सब्सक्राइब ताकि आप जुड़े रहें हिंदी सिनेमा।
क्या कीर्ति सेनॉन हुई krrish 4 से बाहर? आपको इतना जरूर श्योरिटी के साथ बता सकती हूँ कि इस फिल्म में एक बार फिर से हमें बाप बेटे की जोड़ी देखने को मिलेगी।
बस प्यार के दो मीठे बोल झिलमिलाएंगे तो हंस दिल की।
जी हाँ, रोहित के किरदार की वापसी होने वाली है krrish four में। तो एक बार फिर से आप तैयार हो जाइए बाप बेटे के मिलन के लिए।
पहले से इंतजार करती थी और किस तरह Krrish three movie Krrish movie से कनेक्टेड थी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Bollygrad Studioz में और आज हम बात करेंगे इंडिया के सबसे चहीते और सबसे पावरफुल सुपर हीरो Krrish के बारे में। आज के टाइम में अगर आप किसी बच्चे से सवाल करोगे कि आपका फेवरेट सुपर हीरो कौन है, तो वो हॉलीवुड के famous heroes Iron Man, Captain America, Batman और अवेंजर्स को ही जुबान पर लेकर आएगा। लेकिन जब आप कहोगे कि अगर इंडिया से नाम देना है तो सबकी जुबान पे एक ही नाम आता है और वो है Krrish का। तो सही समझा आपने। आज हम फिर से बात करेंगे राकेश रोशन द्वारा directed famous super hero series Krrish की, जिसमें अब तक टोटल तीन फिल्में बन चुकी हैं, जो कि हैं कोई मिल गया, Krrish और Krrish three. Krrish three movie का बेसिक कॉन्सेप्ट था एक न्यू विलन काल, जिसने अपने डी एन ए की मदद से एक नई महामारी को ईजाद किया, जिसे वो अलग अलग कंट्रीज में फैला देता है और उनकी कंपनी के पास उस बीमारी का एंटीडोट तैयार रहता था, जिससे वो काल के ब्लड सैंपल से तैयार करते थे। और जब बीमारी से कंट्री की कंडीशंस एक्सट्रीम हो जाती है, तब काल की कंपनी एंटीडोट्स को काफी हाई प्रॉफिट्स पे बेचती है। क्योंकि एक न्यू बीमारी के एंटीडोट बनाना में डॉक्टर्स को काफी प्रॉब्लम हो रही थी, जिसमें उन्हें काफी समय भी लग सकता था। तो वहीं काल की कंपनी के पास बीमारी को बनाने और हटाने दोनों का ही तरीका पहले से मौजूद था। तो जब ये बीमारी इंडिया में फैलनी शुरू की गई तो साइंटिस्ट टीम मौजूद थे रोहित मेहरा, जो कि इस वायरस के एंटीडोट बनाने में जुट चुके थे। और तभी रोहित मेहरा ने ये चीज नोटिस की थी कि ये वायरस के सैंपल्स रोहित के डी एन ए से काफी सिमिलर थे। रोहित ने ये बात कृष्णा को भी बताई और ये भी बताया कि रोहित और Krrish पे इसका असर नहीं हो रहा और ना ही प्रिया पे, क्योंकि उसके पेट में Krrish का बेटा था, यानी कि उनके ब्लड से इस बीमारी का एंटीडोट बन सकता था, जैसा कि रोहित ने किया भी। और सिमिलर सैंपल्स होने की असली वजह थी डॉक्टर आर्यन द्वारा किए गए कुछ टेस्ट की वजह से काल का बनना। ये एक बहुत ही शानदार मास्टर स्ट्रोक सीन था राकेश रोशन द्वारा, जो कि Krrish movie को Krrish थ्री से कनेक्ट करता था, क्योंकि काल को रोहित के डी एन ए से ही तैयार किया गया था, जिस वजह से काल के पास टेलीकाइनेटिक्स पावर थी। तो आपके Krrish के बारे में और डायरेक्टर राकेश के मूवी कनेक्शंस के बारे में क्या विचार है, हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। इसी के साथ खत्म करते हैं आज का ये वीडियो।
इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। स्वागत है आपका इस वीडियो में, जहां आज हम बात करेंगे hrithik roshan की होम प्रोडक्शन में तैयार की गई मूवी फ्रेंचाइजी Krrish की, जिसमें वो खुद सुपर हीरो Krrish के रोल को प्ले करते हैं।
Krrish फ्रेंचाइजी के अंडर अब तक कुल मूवीज तैयार की गई है कोई मिल गया, krrish और krrish थ्री। तीनों ही मूवीज अपने ईयर की ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हुई थी और डायरेक्टर रोशन अब पूरी तरह तैयार है इस मूवी फ्रेंचाइजी को आगे बढ़ाने के लिए krrish 4 के जरिए। एक सुपर हीरो मूवी होने के साथ साथ krrish थ्री में काफी ज्यादा कलरफुल सॉन्ग्स थे और मूवी के डांस भी बहुत शानदार थे, जहां दो सौ तीस डांसर्स का भी यूज किया गया था। krrish को दो मूवीज में देखा गया, krrish और krrish थ्री में। और krrish सुपर हीरो बच्चों में बहुत ज्यादा फेमस है और सभी बच्चों को krrish काफी ज्यादा पसंद है। krrish के मास्क के सभी दीवाने हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि krrish के मास्क को वैक्स से तैयार किया जाता है? जी हाँ, वही वैक्स जिससे कैंडल तैयार होता है, उसी वैक्स से ही krrish का मास्क तैयार किया जाता है। और ये बात तो ऑब्वियस है कि वो मास्क पिघल भी सकता है और इसी वजह से मूवी मेकर्स ने krrish के तीनों मूवीज में पूरे छह सौ मास्क का इस्तेमाल किया है शूटिंग के दौरान। मूवी के सीन्स की शूटिंग से दो घंटे पहले से ही कंगना रनौत को अपनी ड्रेसिंग शुरू करनी पड़ती थी। यहाँ तक कि कंगना को चार किलो वेट लॉस भी करना पड़ा था ताकि वो काया के कॉस्ट्यूम में पूरी तरह फिट हो सके। और शूटिंग से पहले कंगना को हर दिन दो घंटे का समय लगता था काया की कॉस्ट्यूम में परफेक्टली फिट होने के लिए। बिल्कुल इसी तरह ऋतिक को रोहित मेहरा की सीन शूट करने से पहले भी काफी देर लगती थी तैयार होने में, क्योंकि रोहित का कैरेक्टर एक ओल्ड पर्सन का किरदार है, जिस वजह से ओल्ड दिखने के लिए अब्रॉड से प्रोस्थेटिक एक्सपर्ट्स ऋतिक के लुक्स के ऊपर काम करते थे। जब भी रोहित मेहरा की सीन्स की शूटिंग करनी होती थी तब ऋतिक को हर दिन शूटिंग से पहले लगभग चार घंटे और तीस मिनट तक पहले प्रोस्थेटिक से उस लुक को तैयार करते और उसके बाद वो शूटिंग करते थे। आपके इस मूवी के बारे में और मूवी के कंसेप्ट के बारे में क्या विचार है, हमें कमेंट सेक्शंस में जरूर बताइएगा। और इसी के साथ खत्म करते हैं सिलसिला कहने का कुछ अनकहा और सुनाने का कुछ अनसुना। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ। और बॉलीवुड की सभी लेटेस्ट न्यूज एंड इन्फॉर्मेशन सबसे पहले जानने के लिए नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और जुड़े रहिए हमारे चैनल।
आखिर krrish 4 के लिए खास तौर पर क्यों एक्साइटेड है ऑडियंस और सबके दिमाग में जादू आज तक जिंदा कैसे है, तो आइए जानते हैं। Hello and welcome to Bollygrad Studioz, मैं जैनी शाहनवाज आप सभी का स्वागत करती हूं इस वीडियो में, जहां आज हम बात करने वाले हैं फिल्म krrish 4 के बारे में। दोस्तों krrish 4 Hrithik Roshan की अपकमिंग फिल्म है, जिसमें krrish यानी कि हम सभी का सुपर हीरो एक बार फिर लौट कर आने वाला है सभी की जान बचाने। और दोस्तों ये पहली बार होने वाला है कि किसी फिल्म के लिए लोग इतने ज्यादा एक्साइटेड हैं कि वो फिल्म के release date में दिन गिन रहे हैं। जी हाँ, krrish की फ्रेंचाइज में कई सारी फिल्में आई हैं जिसमें आने वाला है फोर्थ पार्ट, और फोर्थ पार्ट के लिए दर्शकों की एक्साइटमेंट कुछ नेक्स्ट लेवल पहुंच गई है। तो अब आइए जानते हैं क्यों। तो अब आप सभी को रीजन जानना था ना, तो जान लीजिए रीजन।
इस सब के पीछे का रीजन है वो खबर जिसने हम सभी को बताया कि फिल्म में वापस आने वाला है हमारा येलो कोट वाला ब्लू एलियन यानी कि जादू। जी हाँ दोस्तों, इतने सालों बाद भी हम सभी के दिमाग में जादू जिंदा है और अब ऐसी खबर आ जाए कि krrish 4 में जादू वापस आ जाएगा तो भाई हम एक्साइटेड कैसे ना हो। अब जादू हम सभी के दिमाग में जिंदा कैसे है, तो आइए आप सभी को मैं ये भी बता देती हूँ। अब krrish फ्रेंचाइज ने कभी भी नुकसान का सामना नहीं किया, लेकिन दर्शकों को हमेशा फिल्म मेकर्स से एक शिकायत रहती थी कि एलियन का कॉन्सेप्ट हटाकर अचानक से सुपर हीरो का कॉन्सेप्ट कहां से आ गया, यानी कि कहीं ना कहीं फिल्म में एलियन का जिक्र तो होना चाहिए था, जादू तो होना चाहिए था। तो इस सब को देखकर फिल्म के मेकर्स यानी कि राकेश रोशन ने भी डिसाइड किया है कि फिल्म के फोर्थ पार्ट में हम सभी को जादू नजर आने वाला है। तो अब चलिए आइए, जादू का जिक्र हो रहा है तो मैं आप सभी को बता दूं जादू की खास बातें, और ये हम सब भी जानते हैं दोस्तों। टॉप पर आती है जादू की क्यूटनेस और जादू का वो धूप धूप कहकर इशारों में बात करना। अब चाहे आप वो सीन याद कर लीजिए जब रोहित और जादू मिलते हैं, या फिर वो वाला सीन जिसमें जादू रोहित की मम्मी से छुप रहा होता है। जादू के होने से फिल्म ने एक फेरी टेल का रूप ले लिया था। जादू की वजह से सभी को इस फिल्म को देखकर बड़ा मजा आया था। अब चाहे आप उस सीन की बात कर लीजिए जब रोहित ने टेंथ क्लास के बच्चे के क्वेश्चन सॉल्व कर दिए थे, और वही रोहित जो ढंग से चल भी नहीं पाता था वो it's magic वाले गाने पर डांस कर रहा था। तो ऐसे में जादू को हम लोग कैसे भूल जाएं, जादू की इंपॉर्टेंस हम लोग कैसे कम कर पाए। और दोस्तों फिल्म की सबसे खास बात थी फिल्म में रोहित और जादू की बॉन्डिंग। जो रोहित कभी अपने लिए भी आवाज नहीं उठा पाता था, वो जादू के लिए आवाज क्या पूरा का पूरा बाहर चला जाता है लोगों से लड़ने। और वही रोहित और जादू लोगों को हंसाते भी हैं और वही लोगों को रुलाते भी हैं। इन दोनों की जोड़ी ने सभी को बहुत खुश किया था। अब दोस्तों ये वही बॉन्डिंग है जो लोगों ने krrish की सभी सीरीज में बहुत मिस करी। सभी ने जादू को मिस किया, सभी ने वो बॉन्डिंग, वो दोस्ती कहीं ना कहीं बहुत हद तक मिस करी। तो अब ऐसे ही में krrish 4 में जब जादू के आने का जिक्र हो, यानी कि हम सभी के प्यारे एलियन के आने का जिक्र हो, तो हम सब खुश कैसे ना हो। अब आप लोग बताइए कि आप on a scale of one to ten इस फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड हैं। कमेंट करिए और जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तब तक के लिए मैं ज़ैनी शाहनवाज लेती हूँ आप सभी से।
में नजर आ सकते हैं। और बात की जाए फिल्म की फीमेल लीड की तो वो कोई और नहीं बल्कि कृति सनन ही हो सकती है और साथ में कृति खरबंदा भी देखने को मिल सकती है। इस वजह से ये मूवी एक मल्टी स्टारर हो जाएगी। वैसे तो इंडिया में सुपर हीरो मूवीज को सिर्फ बच्चों के लिए बनाया जाता है, पर एम सी यू ने अपना सिनेमैटिक यूनिवर्स क्रिएट करके इंडियन ऑडियंस को सुपर हीरोज मूवी की आदत सी लगा दी और इसको सभी उम्र के लोग एंजॉय कर सकते हैं। तो अब इंडियन डायरेक्टर्स को भी सुपर हीरो मूवीज बनाने के लिए इंटरेस्ट आ रहा है।
और जैसा कि हम लोग जानते हैं, इंडिया में बस krrish ही एक ऐसी सुपर हीरो फ्रेंचाइज है जिसने सक्सेस बॉक्स ऑफिस पर किया है। तो अब इसके फोर्थ पार्ट के बनने की खबरें शुरू हो चुकी हैं। इस मूवी का इंतजार इंडियन ऑडियंस को बहुत दिनों से था और अब राकेश रोशन ने हॉलीवुड स्टूडियो को krrish 4 के लिए हायर किया है। इसकी वजह से फिल्म के वी एफ एक्स काफी अच्छे देखने को मिल सकते हैं और फिल्म थिएटर पर एक ब्लॉकबस्टर बन सकती है और वर्ल्ड को भी पता चल जाएगा कि इंडिया भी अपना सुपर हीरो सिनेमैटिक बना सकती है और एम सी यू की तरह सक्सेस कर सकती है। वैसे खबरें आ रही है कि नवाजुद्दीन सिद्दीकी और टाइगर श्रॉफ को विलन के लिए हायर किया जा सकता है और जैसा कि हम लोग जानते हैं, एक्टिंग में नवाज और एक्शन में टाइगर दोनों बेस्ट हैं। और पिछले ईयर ही हमने ऋतिक और टाइगर की वॉर में देख लिया है कि ये जोड़ी कैसे अपने ईयर की हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवी बन सकती है। तो अब ये दोनों की जोड़ी और नवाज के होने से krrish 4 को सुपरहिट होना तो तय लग रहा है। और न्यूज़ भी है कि krrish को इस बार ज़्यादा पावर और सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ भी मिल सकती है। और इस मूवी में जादू के रिटर्न होने की खबरें आ रही हैं, जो अब अपने पावर्स एक्सप्लोर कर चुका है, जो krrish को पावर्स दे सकता है, जिसकी वजह से हमें फाइनली krrish अपने सुप्रीम पावर में दिख सकता है, क्योंकि अब की बार विलन बहुत पावरफुल होने वाला है और krrish के अलावा वो हारने वाला है। krrish को जादू की हेल्प लेनी पड़ेगी ताकि वो विलन को हरा पाएगा। और हो सकता है कि पहले पार्ट में krrish हार भी जाए, बट क्योंकि वो जादू की हेल्प लेने वाला है और विलन से जीत सकेगा, फिर नेक्स्ट पार्ट में जादू की हेल्प उसे लेनी ही पड़ेगी। krrish 4 इंडिया की दूसरी फ्रेंचाइज होगी जिसकी फोर्थ पार्ट आएगा। पहले गोलमाल फ्रेंचाइज थी फोर्थ पार्ट होने वाली। krrish 4 पर इंडिया के सुपर फैंस की नजरें टिकी हुई हैं। मूवी ही डिसाइड करेगी कि इंडिया को अपना सुपर हीरो यूनिवर्स मिलेगा या नहीं। चलिए अब krrish 4 में क्या होता है वो तो वक्त ही बताएगा। खबरें ऐसी आ रही हैं कि मूवी एवेंजर्स की तरह सेकंड पार्ट में बन सकती है और खबरें ये भी हैं कि ऋतिक शायद विलन और हीरो दोनों का रोल निभाएंगे। हमें ईविल krrish भी देखने को मिल सकता है और दूसरा krrish भी। प्रियंका चोपड़ा नहीं हो सकती है क्योंकि उनके बिहाफ में टीम कृति सनन और कृति खरबंदा को साइन कर लिया गया है। वे फीमेल सुपर हीरोज के अवतार में हमें नजर आ सकती है और हमें इंडिया की फर्स्ट फीमेल सुपर हीरो को देखने को बेसब्री से इंतजार है, क्योंकि मार्वल और डी सी ने फीमेल हीरोज को काफी अच्छे कैरेक्टर्स में इंट्रोड्यूस किया है। For example Captain Marvel, Wonder Woman, Iron Girl, Black Widow etcetera. और ऐसे फीमेल लीड मूवीज को मेल लीड से ज्यादा I M D B ratings और अच्छा रिस्पॉन्स भी मिला है, जिससे विमेन एम्पावरमेंट को और बढ़ावा मिल सकता है। ये न्यूज़ है कि विद्युत जमवाल एक सुपर हीरो अवतार में नजर आ सकते हैं और krrish के साथ देते नजर आएंगे। इस वजह से दो सुपर हीरो देखने को मिल सकते हैं मूवी में। पावरफुल विलन को अच्छे से टक्कर दे पाएगी krrish की टीम। लास्ट पार्ट में विवेक ओबराय काल की भूमिका में नजर आए थे, पर क्या काल वापस आ सकता है और उसकी काल आर्मी भी वापस आ सकती है? इसके चांसेस तो कम है, पर अगर ये हो जाए तो इंडियन पब्लिक को मजा ही आ जाएगा मूवी देखने में, क्योंकि लास्ट पार्ट में काल ने ऑलमोस्ट krrish को हरा दिया था और उसका आयरन सूट भी काफी ज्यादा फैसिनेटिंग लगा था। और बात की जाए दूसरी इंडियन सुपर हीरोज मूवीज की, तो जो अनाउंस की गई है वो है विकी कौशल की इमोरल अश्वत्थामा, रणबीर कपूर, आलिया भट्ट और Amitabh Bachchan starrer Brahmastra. South industry में एक और सुपर हीरो यूनिवर्स अनाउंस किया गया है। उसकी फर्स्ट मूवी का टीजर आया है हनुमान नेम से। रोबोट थ्री पॉइंट ओ पर भी काम स्टार्ट हो गया है। राज कॉमिक के नागराज को रणवीर सिंह ने साइन किया है। धर्मा प्रोडक्शन के साथ इंडियन को अपने first anti super hero Aparichit का बॉलीवुड रीमेक भी देखने को मिल सकता है। तो ये सारे न्यूज से ये पता चल रहा है कि आने वाले टाइम में बहुत सारे सुपर हीरो मूवीज हमें देखने मिलेंगे और krrish फ्रेंचाइज का कंपटीशन भी मिलेगा आने वाले टाइम में। और सुपर हीरो मूवीज का एरा आने वाला है, इसलिए krrish four इसको स्टार्ट दे सकती है। और हम जानते हैं कि hrithik roshan बॉलीवुड के सबसे फिटनेस फ्रीक इंसान हैं और टाइगर और विद्युत उनसे कम नहीं है। दोनों काफी अच्छी फिजिक इंसान हैं और तीनों बेस्ट डांसर्स ऑफ बॉलीवुड हैं। ऋतिक चाहते हैं कि फिल्म में सारे फिट एक्टर्स रहे, क्योंकि एक सुपर हीरो मूवी का एक्शन सीन काफी होंगे इसमें, इसलिए वो रिस्क नहीं लेना चाहते ये मूवी को लेकर, क्योंकि ये मूवी उनको और भी उनके पापा की ड्रीम प्रोजेक्ट है और फिफ्टीन ईयर का सपना है। ये उनके करियर का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है। पब्लिक सबसे ज्यादा ईविल krrish को देखना चाहती है और उनके सूट में काफी चेंजेस किए गए हैं, ज्यादा डैशिंग बनाया गया है। एक न्यूज भी ये है कि krrish वाइट सूट में
क्या आ रहा है krrish फिर से जादू को लेकर? krrish four में क्या हो सकती है रोहित मेहरा की वापसी? krrish सीरीज के पंद्रह साल पूरे होने पर क्या ऑफिशियली अनाउंस किया है ऋतिक ने? मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ Bollygrad Studioz में। बॉलीवुड के हैंडसम हंक hrithik roshan की हाई फाई फिल्म krrish की रिलीज को तेईस जून को पंद्रह साल पूरे हो गए हैं। इस मौके पर ऋतिक ने अपने फैंस के साथ एक खुशखबरी साझा की। उन्होंने एक वीडियो के साथ फिल्म की चौथी फिल्म krrish four की ऑफिशियल घोषणा कर दी है। krrish four को लेकर काफी वक्त से खबरें आ रही थी, मगर ये पहली बार है जब ऋतिक ने आधिकारिक तौर पर ऐलान किया है।
वीडियो में krrish और उसके नए मास्क की झलक दिखाई गई है और अंत में लिखा आया कि krrish के पंद्रह साल। इसके साथ ऋतिक ने लिखा, अतीत में जो होना था हो चुका है, देखते हैं भविष्य क्या लेकर आता है। krrish तेईस जून दो हज़ार छह में रिलीज हुई थी। ये ऋतिक की पहली साइंस फिक्शन फिल्म कोई मिल गया का सीक्वल थी। फिल्म का निर्देशन Rakesh Roshan ने किया था। बता दें कि krrish सीरीज की इस चौथी फिल्म में ऋतिक का किरदार कृष्णा यानी krrish अपने पिता रोहित मेहरा को वापस लाने के लिए टाइम ट्रेवल कर सकता है। krrish के एलियन दोस्त जादू की वापसी की संभावना भी जताई गई थी। krrish फोर में कई सारे सुपर विलन नजर आने की उम्मीद है जो krrish से मुकाबला करेंगे। फिल्म में इनके लुक्स को असरदार ढंग से दिखाने के लिए हॉलीवुड डिजाइनरों से संपर्क साधने की खबरें भी आई हैं। krrish फोर में पहले से ज्यादा खतरनाक विलन, ज्यादा उम्दा वी एफ एक्स, मजेदार कहानी और जादू का एक अनोखा रूप देखने को मिलने वाला है। आपको बता दें कि बेशक इसमें जादू होगा, पर जरूरी नहीं है कि जादू उसी रंग रूप में आएगा। उम्मीद की जा रही है कि वो बदला जाएगा और ये भी हो सकता है कि फिल्म में जादू की मेमोरी लॉस दिखाई जाए। आप आप क्या कहेंगे कि एलियन की मेमोरी लॉस कहाँ होती है? तो आपको बता दें कि ये एक फिक्शन मूवी है और इसमें कुछ भी हो सकता है। इसका भी प्रूफ है हमारे पास, लेकिन अभी उसके लिए थोड़ा सा और इंतजार करना पड़ेगा। साथ ही अब इंतजार है फिल्म की नई अपडेट और krrish फोर से जुड़े किस्सों का। आप krrish में एक बार फिर जादू को देखने के लिए।
तो स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Bollygrad Studioz में। मैं हूं आपकी दोस्त मीनाक्षी और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन की मोस्ट अवेटेड मूवीज़ में से एक krrish फोर के बारे में। krrish फोर आ रही है, krrish फोर आ रही है, ये announcement हमने कई बार की। फिल्म से जुड़े कुछ खास अपडेट्स का भी खुलासा किया गया, लेकिन इसके बावजूद भी फिल्म की announcement में देरी होने के कारण फैंस का विश्वास डगमगाने लगा। लोगों ने अपडेट्स को अफवाह और वीडियोस को क्लिकबेट मानना शुरू कर दिया। पर आखिरकार हमारे इस सदियों के इंतज़ार का फल हमें मिलने वाला है। अब फाइनली krrish फोर आने वाली है। कहाँ हुई फिल्म की ऑफिशियल announcement, किसने की, कैसे की, टीजर या फिर पोस्टर? अरे थांबा थांबा, आपके सारे सवालों का जवाब देंगे हम आज की इस वीडियो में। बस पेशेंटली हमारे वीडियो को एंड तक देखें और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, अब अगर आप बॉलीवुड सुपर हीरो krrish के डाई हार्ट फैन हैं तो इस बात से ज़रूर वाकिफ़ होंगे कि वेडनेसडे यानी कि तेईस जून को krrish को रिलीज़ हुए पंद्रह साल पूरे हो गए, जिसकी वजह से फैंस ने फिल्म की कास्ट और फिल्म के मेकर्स को खूब बधाइयाँ दी। और ऐसे में hrithik roshan भी पीछे नहीं रहे। उन्होंने भी अपने चाहने वालों के लिए एक बड़ा सा रिटर्न गिफ्ट कर दिया अनाउंस। जी हाँ, आप सही सोच रहे हैं, krrish फोर।
ऋतिक ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर एक वीडियो रिलीज किया और उसके साथ लिखा, the past is done, let's see what the future brings. यानी कि जो होना था सो तो हो गया, अब देखते हैं भविष्य क्या लेकर आता है। इस कैप्शन को उन्होंने फिफ्टीन इयर्स ऑफ krrish और krrish four टैग्स के साथ पोस्ट कर दिया। और फिर क्या था, हो गया पूरा इंटरनेट पागल। आप ज़रूर एक्साइटेड हो रहे होंगे ये जानने के लिए कि वीडियो में क्या खास था। क्या वीडियो में विलन की झलक देखने को मिली या लीडी लेडी का दीदार हुआ, जादू की वापसी या फिर hrithik roshan का कोई एक्शन सीन। पर आपकी इस एक्साइटमेंट को हमें डिसअपॉइंट करना होगा, क्योंकि मेकर्स ने फैंस के साथ सरप्राइज गेम खेलना शुरू कर दिया है और इसीलिए krrish की इस वीडियो में कुछ भी रिवील नहीं किया गया। बस बैकग्राउंड में उड़ते हुए krrish को एक ब्लर्ड वीडियो में शो किया गया और उसके साथ ही krrish का मास्क स्क्रीन की ओर फेंक दिया गया। लेकिन हम इस बात से फिर भी खुश हैं कि फाइनली फिल्म आ रही है और फिल्म की ऑफिशियल announcement हो चुकी है। खैर, आपको बता दें कि इससे पहले krrish और krrish थ्री की लीडिंग लेडी Priyanka Chopra Jonas की टीम ने भी फिल्म के कुछ स्टिल पोस्ट करके इस दिन को सेलिब्रेट किया। जाहिर है फैंस जानना चाहते थे कि ये पिछली krrish फिल्मों की तरह क्या इस बार भी हमें प्रियंका चोपड़ा इस सुपर हीरो ड्रामा में दिख सकती हैं, और अगर नहीं तो उनके बारे में इसका क्या कहना है। लेकिन अफसोस हमें कोई जवाब नहीं मिला है। लेकिन एक बात तो कंफर्म है, krrish four आ रही है। हम तो सोच रहे हैं कि जब हमारा इतना बुरा हाल है एक्साइटमेंट से, तो आप लोगों का तो क्या ही हो रहा होगा। तो अपने अंदर इस एक्साइटमेंट को दबाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। अभी के अभी अपने कमेंट सेक्शन में।
आखिर क्यों दिखेंगे hrithik roshan मेन विलन के रूप में? कौन से मशहूर किरदार की हो रही है वापसी? तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्रिया अरोरा, आपकी आज की होस्ट, और मैं Bollygrad Studioz में सभी दर्शकों का तहे दिल से स्वागत करती हूं। तो जिस घड़ी का इंतजार hrithik roshan के फैंस कर रहे थे, वो घड़ी अब फाइनली आ गई है। krrish four का औपचारिक ऐलान आज hrithik roshan ने ट्विटर पर कर दिया है। krrish के पंद्रह साल पूरे होने के खास मौके पर krrish four की घोषणा की गई है। ट्विटर पर एक वीडियो शेयर किया गया है जिसमें पहली झलक दिखाई गई है और बताया गया है कि krrish के पंद्रह साल पूरे हो गए हैं। इस वीडियो को ऋतिक ने शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा, अतीत में जो हुआ वो हो गया, देखते हैं कि भविष्य क्या लेकर आता है। इस वीडियो में krrish का बैकग्राउंड सुनाई दे रहा है और krrish के मास्क को दिखाया गया है, जिसके बाद वीडियो के अंत में लिखा हुआ आता है krrish के पंद्रह साल।
तो आपको बता दें कि साल दो हज़ार छह में krrish सीरीज की शुरुआत हुई थी, जिसे लोगों ने खूब पसंद किया। इसमें hrithik roshan के साथ प्रियंका चोपड़ा की जोड़ी नजर आई थी। इसके बाद साल दो हज़ार तेरह में krrish थ्री रिलीज की गई, जिसमें ऋतिक और प्रियंका की इस कहानी को और आगे बढ़ाया गया, जिसमें कुछ नए चेहरे नजर आए। इस फिल्म में विवेक ओबरॉय और कंगना रनौत भी नजर आई थी। लेकिन krrish से पहले इस कहानी की भूमिका कोई मिल गया में रखी गई थी, जो krrish के करियर की सबसे बड़ी हिट फिल्म मानी जाती है। ये फिल्म दो हज़ार तीन में रिलीज हुई और krrish इसके आगे का ही भाग है। krrish सीरीज को लेकर लोगों में काफी क्रेज है और काफी समय से इस फिल्म का इंतजार हो रहा है। अब जल्द ही ये इंतजार खत्म होगा। इस बार hrithik roshan के साथ प्रियंका चोपड़ा दिखाई देंगी या फिर किसी और चेहरे को फिल्म में शामिल किया जाएगा, इसका खुलासा तो फिलहाल नहीं किया गया है। लेकिन आपको बता दें कि krrish फोर में ऋतिक सुपर हीरो और सुपर विलेन दोनों की भूमिका में दिखेंगे। ऐसा भी हो सकता है कि सबको गुमराह करने के लिए फिल्म में विलेन हीरो का भेष ग्रहण कर लेता होगा और इसीलिए भी वह ऋतिक जैसा दिखने लगता होगा। ठीक वैसे ही जैसा कि आर ए वन में जीवन के किरदार ने शाहरुख खान का भेष धारण कर लिया था। तो अब वही हिंदी सिनेमा को एलियन का आइडिया और एलियन को एक चेहरा देने वाला सबसे मशहूर किरदार और बच्चों का फेवरेट किरदार जादू की भी इस फिल्म में वापसी होने की बातें चल रही हैं। कहा यह भी जा रहा है कि इस फिल्म में जादू को एक नेगेटिव किरदार में दिखाया जाएगा और जब जादू प्लेनेट छोड़ के अपने ग्रह वापस जा रहा होता है तो वो एक वायरस छोड़ जाता है, जिसे इस्तेमाल कर विलेन काफी ताकतवर बन जाता है और उसे हरा पाना काफी मुश्किल हो जाता है। वो ये वायरस जानबूझकर छोड़ के जाता है क्योंकि जो लोग जादू को पकड़ना चाहते हैं वो उन लोगों से बदला लेना चाहता है। तो आपको क्या लगता है, क्या जादू को एक विलेन के रूप में देखना होगा लोगों के लिए मजेदार? हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हम जल्द
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंखुरी और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में, जहां हम बात करेंगे इंडिया की बेस्ट सुपर हीरो जीनर की फ्रेंचाइजी krrish के बारे में। डायरेक्टर राकेश रोशन जल्द ही krrish फ्रेंचाइजी की फोर्थ एडिशन पर काम शुरू करने वाले हैं और नो डाउट मूवी एक बिग प्रोजेक्ट होने वाली है, क्योंकि krrish थ्री मूवी ने इस फ्रेंचाइजी को एक नई हाइट पर पहुंचा दिया है और ऑडियंस की एक्सपेक्टेशंस अब और भी ज्यादा बढ़ चुकी हैं इस मूवी फ्रेंचाइजी से। krrish फ्रेंचाइजी की थर्ड एडिशन यानी कि krrish थ्री में हमने krrish के दो वर्जन्स देखे थे, एक जो काल के साथ बैटल में हार गया था, यहाँ तक कि काल ने उसे ऑलमोस्ट मार ही डाला था, और दूसरा जिससे रोहित ने दोबारा जिंदगी दी थी अपनी जान के बदले। और इस नए krrish ने, जिसे एक और मौका मिला अपने डैड की तरफ से, उसने काल को सिर्फ हराया ही नहीं बल्कि हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर दिया।
जो krrish काल के हाथों मारा गया था, काल के मुकाबले उसमें बहुत कम पावर्स थी और वहीं दूसरी तरफ काल के पास ना सिर्फ टेलीकाइनेटिक्स पावर थी बल्कि रोहित मेहरा के बोन मैरो मिलने के बाद काल के पास हर शक्ति का एक्सेस हो गया था। वो सुपर स्ट्रॉन्ग भी था, सुपर फास्ट भी था और यहाँ तक कि उड़ भी सकता था, जिस पावर्स में krrish काल से पीछे था, जिस वजह से अपने से शक्तिशाली विलन काल से krrish नहीं जीत पाया और काल ने काफी आसानी से krrish को मार डाला। रोहित मेहरा ने वहां बिखरे हुए टुकड़ों को एक पैटर्न में लगाकर सनलाइट की रिफ्लेक्शन से उसी प्रोसेस का इस्तेमाल किया जिसको उन्होंने एक डेड प्लांट को जिंदा करने के लिए किया था। रोहित ने खुद को एक ब्रेन फिल्टर की तरह यूज किया और सारी सनलाइट को krrish में ट्रांसफर किया। इसी के साथ रोहित की पावर्स भी कृष्णा में आ गई। जिस वक्त काल सभी को झुकने के लिए कहता है उसी वक्त पीछे से krrish पहुंच जाता है और ऑडियंस को पहली बार फ्लाइंग krrish देखने को मिलता है। सिर्फ इतना ही नहीं, जब काल बहुत सारे वेपन स्टोन्स krrish की तरफ फेंकता है तो krrish उसको सिर्फ अपने माइंड से ही रोक लेता है, यानी कि krrish के पास भी टेलीकाइनेटिक्स पावर आ चुकी थी। यहाँ तक कि krrish ने एक पूरी बिल्डिंग को अपने हाथों से उठाया, जबकि मूवी की बिगिनिंग में वो एक टैंकर उठाने में भी काफी।
Hello and welcome everyone to the Bollygrad Studio. This is me Diksha with you. और हमारा आज का सवाल है कि आखिर krrish four के स्क्रिप्ट राइटर कौन होने वाले हैं, आखिर वो कौन है जिनकी मदद राकेश रोशन ने खुद स्क्रिप्ट राइटिंग में ली है। इन सभी सवालों का जवाब हम आज आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, तो इस वीडियो के एंड तक जरूर देखें। तो स्वागत है आपका इस वीडियो में, जहां हम उस फिल्म की बात करने वाले हैं जिसने इंडियन सिनेमा में सुपर हीरो जॉनरा को एक नए मुकाम तक पहुंचाया है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं राकेश रोशन की फिल्म फ्रेंचाइज krrish की। आज अगर किसी भी बच्चे से पूछा जाए कि उनका फेवरेट हीरो कौन है, तो वो किसी फेमस हॉलीवुड हीरो जैसे कि आयरन मैन, सुपरमैन या बैटमैन का नाम लेंगे। बट वहीं अगर उन्हें कहा जाए कि किसी इंडियन हीरो का नाम देना है तो सबकी जुबान पे आज भी सिर्फ krrish का नाम आता है। तो राकेश रोशन द्वारा डायरेक्टेड इस सीरीज की तीन फिल्में ऑलरेडी बन चुकी हैं, जो कि कोई मिल गया, krrish और krrish थ्री हैं। अब krrish four की स्क्रिप्ट पे राकेश रोशन ने काम करना शुरू कर दिया है और वो उसकी डिटेलिंग पर पूरा ध्यान दे रहे हैं और इसमें उनकी हेल्प कर रहे हैं तो बहुत ही प्यारे और उनके दिल के बहुत ही करीब हेल्पर्स जो कि हैं रिहान और रिदान। जी हाँ, ये हैं राकेश रोशन के ग्रैंडसन्स। रिहान और रिदान का रोल होने वाला है krrish four में विलन और हीरो को डिटेलिंग देने में। जी हाँ, जैसा कि हम सब जानते हैं, krrish की पुरानी फिल्मों में ऑलरेडी krrish के कैरेक्टर को बहुत ही बेहतरीन तरीके से स्टैब्लिश कर दिया गया है, तो वहीं ऑडियंस की उम्मीद उससे काफी बढ़ी हुई है। और अगर विलन की बात करें तो krrish four में एक नया विलन इंट्रोड्यूस होना है और वहीं krrish के बेटे को भी एक नए सुपर हीरो के अवतार में देखा जाएगा। यही काम आने वाले हैं रिहान और रिदान। उनके यंग माइंड्स में एक सुपर विलन को और एक सुपर हीरो को फॉर्म करने की अमेजिंग थ्योरीज हैं, जो कि राकेश रोशन के विजन के साथ मिलकर कमाल कर सकती हैं। अगर स्क्रिप्ट राइटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये कहीं ना कहीं राकेश के द्वारा उठाया हुआ बहुत ही अच्छा कदम है। जैसा कि हम जानते ही हैं, छोटे बच्चों के दिमाग में सुपर हीरो जॉनरा को लेकर काफी अमेजिंग आइडियाज होते हैं, उनकी इमेजिनेशन कुछ भी सोच सकती है और यही आइडियाज अगर राकेश को पसंद आए तो वो उसे एग्जीक्यूशन के लिए भी भेज सकते हैं।
तो राकेश रोशन की स्क्रिप्ट राइटिंग आइडियाज को लेके क्या है आपके विचार, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और बॉलीवुड की सभी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए फॉलो करिए हमारे चैनल Bollygrad Studioz को।
पर आ गई है। नमस्कार दोस्तों, मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Bollygrad Studioz के फ्रेश न्यू वीडियो में। आज हम आपको बताएंगे इंडियन सुपर हीरो की धमाकेदार वापसी के बारे में। आप सभी जानते हैं इंडियन सुपर हीरो कौन है। जी हाँ, Hrithik Roshan starrer Krrish Krrish franchise का फोर्थ सीक्वल जल्द ही रिलीज होने वाला है। राकेश रोशन ने फिल्म के रिलीज को कंफर्म किया है और तब से ही ये खबर मार्केट में आग की तरह फैल गई है। हर जगह बस यही सनसनी मची हुई है कि इस बार कहानी किस सुपर विलन पर बेस्ड होगी। ट्विटर और सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फैंस की बस एक ही गुजारिश है कि जादू को वापस लाया जाए। दूसरे ग्रह से आए एलियन जिसका नाम रोहित मेहरा ने जादू रखा था, उसको पहले ही पार्ट में उसके ग्रह वापस भेज दिया गया था और उसी के बाद से हर सीक्वल के रिलीज में फैंस जादू को वापस लाने की डिमांड करते आए हैं। क्या आप जानते हैं इंडिया की सुपरहिट krrish फ्रेंचाइजी में काम कर रहे जादू का रोल आखिर किसने निभाया था? जादू का रोल किया था इंद्रवदन पुरोहित ने। इंद्रवदन पहले भी बॉलीवुड की कई फिल्मों में और टीवी शोज में नजर आ चुके हैं। उन्होंने अपने करियर में कुल छह अलग अलग लैंग्वेजेस में ढाई सौ मूवी करी थी। जादू ने अपनी कमाल एक्टिंग और क्यूटनेस से फैंस का दिल जीत लिया था, मगर बाकी दोनों ही सीक्वल्स में जादू की वापसी ना होने से फैंस मायूस थे। दरअसल साल दो हज़ार चौदह में ही इंद्रवर्धन पुरोहित की डेथ हो गई थी। उनके बाद इस रोल में परफेक्ट कौन फिट बैठेगा, इस पर काफी सोच विचार चल रहा है, इसलिए भी फिल्म में देरी हो रही है। कोई मिल गया जादू की प्रेजेंस की वजह से ही इंडिया की first popular science fiction film बन पाई थी। अब इस फिल्म को next level super hero Hollywood जैसे साइंस फिक्शन एक्शन फिल्म बनाने के लिए इस बार वी एफ एक्स और विजुअल इफेक्ट्स की पूरी जिम्मेदारी शाहरुख खान के रेड चिलीज एंटरटेनमेंट के वी एफ एक्स स्टूडियो की टीम को दी गई है। अब इस मूवी में बड़े से लेकर रोशन फैमिली के बच्चे भी पूरा डेडिकेशन दे रहे हैं, यहाँ मतलब है उनके ग्रैंडसन से। ऐसे में फिल्म में जादू की वापसी और पूरी फिल्म देखने में यकीनन काफी मजा आने वाला है। दोस्तों, आपके अकॉर्डिंग कैसी होगी जादू
पिता एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके सामने और स्वागत करती हूँ आपको Bollygrad Studioz की फिल्मी दुनिया में। दोस्तों, साल दो हज़ार में रिलीज हुई सुपरहिट फिल्म कहो ना प्यार है से ऋतिक रोशन ने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की थी। पहली ही फिल्म से ऋतिक ने दर्शकों के दिलों में अपने लिए खास जगह बना ली थी। लेकिन क्या आप जानते हैं हैंडसम हंक ऋतिक रोशन को ये फिल्म कैसे मिली थी? मशहूर सेलिब्रिटी फोटोग्राफर ने इसका खुलासा किया है कि उनके मुताबिक उनकी फोटोग्राफी की वजह से ही ऋतिक को फिल्म में रोल मिला था। बता दें, डब्बू रत्नानी ने कहा कि मैंने फिल्म कहो ना प्यार है से पहले ऋतिक रोशन का पहला पोर्टफोलियो शूट किया था। ऋतिक ने मुझे बताया था कि मेरे पोर्टफोलियो की वजह से ही उन्हें कहो ना प्यार है जैसी फिल्म में काम मिला था। उनके पिता राकेश रोशन ने मुझे फोन कर कर कहा कि आपकी फोटोज देखी मैंने और मैंने अपने बेटे के साथ फिल्म करने का फैसला किया है। उन्होंने मुझसे कहा था कि हमेशा लोगों के साथ ईमानदार रहो। बात मजेदार और काफी सच है।
डब्बू ने आगे कहा कि तब से लेकर अब तक मेरा ऋतिक या बाकी सभी एक्टर्स जो कि फिल्म इंडस्ट्री से हैं, मुझे पता चल जाता है अगर कोई फेक होता है। अपने फोटोशूट को लेकर डब्बू रत्नानी ने कहा कि आपको सभी के साथ एक वाइब क्रिएट करनी पड़ती है, लेकिन ये सभी इस पर निर्भर करता है कि आप शूट के वक्त कैसा बिहेव करते हो। मेरे लिए वो मेरे दोस्त हैं, मैं इस मेंटल स्पेस के साथ नहीं चाहता हूं कि मैं स्टार स्ट्रक हूं। डब्बू रत्नानी हर साल बॉलीवुड सेलेब्स के साथ फोटोशूट का एक कैलेंडर निकालते हैं। डब्बू के कैलेंडर की काफी चर्चा होती है। उनके फोटोशूट में हर स्टार का एक अलग ही अंदाज निखर कर हमारे सामने आता है और यहाँ तक कि कई एक्ट्रेसेस के ग्लैमरस फोटोशूट भी हमारे सामने डब्बू की वजह से ही आते हैं। इनमें टॉपलेस से लेकर शर्टलेस तस्वीरें भी शामिल होती हैं। डब्बू के फोटोशूट में कई स्टार्स अपनी स्क्रीन इमेज के उलट नजर आते हैं। डब्बू का इस साल का सेलिब्रिटी फोटोशूट रिलीज हो गया है, जिसकी जबरदस्त चर्चा हो रही है, जो कुछ ही टाइम में हमारे सामने आने वाला है। इस शूट में अब की बार कुछ अलग किया गया है, जिसमें krrish 4 को प्रमोट करने की बात सामने आ रही है। मतलब है कि इस फोटोशूट में ऋतिक ने अपना krrish 4 के किरदार में शूट किया है। आपको बता दें कि krrish 4 में hrithik roshan डबल रोल निभाते दिखेंगे, मतलब इस बार हीरो और विलन दोनों का किरदार निभाते दिखेंगे। वो खुद नई चुनौतियों का सामना करना चाहते थे और krrish 4 में उन्हें काम करने का मौका मिल गया। वैसे आपको बता दें कि krrish और krrish 3 में भी hrithik roshan के डबल रोल निभाए थे। उन्होंने पिछली दोनों फिल्मों में बाप बेटे का किरदार निभाया था, लेकिन krrish 4 में वो खुद ही हीरो और खुद ही विलन के रोल में दिखाई देंगे। ऐसे में इस फिल्म का इंतजार करना तो बनता ही है। वैसे आप इस खबर को जानकर कितने उत्साहित हैं यह हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। साथ ही चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। आज की स्क्रिप्ट लिखी है मनी।
हम सब में krrish है।
मैं भी krrish हूँ, krrish ने कहा था।
मेरे पास भी है।
मेरे पास भी है।
मेरे पास भी है।
क्या krrish 4 में हो सकती है नए सितारों की एंट्री? क्या फिल्म में देखने को मिल सकते हैं टाइम लैप्सेस? स्वागत है आपका Bollygrad Studioz में। Hrithik Roshan starrer super hero series Krrish की चौथी फिल्म आने वाली है और इस फिल्म के लिए जनता की एक्साइटमेंट को सोशल मीडिया पर काफी अच्छे से देखा जा सकता है। जहां एक ओर ब्लैक केप में सजे सुपर हीरो को देखने के लिए फैंस एक्साइटेड हैं, तो वहीं दूसरी ओर एक बार फिर से अपने फेवरेट जादू को देखने की उम्मीद में उन्हें अपने सीट की एज पर ला बैठे हैं। लेकिन क्या इस फिल्म से केवल जादू लौटने वाला है या फिर कोई और भी पुराना दोस्त? जी हाँ, कृष्णा की मदद करने के लिए रीअपेयर होने वाला है कोई। जानने के लिए हमारे वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। फिल्म में रोहित के ट्रांसफॉर्मेशन के अलावा अगर किसी ट्रांसफॉर्मेशन ने दुनिया को हैरान किया है तो वो है फिल्म में दिखी क्यूटी हंसिका मोतवानी में आए बदलाव, जिन्होंने कुछ ही सालों में चाइल्ड एक्टर से मेन लीड एक्टर के रोल तक की छलांग लगा ली और कई सुपरहिट फिल्मों में भी नजर आई।
अगर आपको नहीं पता तो बता दें कि फिल्म में रोहित की समझदार चाइल्ड फ्रेंड के रूप में दिखी टीना पांच साल बाद ही हिमेश रेशमिया की फिल्म आपका सुरूर में लीडिंग लेडी के रोल में दिखी थी। जी हाँ दोस्तों, उनके इस ट्रांसफॉर्मेशन ने पूरी इंडिया ऑडियंस को हैरान करके रख दिया था, जिसके बाद उन्होंने कई साउथ इंडियन फिल्मों में भी काम किया लीडिंग एक्ट्रेस के तौर में। अब अठारह साल बाद हो सकता है krrish 4 में हंसिका दोबारा। जी हाँ, हालांकि फिल्म में वो अपने चाइल्ड रोल को कंटिन्यू नहीं करेंगी, लेकिन उनका रोल जरूर अहम होने वाला है। लेकिन क्या वो फिल्म में प्रियंका चोपड़ा की जगह लेंगी? इन खबरों पर कोई भी खुलासा अभी तक नहीं हुआ है। दरअसल मेकर्स जानते हैं कि इस समय सिर्फ ऑन स्क्रीन ही नहीं बल्कि बिहाइंड the scenes पर स्टोरीज, कनेक्शन स्टोरीज भी किसी भी फिल्म की सक्सेस पर गहरा असर डालती है और उन्हें न्यूज में बनाए रखने की मदद भी करती है। इसलिए इन्हीं स्टोरीज को क्रिएट करने के लिए राकेश रोशन ने उस नाम को चुना है जो पूरे krrish सीरीज की सबसे चर्चित मिस्ट्री है।
में krrish थ्री की इस बड़ी सी कंट्रोवर्सी का असर पड़ने वाला है krrish 4 पर भी।
हालांकि क्या हंसिका भी इस फिल्म में आएंगी, इस पर
क्या सच में फिल्म के बिकाऊ होने के लिए राकेश रोशन ने अपने प्रशंसकों को झूठ बेचा था, और क्या है इसके पीछे की छुपी हुई पूरी कहानी, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो दोस्तों नमस्कार और स्वागत है आपका अपने चैनल Bollygrad Studioz में। मैं हूं आपकी दोस्त मीनाक्षी और आज हम फिर बात करेंगे एंटरटेनमेंट जगत की कुछ नई खबरों की। तो आइए शुरू करते हैं। krrish 3 अपने साल की हाईएस्ट ग्रॉसर मूवीज में से एक थी, या शायद नहीं भी। ओके, आप कंफ्यूज मत होइए, let me explain. दरअसल इस मूवी के ग्रॉसर मूवी होने के पीछे बहुत सी कंट्रोवर्सीज छुपी हुई हैं। हालांकि ये मूवी हिट ज़रूर हुई थी, लेकिन इस मूवी को कुछ ऐसे एलिमेंट से जोड़ के रख दिया गया था कि ये मूवी के पिछले सीक्वल्स में ऐसा कुछ देखा ही नहीं गया था। साथ ही साथ में इस मूवी में कुछ ऐसी चीज़ें भी थी कि जहां बच्चों से भरा सिनेमा हॉल हुआ करता था, उसके लिए वहीं पर बच्चों के लिए सीट ही नहीं मिल रही थी। जी हाँ दोस्तों, और साथ ही साथ में राकेश रोशन ने क्या अपनी मूवी को बिकाऊ बनाने के लिए बेच दिया था झूठ और दिखावा? आइए इन सभी चीज़ों के बारे में बात करते हैं आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों, hrithik roshan का ड्रीम प्रोजेक्ट है krrish और इनकी अभी तक तीन मूवीज आ चुकी हैं और इस सीरीज में जल्द ही krrish 4 जुड़ने वाला है। हमने आपको अपनी पिछली एक वीडियो में इस मूवी के और इस मूवी से छुपी कंट्रोवर्सी के बारे में कुछ अनजान बातें बताई थी और आज हम उन्हीं बातों का पोस्टमार्टम करने वाले हैं, यानी कि आइए थोड़े गहराई में उन बातों को समझते हैं। देखिए, डिसीजन हमेशा ऑडियंस का ही रहेगा, यानी कि आपका।
आप दर्शक हैं और आप ही के हाथ में किसी भी मूवी को उठाना या गिराना बनता है। बट इस मूवी के पीछे दर्शक ही कंफ्यूज हो गए थे कि इस मूवी को देख के क्या रिस्पॉन्स दिया जाए। दरअसल ये सारी कंट्रोवर्सी इस बात के बीच में थी कि प्रोड्यूसर द्वारा बताया गया कलेक्शन फिगर और एनालिस्ट का कलेक्शन फिगर बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट था एक दूसरे से। और अक्सर ऐसा हो भी जाता है क्योंकि इनके पीछे कुछ छुपे होती हैं अलग अलग लेवल पर काम करने वाली चीज़ें। लेकिन इस मूवी में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस आया था दोनों फिगर्स के बीच में, जो कि ऑडियंस के लिए काफ़ी कंफ्यूजिंग था। तो दोस्तों, यूँ तो हम कह सकते हैं कि प्रोड्यूसर को ही मूवी के एक्यूरेट बजट के बारे में पता होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि उन्हीं को पता होता है कि मूवी किन किन एग्जीबिटर के पास गई हुई है। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा डिफरेंस ये आता है कि आपके टाइम पर फर्स्ट डे अर्निंग को प्रमोशनल मार्केटिंग के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और इसीलिए प्रोड्यूसर और फिल्म के मेकर इस फिगर को बढ़ा चढ़ा कर दिखाते हैं ताकि लोगों को ये लगे कि फिल्म तो ताबड़तोड़ है। और उसके बाद क्या, सिनेमाघरों में पूरी लाइन भरी मिलती है मूवी के टिकट काउंटर के पास। अब अगर बात करें दूसरी तरफ एनालिस्ट वेबसाइट के बारे में, तो एनालिस्ट वेबसाइट्स के जितने भी सोर्स होते हैं वह सारी चीज़ों पर रिसर्च करते हैं अपने हर सिटी में ओरिएंट किए हुए सोर्सेज के द्वारा। लेकिन एक्यूरेशन इनकी फिगर में भी नहीं कही जा सकती क्योंकि इस चीज़ की कंफर्मेशन कभी नहीं होती कि क्या इसके अंदर छुपी हुई सारी फिगर्स एक्यूरेट हैं और कि क्या कोई भी एग्जीबिटर छूटा नहीं है। इसीलिए इन दोनों के बीच के फिगर करेक्शन और डिफरेंस को लेकर बहुत ज़्यादा विवाद हुआ था। हालांकि डिसीजन अभी भी आपका ही है कि आप किस पर यकीन करना चाहेंगे और किस पर नहीं। ये तो मानना होगा कि krrish four के ऊपर इस बात की थोड़ी सी हवा चल सकती है और कंट्रोवर्सी में ये चीज़ उठ सकती है, लेकिन आखिर में क्या होता है ये देखने की बात होगी क्योंकि krrish four ऐसी मूवी नहीं है कि जिसको इसकी हवा उड़ा कर ले जाए। krrish four को ये चीज़ हवा ज़रूर लग सकती है पर इसका तूफान कभी नहीं बना जा सकता। इसीलिए अब देखना होगा कि इस मूवी के बारे में कौन कौन सी नई दिलचस्प बातें हम लोग के सामने आती रहती हैं। खैर, हम आपके लिए कोई कंफ्यूजन नहीं रखेंगे और हमेशा की तरह लाते रहेंगे फिल्मी जगत की सारी खबरें।
आखिर किस एक्लेम्ड एक्टर की krrish four में एंट्री होने की चल रही है बात? क्यों पहले इस कोलैबोरेशन को बता दिया गया था इम्पॉसिबल? तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्रिया अरोरा, आपकी आज की होस्ट। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Bollygrad Studioz में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। krrish four एक काफ़ी big budget highly awaited film है, जिसमें इंडिया के मोस्ट हैंडसम hrithik roshan फिर एक बार सुपर हीरो krrish का रोल निभाने के लिए तैयार है। शायद krrish three से पहले krrish सीरीज को चिल्ड्रन प्रोजेक्ट माना जाता था, लेकिन krrish four ने इसके लेवल को कई गुना बढ़ा दिया है। यही कारण है कि अब इस फिल्म से बड़े बड़े लोगों के नाम भी जुड़ने लगे हैं, ऐसे नाम जिनकी अपॉइंटमेंट पाने के लिए भी डायरेक्टर्स को कई दिनों तक लाइन में लगना पड़ता है।
नवाजुद्दीन सिद्दीकी की krrish 4 में एंट्री की खबर तो आपने सुन ही ली होगी, लेकिन अब एक और ग्रेट एक्टर के भी फिल्म का हिस्सा बनने की बातें हो रही हैं। तो कौन है ये, इसे जानने के लिए हमारी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। krrish 4 से नवाजुद्दीन सिद्दीकी का नाम जुड़ने के बाद कई फैंस ने इस फिल्म में मनोज बाजपेयी के होने की इच्छा को भी जताया था। ऐसे में हमें फिर एक बार नवाजुद्दीन और मनोज सर की जोड़ी देखने को मिलती और शायद बिना ट्रेलर्स देखे ही फिल्म सुपरहिट हो जाती। तो यहाँ अभी फैंस उम्मीदें लगा ही रहे थे, तब तक ही खबरें आ गई कि मनोज सर ने hrithik roshan की most likely upcoming film the night manager में हुग लॉरी के रोल को करने से इनकार कर दिया है। आपको बता दें कि the night manager Idris Elba की एक प्रेजवर्दी फिल्म है जिसके हिंदी अडेप्टेशन की बातें चल रही हैं और फिल्म में हुग लॉरी का रोल भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके बावजूद भी मनोज सर ने इस रोल को करने से ना कर दिया है। तो ऐसे में krrish 4 में उनके साथ काम करने की तो उम्मीदें भी छोड़ ही देनी चाहिए। हालांकि आखिरकार कई स्पेकुलेशंस के बाद मनोज सर ने इस ऑफर को रिजेक्ट करने पर अपनी चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने कहा कि इस फिल्म से तो कोई तभी निकल सकता है जब वो उसमें गया हो। मेरे पास ये फिल्म कभी आई ही नहीं तो मैं इसे रिजेक्ट कैसे करूंगा। आजकल लोग कहीं सुनी बातों को